आज के इस quadrilateral की कहानी को हम देंगे भैया 21 तोपों की सलामी के साथ सबसे आखिरी विदाई। तो मेरे भौकालियों, मेरे बाबू मसाए, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि नॉलेज का जो रोलर कोस्टर राइड है वो एक स्वैग वाले तरीके से स्टार्ट होने वाला है। आप भी ये बात फील करते होंगे कि आपके दादाजी बहुत पहले मोबाइल फोन उस तरीके से नहीं चला पाते थे, उतना स्मूथली रील स्क्रॉल नहीं कर पाते थे जितना स्मूथली आप कर पाते हो। ये तो बहुत बड़ा नाइंसाफी होगी। आपने प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम बता दिया, बेसिकली पैरेललोग्राम के बारे में बता दिया, रेक्टेंगल के बारे में बता दिया सर, आपने रोम्बस के बारे में बता दिया, स्क्वायर के बारे में बता दिया, और यहां पे जो भैया नारी शक्ति है वो क्या बोलेंगी सर, महारानी Trapezium और राजकुमारी Kite के बारे में कौन बताएगा? रेक्टेंगल के केस में जो दोनों डायगोनल होते हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट तो करते हैं बट 90 डिग्री पे नहीं करते। सिर्फ स्क्वायर और रोम्बस के केस में आपके डायगोनल 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं। हेलो रॉक स्टार्स, क्या हाल चाल, स्वागत है मेरे चैंपियंस आपकी इसी अमेजिंग से प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला में। मैं हूं आपका मैथ मेंटोर अभिनव और आ चुका भैया एक और मोस्ट डिमांडिंग, बोले तो सबसे ज्यादा हैवी डिमांड वाले चैप्टर के साथ, that is your quadrilaterals. यार ये जो quadrilaterals की कहानी है इसको आज एक नए लेवल तक पहुंचाएंगे, यानी बोलेंगे तो सर एकदम बिल्कुल भौकाली यानी स्वैग लेवल। क्या होने वाले इस quadrilateral चैप्टर में और क्या-क्या बातें आज हम करने वाले हैं, सब कुछ समझेंगे लेकिन बिल्कुल डिटेल के साथ। पहले तो बता दो क्या हाल चाल भौकालियों, सब बढ़िया, सब मजे में। I hope, I hope आज की इस क्लास के लिए आप सुपर डुपर एनर्जी के साथ एक्साइटेड होगे और आज के इस quadrilateral की कहानी को हम देंगे भैया 21 तोपों की सलामी के साथ सबसे आखिरी विदाई। देखो यार ये जो पूरा चैप्टर है ना, कहीं ना कहीं आपके एग्जाम सेंट्रिक अप्रोच को दिखाता है कि एग्जैक्टली एग्जाम में जैसे क्वेश्चंस आते हैं तो आप सवालों में किस तरीके से सोचते हो, कॉन्सेप्ट को कैसे इंप्लीमेंट करते हो। तो ये जो चैप्टर है बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा उम्दा लेवल होने वाला है। आज की इस कहानी को यहीं से स्टार्ट करते हैं और I know कि चैट मैं देख रहा था पिछले वीडियोस जो कुछ हुए हैं भैया, उसमें आपने कमेंट सेक्शन में भर भर के भर भर के इसकी हैवी डिमांड की है, तो क्यों नहीं बिल्कुल हैवी ड्राइवर बन के इसको एक्सेलरेट किया जाए और मस्त जबरदस्त वाले तरीके से इस चैप्टर को भी बाकी सारे चैप्टर जैसे बना दिया जाए। हैशटैग सस्ता चैप्टर। पहले तो बता दो यार, क्या आप सभी बिल्कुल आज की क्लास के लिए एक्साइटेड हो? अगर आज की इस क्लास के लिए एक्साइटेड हो तो चलिए भैया इस जर्नी को यहीं से स्टार्ट करते हैं। और आप सभी का एक प्यारा मोटिवेशनल भैया मंत्रा है, उसको भी चैट में स्पैम कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी की जो जर्नी है कुछ ऐसी हो चुकी है, आप सभी के सभी अनस्टॉपेबल हो चुके होंगे। ये है आपका neev का बड़ा खूबसूरत सा प्यारा सा यूट्यूब चैनल और आपने अपनी neev तो रख ली है सर, लेकिन कहीं ना कहीं उड़ान भरना बाकी है, एक सपनों का उड़ान भरना बाकी है, आसमान का कद नापना बाकी है और अपने सर जिद और जुनून पे जीना बाकी है। तो चलिए भैया इसी के साथ आज की इस कहानी को स्टार्ट करते हैं। क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे पढ़ने वाले हैं सर, सवाल कैसे होंगे, कॉन्सेप्ट कैसे होंगे, क्या आज की क्लास बहुत ज्यादा लेंदी जाएगी, इस तरीके से बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में घूम रहे होंगे।
आपको पता है बेटा कि आपके class 9 की जर्नी में ये दूसरा ऐसा चैप्टर है जो होने वाला है बहुत ज्यादा लेंदी। तो इसको लेंदी ना बनाते हुए हम ट्राई करेंगे कि आपके जो भी रेशनलाइज्ड कंटेंट है उसके बिहाफ पे आज की इस क्लास को रखी जाए और बहुत सारे सवालों के साथ जितने भी कॉन्सेप्ट आज हम सीखने वाले हैं उनको इंप्लीमेंटेशन में लिया जाए कि सर एक सवाल में जो कॉन्सेप्ट हमें आता है उन सारे कॉन्सेप्ट्स को यूज कैसे करें। सर बहुत सारे यहाँ पे पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज होंगी और भी बहुत सारे यूनिक से कॉन्सेप्ट होंगे। क्या सर आज के थ्योरम्स का प्रूफ भी आप कराओगे? तो आपके हर एक सवाल का जवाब है हाँ। ऐसा ही आज का क्लास का फ्लो होने वाला है। और देखो यार, कहीं ना कहीं आपको ये चीज तो अपने अंदर एक जिद ठान कर रखनी होगी, एक उम्मीद ऐसा पालना होगा जिसमें आप अपने आप से वादा करो कि हर हाल में आप गिव अप नहीं करोगे और हर हाल में मचाओगे। हमेशा से बोलते आया हूं कि मम्मी पापा की रिस्पेक्ट तो करनी है, लेकिन उनकी उम्मीदों पे भी खरा उतरना है और यही सबसे ज्यादा मायने रखता है इस मोमेंट पे आपके लाइफ में। यार देखो, इस टाइम पे आप उनको फाइनेंशियली सपोर्ट अगर नहीं कर सकते तो कहीं ना कहीं आपको मेंटली सपोर्ट करना पड़ेगा। और मेंटली सपोर्ट कैसे कर पाओगे सर? परफॉर्म करके। और आप वादा करके जाओ कि आज किस क्लास में जब भी हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास, एक मिनट या दो मिनट बाद, तो आप हर एक सवालों को खुद ब खुद कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ और ट्राई करते रहना पैरेलली सॉल्व करने की। अगर आज के सारे सवाल अगर आपने सॉल्व कर लिए तो मैं I am damn sure और ये गारंटीड मैं बोल सकता हूं कि इस quadrilateral से एक सिंगल परसेंट भी डाउट नहीं बचेगा। चलिए भैया इस कहानी को यहीं से स्टार्ट करते हैं, क्या-क्या करने वाले हैं। तो आज ये पूरा का पूरा चैप्टर हो जाएगा बिल्कुल खत्म, यानी इसको दे देंगे 21 तोपों की स्वैग वाली सलामी। साथ में कुछ बोनस कॉन्सेप्ट भी कराऊंगा, यानी आपके cbse के करिकुलम के सारे के सारे कॉन्सेप्ट तो कवर होंगे ही, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अदर स्टेट बोर्ड के हैं और उनमें कुछ कुछ बाकी के जो कॉन्सेप्ट बचे कुछ हैं वो आ रहे हैं, तो उसको भी मैं इन शॉर्ट कवर करा दूंगा। बहुत सारे प्रैक्टिस प्रॉब्लम करने वाले हैं, यानी एक सवाल में कॉन्सेप्ट को कैसे इंप्लीमेंट करें उस पर बात करेंगे। और एग्जाम सेंट्रिक अप्रोच क्या होना चाहिए, सर हमारे एग्जाम में सवाल कैसे आएंगे और हम उसमें किस तरीके से अपना अप्रोच रखें। हर एक सवाल में ये बात मैं आपको फील कराते रहूंगा बेटा कि एग्जाम सेंट्रिक अप्रोच क्या होना चाहिए, सर एग्जाम में हमें क्या लिखना है, किस तरीके से सवालों को देख के हमें सर पहला अप्रोच उसमें डालना है। तो इस तरीके से आज के क्लास का फ्लो होने वाला है। सर क्या क्या कराओगे, तो ऐसा कुछ होने वाला है आज के क्लास का फ्लो। तो मेरे भौकालियों, मेरे बाबू मसाए, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि नॉलेज का जो रोलर कोस्टर राइड है वो एक स्वैग वाले तरीके से स्टार्ट होने वाला है। चलिए इस कहानी को स्टार्ट करते हैं। तो पूछा है भैया हमसे सबसे पहले कि ये quadrilateral क्या है, जो कि हमारा चैप्टर है quadrilateral, तो ये बेसिकली है क्या, इस बारे में भी समझ लेते हैं। सर आज का अपना चैप्टर जो quadrilateral है, बड़ा प्यारा सा, क्वाड का कुछ तो मतलब थोड़ा बहुत समझ में आता है। तो चलिए भैया देखते हैं कि quadrilateral का क्या मतलब है।
एक ऐसा पॉलीगन जिसमें चार साइड्स हो। सर आपने पॉलीगन बोला, इसका मतलब एक ऐसा क्लोज फिगर, एक ऐसा क्लोज फिगर जो स्ट्रेट लाइन से मिलके बनाओ। अगर मैं मान लो कि एक स्ट्रेट लाइन ले लूं बेटा, या मान लो चार स्ट्रेट लाइन ले लिया, चार टुकड़े अगर ले लिए और उनको इस तरीके से अरेंज कर दिया, क्या इससे कोई भी क्लोज स्ट्रक्चर बन रहा है? नहीं सर। यहां पे अगर हम देखें तो यहां पे आपने लिए तो है चार टुकड़े, एक दो तीन चार, लेकिन इनसे क्लोज स्ट्रक्चर बना रहे हो, क्या ये पॉलीगन के अंदर आएगा? सर नहीं पता। एक इस फिगर को देखिए दोस्त, यहां पे अगर आप ऑब्जर्व करो तो ये बेसिकली एक क्लोज फिगर है जिसमें चार स्ट्रेट लाइंस हो, और ये चारों के चारों स्ट्रेट लाइन एक दूसरे के ऊपर पूरा पूरा ओवरलैप तो नहीं कर रही हैं या एक दूसरे के साथ अलाइन नहीं हो रही है। ये भी हमारा एक कैसा है दोस्त? सर ये भी हमारा एक पॉलीगन है, लेकिन लेकिन इसकी कैटेगरी थोड़ी डिफरेंट है। यहां पे देखो तो इसका एक इंटरनल एंगल कितना है दोस्त? सर ये तो ऐसा लग रहा है कि रिफ्लेक्स एंगल जैसा कुछ बन रहा है, और रिफ्लेक्स एंगल का आइडिया आपको क्लास 8 से लग जाएगा दोस्त। इसमें हर एक एंगल आपका कितना होगा सर? ज्यादा से ज्यादा होगा तो वो 180 से कम ही रहेगा, यानी ऑब्ट्यूस या एक्यूट की कैटेगरी में आएगा। ज्यादा से ज्यादा जो एंगल होगा बेटा वो आपके 180 से छोटा ही रहेगा। यानी अगर एक, अगर एक क्लोज पॉलीगन जिसमें नंबर ऑफ साइड्स 4 हो और उसका हर एक एंगल, हर एक एंगल कितना हो भैया 180 से छोटा हो, तो अब आपको ये बात चार्ट में डालकर जानी है कि ये किस टाइप का पॉलीगन है और ये वाला किस टाइप का पॉलीगन है, ये आप चार्ट में डाल दीजिएगा। मैं हिंट दे देता हूं कन्वेक्स एंड कॉनकेव पॉलीगन के बारे में, कुछ ऐसा सुना होगा आपने। अब देखिए भैया quadrilateral का सीधा साधा मतलब समझते हैं बिना शब्दों को और ज्यादा एक्स्ट्रा बताए हुए। quadrilateral का मतलब होता है एक ऐसा पॉलीगन जो कि क्लोज स्ट्रक्चर हो, जो स्ट्रेट लाइन से मिलके बनाओ और ऐसे चार स्ट्रेट लाइन से मिलके बनाओ। तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि इस फिगर को देखा जाए so this would be form as a quadrilateral. ये कुछ quadrilateral जैसा दिख रहा है सर। अच्छा इस क्लोज फिगर को देखो सर, ये तो हमारे ट्रायंगल जैसा दिख रहा है, ये हमें ट्रायंगल जैसा दिख रहा है और ये एक स्ट्रेट लाइन जैसा दिख रहा है। I hope, I hope मेरे दोस्तों आपको ये बात समझ में आ चुकी होगी। वैसे भी देखो यार ये बातें आप क्लास 8 में ऑलरेडी कर चुके हो। जैसा कि हमारा टॉपिक है अंडरस्टैंडिंग quadrilateral, जो कि क्लास 8 का टॉपिक था, उसमें आपने quadrilateral की बेसिक बेसिक बातें सीख ली थी। class 9 में जो आपका चैप्टर है quadrilateral, इसमें कहानी कुछ ऐसी होने वाली है। चलिए भैया थोड़ा और डिटेल में चलते हैं। तो एक quadrilateral में क्या-क्या बेसिक बातें हमें जाननी होती है उसको सीख लेते हैं। सर आपने बताया कि एक क्लोज स्ट्रक्चर जो चार स्ट्रेट लाइन से मिलके बना हो तो वो कैसा भी इस तरीके से दिखेगा। एक रफली अगर मैं एक फिगर ड्रॉ करूं तो कुछ ऐसा दिखेगा। अब यहां पे कुछ कुछ बेसिक बातें लिखी गई उसको नोट करते हैं। चलो यहां पे जहां पे दो साइड्स मिलेंगे उनको एक वर्टेक्स बोलते हैं, तो मैं सारे के सारे वर्टाइसेस का नाम दे देता हूं A B C and D. इस तरीके से मैंने क्या किया, इन सारे वर्टाइसेस का नाम दे दिया। अब देखना क्या क्या यहाँ पे चीजें हमारे सामने आएंगी।
अगर मैं यहां पे बोलूं कि एडजेसेंट या कॉन्सेक्यूटिव एंगल्स ऑफ quadrilateral, तो वो क्या होने वाला है, इस बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि सर अगर हमारे पास एक quadrilateral के अंदर एडजेसेंट एंगल्स की बात की जाए तो वो कब बोला जाएगा। एडजेसेंट एंगल्स का मतलब होता है जो एक कॉमन साइड शेयर करे, जो एक कॉमन साइड शेयर करे। अब अगर इन दो एंगल्स की मैं बात करूं जिनको मैंने यहां पे ड्रॉ किया हुआ है, क्या ये एक कॉमन साइड शेयर कर रहे हैं? क्या ये दोनों के दोनों एंगल्स एक कॉमन साइड शेयर कर रहे हैं? हाँ सर। तो इस टाइप के जो भी दो एंगल्स होंगे या ऐसे पेयर ऑफ एंगल्स होंगे, इनको बोलेंगे एडजेसेंट एंगल। क्या सर सिर्फ यही एडजेसेंट होंगे? क्या ए और बी एंगल को एडजेसेंट बोला जा सकता है? बिल्कुल बोला जा सकता है, क्योंकि ए और बी में कॉमन साइड कौन सा होने वाला है? बी। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, बातों को समझ सकते हैं कि एडजेसेंट का एक्चुअल लुक कैसा होगा। I hope ये बात आपको समझ में आई होगी कि सर यहां पे यही पेयर हमारे पास एडजेसेंट सिर्फ थोड़े हैं। अगर मैं बात करूं ए और डी की तो सर यस, ये हमारे एंगल जो आपने लिखा ए और डी, ये एडजेसेंट होंगे। साथ में अगर मैं बात करूं ए और बी की तो ये भी हमारे एडजेसेंट होने वाले हैं। अगर मैं बात करूं आपके एंगल बी और सी की तो ये भी हमारे पास एडजेसेंट होने वाले हैं। अगर मैं बात करूं डी और सी की तो ये भी हमारे पास एडजेसेंट होने वाला है। साथ में अगर मैं ए और डी की बात करूं सर वो हो चुका, यानी एक पेयर ये, दूसरा पेयर ये, तीसरा पेयर ये और चौथा पेयर ये। तो ये जो हमारे पास चार पेयर ऑफ एंगल्स आए हैं ये किस टाइप के हो जाएंगे दोस्त? सर ये हो जाएंगे हमारे पास एडजेसेंट एंगल्स का पेयर। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि एडजेसेंट एंगल्स एग्जैक्टली दिखते कैसे होंगे, या अगर इसको हम ग्राफिकली थोड़ा फील करना चाहें तो ये कैसा होता होगा। दूसरी बात, अपोजिट एंगल्स ऑफ quadrilateral क्या होगा? सर एडजेसेंट को छोड़ के, एडजेसेंट को छोड़ के बाकी किसी भी टाइप का अगर हमारे पास एंगल्स का पेयर आ रहा है तो वो हमारा कहलाएगा कैसा दोस्त? वो कहलाएगा अपोजिट। अब मैं बात करूं इस एंगल को लेके और इस एंगल को लेके, क्या ये quadrilateral के अपोजिट एंगल्स कहलाएंगे? हाँ सर। डेफिनेशन की बात करें तो क्या लिखा गया? Two angles of quadrilateral which are not adjacent angle are known as opposite angles. Sir बहुत ऑब्वियस सी बात है, अगर ये वर्टेक्स ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, तो अगर हम नोट करें तो यहाँ पे ए और सी का रिलेशन कैसा होगा? सर ये अपोजिट एंगल्स होंगे। साथ में अगर इसी तरीके से सोचें तो यहाँ पे बी और डी में कैसा रिलेशन होगा? सर बी और डी के बारे में देखा जाए तो ये भी हमारे पास अपोजिट एंगल्स कहलाएंगे। तो यहाँ पे बी और डी के बारे में सोचा जाए तो ये भी हमारे कैसे हो जाएंगे? अपोजिट एंगल्स हो जाएंगे। ये भी हमारे अपोजिट एंगल्स का पेयर बन जाएगा। I hope एक quadrilateral में एंगल्स कैसे कैसे होते हैं, कैसे रिलेशंस होते हैं, वो आपको फील हो गया होगा। थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो अब बात करेंगे डिफरेंट types of quadrilateral को लेके। बेसिकली या क्लास एट्थ में आपने ये बात समझ ली है, डिफरेंट टाइप ऑफ quadrilateral में क्या-क्या होता है। आपके class 9th में स्पेसिफिकली क्या है उसकी अगर मैं बात करूं तो आपकी class 9th में मोर टू द पैरेललोग्राम और उसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज हैं।
तो क्यों नहीं क्लास एट्थ की जर्नी की जो बेसिक बातें हैं उसको हम लोग एक बार रिकॉल कर लें कि सर डिफरेंट टाइप के quadrilateral थे, उनकी कुछ कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज थी, तो उनको एक बार रिकॉल अगर हम लोगों ने कर लिया, फिर सीधे पहुंचेंगे किस पे बेटा, पैरेललोग्राम और उसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज, जहां पे मल्टीपल थ्योरम्स को हम प्रूफ करेंगे, प्रॉपर्टी जितनी भी होती है पैरेललोग्राम की वो प्रूफ करते हुए वन बाय वन question को सॉल्व करते हुए आज की इस कहानी को खत्म करेंगे। चलिए भैया, तो बात कर लेते हैं इन सारे फिगर्स को देख के आपके दिमाग में कुछ तो ख्याल आ ही रहा होगा कि सर फिगर का शेप देखकर थोड़ा बहुत तो या रफ आइडिया तो लगा ही सकते हैं कि कौन सा quadrilateral कैसा होगा। अगर मैं इस वाले को शेप की बात करूं, so this would be trapezium, this would be trapezium जो कि क्लास एट्थ में आपने पढ़ लिया। अगर इस वाले की बात करूं, so this is looks like रफली अगर बोले मोटी मोटी बात तो सर ये कुछ ना हमारे पास ऐसा लग रहा है कि पैरेललोग्राम सा शेप है। कैसा दोस्त, ये कुछ पैरेललोग्राम सा शेप है, ये हमारे पास है कुछ पैरेललोग्राम सा शेप। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं बात करूं इस वाले की, तो सर ये जो शेप है ये कुछ ऐसा लग रहा है कि ये रेक्टेंगल जैसा है। ये कैसा दिख रहा है दोस्त, रेक्टेंगल जैसा। सेम टू सेम अगर मैं इस वाले पे चलूं तो सर ये हमारे पास रोम्बस जैसा शेप दिख रहा है, ये हमारे पास रोम्बस जैसा शेप दिख रहा है। अगर मैं इस वाले की बात करूं so this is looks like square, और आखिरी वाले की बात करूं बेटा so this is looks like kite shape. Sir यानी क्लास एट्थ में भी हमने लगभग लगभग यही छह टाइप के डिफरेंट quadrilateral की प्रॉपर्टीज की भी बात की थी। तो सर एक बार लास्ट मोमेंट आप क्या करो, इन सारी की सारी quadrilateral के प्रॉपर्टीज को रिकॉल करा दो तो मजा आ जाए, क्योंकि अगर आपने आज ये बात क्लास एट्थ वाली बात रिकॉल करा दी तो हमारा जो मेन चैप्टर है पैरेललोग्राम को लेके वो हमें अच्छे से समझ में आएगा। तो एक काम करते बेटा, इस कहानी को मैं चाहता हूं कि थोड़े और स्वैग वाले लेवल पे स्टार्ट किया जाए। तो चलिए भैया आज आते हैं अपने पूरे के पूरे किरदार में। वाह मुलैजा होशियार सावधान, क्योंकि quadrilateral साम्राज्य के महाराजा पैरेललोग्राम और उनकी बड़ी खूबसूरत सी महारानी Trapezium जी पधार चुकी हैं। देखो यार क्या है इस कहानी में, तो एक बड़ा प्यारा सा, बहुत पुराने दिन की बात है, बहुत बहुत पुराने दिन की बात है कि एक बड़ा प्यारा सा साम्राज्य हुआ करता था जिसका नाम था quadrilateral साम्राज्य, और वहां के महाप्रतापी राजा थे कौन भैया, पैरेललोग्राम महाराज। और पैरेललोग्राम महाराज की बड़ी प्यारी सी खूबसूरत सी एक महारानी थी, उनका नाम था Trapezium जी। अब देखना यार इन दोनों में कुछ तो बातें खास होंगी। अगर इनका विवाह संपन्न हुआ होगा तो कहीं ना कहीं इनके सारे के सारे गुण मिलाए गए होंगे कि कितने गुण मिल रहे हैं भैया। तो जब इनके गुण मिलाए गए तो भैया पूरे के पूरे गुण तो नहीं मिले। अब आप सोचो कि यहाँ पे दो पेयर ऑफ पैरेलल साइड्स हैं और इनके पास कितना है दोस्त, एक ही पेयर ऑफ पैरेलल साइड्स है, यानी इनके जो 36 गुण हैं वो तो नहीं मिल पाए, सिर्फ 18 गुण मिल पाए। फिर भी ठीक है भैया, कह दे के भैया कैसे भी हुआ क्या, इनका विवाह संपन्न हो गया। इनके अगर सारे गुण मिलाए गए तो वो तो मिले नहीं, लेकिन इनका विवाह संपन्न हो गया।
अब भैया जो साम्राज्य था उसको भी चलाना था, तो साम्राज्य चलाने के लिए क्या हुआ, इनके संतान उत्पत्ति की कामना हुई। तो सब सबसे पहला जो इनका संतान हुआ वो था राजकुमार रेक्टेंगल। कौन था भैया? राजकुमार रेक्टेंगल। इनका सबसे पहला बालक, प्रथम बालक कौन था भैया? राजकुमार रेक्टेंगल। दिखने में तो बड़ा खूबसूरत सा, और सबसे अच्छी बात पता है क्या, पिताजी के जो गुण थे वो पूरे के पूरे गुण बच्चे में आ गए। सर ये तो होता है कि हमारे मम्मी पापा में जो खूबियां होती हैं वो इनहेरिटल हमें मिलती हैं। ये तो सर बहुत सिंपल सा फंडा है बायो का कि इनहेरिट्स में बहुत सारी चीजें हमें मिल जाती हैं। तो एग्जैक्टली ऐसे हुआ कि पिताजी के जो गुण थे वो सारे के सारे गुण इस बच्चे में आ गए। मतलब एक पैरेललोग्राम की जो जो प्रॉपर्टी हो सकती है वो सारी की सारी प्रॉपर्टी भैया इस रेक्टेंगल में होगी। लेकिन आपको पता है क्या कि आप भी अपने आप को अगर कंपेयर करो तो कहीं ना कहीं आप फील करते होगे कि ये जो जनरेशन है पुराने वाली पीढ़ी से थोड़ा अपडेटेड है। आप भी ये बात फील करते होगे कि आपके दादाजी बहुत पहले मोबाइल फोन उस तरीके से नहीं चला पाते थे, उतना स्मूथली रील स्क्रॉल नहीं कर पाते थे जितना स्मूथली आप कर पाते हो। यानी नई जनरेशन थोड़ा अपडेटेड थी। यानी पिताजी के लक्षण तो आए लेकिन इनके खुद के कुछ ना कुछ कैरेक्टर होंगे भैया। तो इनकी कैरेक्टरिस्टिक को देखा गया तो कुछ एक्स्ट्रा मिल गया भैया। क्या एक्स्ट्रा मिला कि पैरेललोग्राम की जो प्रॉपर्टी सब था, बस एक्स्ट्रा क्या मिला कि ऑल इंटीरियर एंगल 90 डिग्री हो गया। ऑल इंटीरियर एंगल जो था वो बन गया था कितना बेटा, 90 डिग्री। तो ये इनमें एक्स्ट्रा लक्षण आ गया कुछ। अब देखना बेटा, ऐसा था कि साम्राज्य तो चलाना ही था, लेकिन भैया जो बाकी के साम्राज्य थे उनसे शत्रुता भी थी, दुश्मनी थी। तो इनको डर लगता था कि यार एक ही लड़का है, कहीं ऐसा ना हो कि कोई भैया युद्ध कर दे और इनको बिल्कुल निपटा दे। तो इसलिए संतान की कामना में इन्होंने इनका दूसरा बालक हुआ। दूसरे बालक का नाम रखा गया राजकुमार स्क्वायर। क्या बात है। तो भैया पापा जी के तो सारे लक्षण रहेंगे ही, साथ में जो इनका पहला पुत्र था उनसे इन्होंने भैया क्या अपनी ज्ञान दीक्षा शिक्षा ली, तो इनके भी बहुत सारे लक्षण इनके अंदर आ गए। हाँ सर ऐसा हो सकता है। देखो यार मैथ के लैंग्वेज में बोले ना सिंपल से शब्दों में, तो एक पैरेललोग्राम की जो जो प्रॉपर्टी वो सब रेक्टेंगल के अंदर। एक रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी में तो पैरेललोग्राम का है ही, लेकिन ये रेक्टेंगल की जो प्रॉपर्टी है ये घुस गया सारा स्क्वायर में, यानी स्क्वायर बन गया भैया सबसे ज्यादा सुपर डुपर ज्यादा अपडेटेड वाला quadrilateral राजकुमार। अब हुआ क्या कि इनको प्यार थोड़ा ज्यादा मिलने लगा, तो ये थोड़े थोड़े बिगड़ने लगे, ये थोड़े थोड़े बिगड़ने लगे। भैया लाड प्यार ज्यादा मिलता है तो बिगड़ने लगते हैं लोग।
तो इसी क्रियाक्रम में क्या हुआ भैया, इसी क्रम में इनका तीसरा बालक हुआ रोम्बो राजकुमार, रोम्बस जी, बहुत बढ़िया। अब पिताजी को डर था कि कहीं स्क्वायर की तरह ये बिगड़ न जाए, तो इन्होंने क्या किया, जो स्क्वायर जैसा पूरा प्रॉपर्टीज था, तो पहले तो इनको पकड़ के बचपन में कूट दिया गया, यहां से पकड़ा, यहां से पकड़ा और इनको पकड़ के कूट दिया भैया। तो इनका जो शकल था कुछ बिगड़ गया, ऐसा शकल बन गया बेचारे का। ओहो, बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ। तो यहां पे जो स्क्वायर जैसा हरकत था भैया, तो स्क्वायर की हरकत इसमें ना आए, इसलिए इनको स्टार्टिंग से ही प्रसाद मिला था, स्टार्टिंग से ही प्रसाद मिला था। तो इनका जो शकल था बेचारे का वो तो बदल गया भैया, ऐसा हो गया, कुछ ऐसा शकल हो गया। और एग्जैक्टली ये शकल मैं देख पा रहा हूं कि यहाँ पे चैट में एक दो स्पैमर है, उनसे पता नहीं क्यों मैच कर रहा है। ठीक है भाई, कोई बात नहीं। तो ये बेसिकली एक रोम्बस का शेप ले लिया, यानी रोम्बस क्या होता है, स्क्वायर का ही एक स्पेशल केस है। जब एक स्क्वायर के ऊपर वाले पे, इस वाले सिरे पे अगर मान लो फोर्स लगाते हो तो ये थोड़ा ट्विस्ट हो जाता है, थोड़ा ट्विस्ट होता है तो इसकी शक्ल ऐसी हो जाती है। तो यहां पे तीसरा बालक जो था वो रोम्बो राजकुमार बने भैया, रोम्बस जी, रोम्बस जी। तो आपको आइडिया लग गया होगा कि रेक्टेंगल कैसा दिखता होगा। सर जैसा आपने ये बॉक्स बनाया है ये रेक्टेंगल। स्क्वायर कैसा दिखता होगा? सर कुछ ऐसा दिखता होगा। रोम्बस कैसा दिखता होगा? सर कुछ ऐसा दिखता होगा। और ये पैरेललोग्राम कैसा दिखेगा? सर ये कुछ ऐसा दिखेगा। पैरेललोग्राम बेसिकली कुछ ऐसा दिखेगा। अब जितनी भी प्रॉपर्टीज पैरेललोग्राम की बेटा, वो सारी की सारी प्रॉपर्टीज किसमें आएंगी? रेक्टेंगल में। स्क्वायर की प्रॉपर्टीज में क्या आएगा? रेक्टेंगल की जो सारी प्रॉपर्टी, हालांकि ये पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी को ऑलरेडी इंक्लूड किया है, ये आ गया स्क्वायर में, लेकिन जब इसको कूटा गया तो बहुत सारा लक्षण भैया क्या हो गया, खत्म, बाय डिफॉल्ट एक्सपायर कर गया भैया। बहुत सारे प्रॉपर्टी क्या हुए, इस पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टीज तो आई, लेकिन इन दोनों की जो लक्षण थे भैया 90 डिग्री अंदर इंटरनल कोण, वो तो आया नहीं, इंटरनल एंगल 90 डिग्री आया ही नहीं। बट ठीक है, ऐसा कुछ हाल था। अब जो इनकी महारानी थी बहुत प्यारी सी ट्रैपेजियम जी, उन्होंने बोला कि ये तो बहुत बेईमानी हुई है भाई साहब, क्या कि तीन तीन सुंदर से बालक हो गए हैं, लेकिन पुत्री की इच्छा है सर, पुत्री कामना है। तो बड़ा प्यार से, लाड प्यार से इनकी सबसे आखिरी संतान हुई और उनका नाम रखा गया राजकुमारी काइट। देख लीजिए भैया, अब राजकुमारी काइट क्या थी भैया कि जितने भी पुत्र थे उनके लक्षण नहीं थे, ये बिल्कुल अलग हटके बोले तो एकदम बिल्कुल पापा की परी वाली, समझ में आया? <laughs> चलिए भैया, ऐसा कुछ था कि राजकुमारी काइट जी, क्योंकि इनको उड़ने का शौक था, देख लो भैया बचपन से ही उड़ने का शौक था, तो बिल्कुल पापा की परी जैसी ये पैदा हुई है, बहुत सुंदर सी राजकुमारी काइट जी। तो इनकी भी प्रॉपर्टीज को थोड़ा सेपरेटली डिस्कस करेंगे। रीजन is that कि कहीं भी ये जो पापा की परी हमारी काइट जी जो उड़ती है आसमान में, कहीं ऑफेंड ना हो जाए, तो इनको थोड़ा स्पेशल इज्जत देंगे भैया, थोड़ा और प्यार से इनके बारे में समझेंगे कि क्या क्या बातें होती हैं। तो ऐसा रहा हमारा quadrilateral जो आपने क्लास एट्थ की जर्नी में सीखा।
एक quadrilateral में हमें क्या-क्या सीखना है, तो भैया हमें बात करनी है पैरेललोग्राम पे, लेकिन पैरेललोग्राम और Trapezium के बीच में एक डायरेक्ट रिलेशन होता है क्या कि सर पैरेललोग्राम Trapezium में अगर देखें तो on the basis of side हम क्या बोल पाएंगे भैया कि जिसमें एक भी साइड पैरेलल नहीं हो, मतलब कुछ ऐसा शेप, कुछ ऐसा शेप, कुछ ऐसा शेप, कुछ ऐसा शेप, तो भैया एक भी साइड पैरेलल नहीं है काइट। अगर एक पेयर पैरेलल आ गया दोस्त सर वो आ जाएगा Trapezium में, और अगर, अगर दोनों पेयर पैरेलल आ गया, दोनों के दोनों पेयर पैरेलल आ गया तो वो आ जाता है पैरेललोग्राम में। और इसके तीन डिफरेंट केसेस बनते हैं सर, एक तो ये वाला बनता है, दूसरा कुछ ऐसा बनता है और तीसरा कुछ ऐसा बनता है गुरुजी, ऐसा। तो ये हमारे पास टोटल मिला जुला के छह डिफरेंट शेप हैं और इनके बारे में थोड़ा डिटेल में समझना है, लेकिन class 9th के कंटेंट के हिसाब से पूरा का पूरा फोकस जो रहेगा दोस्त वो रहेगा हमारे पैरेललोग्राम पे, और उसकी जो बहुत सारी बहुत सारी डिफरेंट प्रॉपर्टीज हैं उनको वन बाय वन theorem के फॉर्म में हम क्या करेंगे, डिटेल में सोचेंगे, समझेंगे। चलिए भैया इस कहानी को यहीं से स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो बात कर ले कि पैरेललोग्राम क्या होता है, बेसिकली इसका डेफिनेशन क्या होता है और कौन सी इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं। एक पैरेललोग्राम के बारे में अगर सिर्फ डेफिनेशन की पार्ट की बात करें बेटा तो डेफिनेशन में आपके सिर्फ इतनी सी बात दी गई है, क्या कि पेयर ऑफ पैरेलल साइड्स अगर हो तो इस तरीके से कोई भी अगर quadrilateral हमारा बनेगा तो वो एक पैरेललोग्राम होगा। डेफिनेशन में क्या दिया दोस्त कि in a quadrilateral if both the pairs of opposite sides, both the pairs of opposite sides are parallel then it is called a parallelogram. इसके अलावा और कुछ भी इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं दी गई थी। ये बाकी के जितने भी प्रॉपर्टीज दिख रहे हैं ना दोस्त, ये सारे के सारे हम लोग पर्सनली प्रूफ करेंगे एक एक करके थ्योरम्स के फॉर्म में। तो एक पैरेललोग्राम के बारे में ये बोला गया कि अगर हमारे पास अपोजिट साइड्स का पेयर हो, अपोजिट साइड्स का पेयर हो, सपोज मैं एक पेयर ये ले लिया, सपोज मैं एक पेयर ये वाला ले लिया दोस्त, एक वाला ये ले लिया और दूसरा ये ले लिया, यानी अपोजिट साइड्स का पेयर कैसा हो सर, पैरेलल हो, ये पैरेलल हो, और साथ में एक और अपोजिट साइड्स का पेयर है दोस्त, कौन सा सर, ये वाला और ये वाला, ये भी अपोजिट साइड्स का पेयर कैसा हो दोस्त, पैरेलल हो। तो इस टाइप से जो हमारा एक क्लोज स्ट्रक्चर बन रहा है quadrilateral, ये कहलाएगा एक पैरेललोग्राम। अब पैरेललोग्राम की बेसिक कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, वो प्रॉपर्टीज यहां पे मैंने लिखा हुआ है, लेकिन एक एक करके थोड़ा समझ लेते हैं। क्या लिखा है दोस्त कि सर अपोजिट साइड्स इक्वल होती है, यानी एबी की वैल्यू सीडी के बराबर होगी। एबी की वैल्यू किसके बराबर दोस्त, ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर, एडी की वैल्यू बीसी के बराबर। तो ये बात ऑलरेडी हमें पता है सर, ये क्लास 8th में हमने सीख लिया था। और क्या क्या होता है सर, आपने डेफिनेशन में जो बोला कि अपोजिट साइड्स पैरेलल होती है तो वो तो यहां पे होगी, तो ये दूसरी प्रॉपर्टी इसी में आ गई बेटा। बेसिकली ये डेफिनेशन है ना कि इसकी प्रॉपर्टी।
तीसरी बात जो इसमें हमें सीखनी है वो क्या है कि सर अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, यानी एंगल ए एंगल सी के बराबर होगा। इस बात को मैं मार्क कर लेता हूं। क्या बोला दोस्त कि सर ये जो एंगल ए है, ये जो एंगल ए है इस एंगल सी के इक्वल होगा सर, अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं। और क्या क्या हो सकता है, और क्या क्या हो सकता है सर, ये वाला एंगल, एंगल बी जो होगा वो इस एंगल डी के बराबर होगा, क्योंकि अपोजिट एंगल्स कैसे होते हैं दोस्त, इक्वल होते हैं। आगे पढ़ लेते हैं बेटा, आगे पढ़ लेते हैं, इस बात को थोड़ा और डिटेल में समझते हैं कि और क्या-क्या बातें हो सकती हैं। तो अगर मैं इसके प्रॉपर्टीज की बात करूं तो सर अभी तक प्रॉपर्टी में हमने ये सीख लिया कि अपोजिट साइड सेम होते हैं, अपोजिट एंगल सेम होते हैं, क्योंकि ये डेफिनेशन इसको मैं प्रॉपर्टीज में इंक्लूड नहीं कर रहा हूं। तीसरी प्रॉपर्टी क्या कि एडजेसेंट जो एंगल्स होता है इनका सम होता है 180 डिग्री। एडजेसेंट एंगल्स सप्लीमेंट्री होते हैं। क्या होते हैं दोस्त? एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, मतलब अगर दो एडजेसेंट एंगल्स को जोड़ें तो वो कितना आएगा दोस्त? सर वो आ जाएगा अपने पास बड़े प्यार से 180 डिग्री। तो इस तरीके से कुछ कहानी होती है, इस तरीके से कुछ कहानी होती है दोस्त, इस तरीके से कुछ कहानी होती है, देख लीजिए। तो ये रहा हमारा तीसरा प्रॉपर्टी। चौथे प्रॉपर्टी की बात करें तो क्या लिखा है, डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर। बहुत बढ़िया, ये अभी तक का सबसे सुंदर सा, सबसे जबरदस्त सा प्रॉपर्टी है। क्या कि सर अगर इसके डायगोनल्स को मिला दे, अगर इसके डायगोनल्स को मिला दे तो वो एक दूसरे को किसी पॉइंट अगर ओ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, अगर एक दूसरे को किसी पॉइंट ओ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। चलिए भैया एक और मैं, I am not sure कि ये वाला रेड कलर वाला आपको थोड़ा सा आंखों में चुभ तो नहीं रहा हो, क्योंकि मैं दिखाने के लिए ऐसा यूज कर रहा हूं। तो ये जो हमारे दो डायगोनल्स किसी एक पॉइंट पे कट कर रहे हो, तो इस केस में क्या होता है दोस्त कि ये आपस में ही बाइसेक्ट होता है, यानी OD equal to OB हो जाता है। सर इसके अलावा क्या हम OA equal to OC बोल सकते हैं? हाँ, ये आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं दोस्त, बाइसेक्ट करते हैं। किस पे बाइसेक्ट करते हैं वो देख लेंगे सर। क्या वो एक दूसरे को 90 पे बाइसेक्ट करते हैं? तो उसका जवाब है हाँ। क्या वो एक दूसरे को 90 पे बाइसेक्ट करते हैं? तो उसका जवाब है हाँ। चलिए भैया इस बात को भी हमने समझ लिया। ये रही भैया सबसे आखिरी प्रॉपर्टी, और साथ में लिखा है area parallelogram base into height, तो इसको इग्नोर करिए, इसकी जरूरत नहीं है। यानी एक पैरेललोग्राम की बाय डिफॉल्ट डेफिनेशन के हिसाब से तो ये चीज हो गई। ये डेफिनेशन बोल रहा है दोस्त, ये क्या बोल रहा है, इसका डेफिनेशन बोल रहा है कि sir pair of pair of opposite sides जो होती हैं, पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स होती हैं वो पैरेलल होती हैं, ये डेफिनेशन हो गया। बाकी के तीन खतरनाक सी प्रॉपर्टी क्या कि सर अपोजिट साइड्स का जो पेयर है वो इक्वल होता है, जो पैरेलल वाली साइड से आपस में इक्वल, सर पहली वाली याद हो गई। अपोजिट एंगल्स भी सेम, दूसरी वाली याद हो गई। तीसरी वाली क्या कि सर सम ऑफ एडजेसेंट जो होगा वो कैसा हो जाएगा, 180 डिग्री, तीन याद हो गया। चौथा क्या, डायगोनल एक दूसरे को 90 पे बाइसेक्ट करता है। बस अब आप सोचो कि एक पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टी अगर आपने याद रख ली तो समझ जाना कि इसके अलावा कुछ भी आप पढ़ोगे सब कुछ इससे इंटर रिलेटेड होगा। चलिए करके दिखा देता हूं। अगर मैं बात करूं रेक्टेंगल को लेके तो देखो यार रेक्टेंगल में ये जो हमारे पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी थी ये तो होंगी ही होंगी, जो इसको स्पेशल अलग बनाता है, थोड़ा अपडेटेड बनाता है, वो एक्स्ट्रा फैक्टर ये वाला है बेटा, वो एक्स्ट्रा की फैक्टर ये वाला है क्या कि इसके सर हर एक इंटीरियर एंगल 90 डिग्री के होंगे। देखो यार ये पैरेललोग्राम का ही स्पेशल केस है। क्या लिखा है? और रेक्टेंगल is a parallelogram. तो सर पैरेललोग्राम की पहली प्रॉपर्टी इसके अंदर है, दूसरी इसकी डेफिनेशन वाली प्रॉपर्टी इसके अंदर है, तीसरी देखो भैया डायगोनल बाइसेक्ट करेंगे ये भी इसके अंदर है, सम ऑफ एडजेसेंट ये चौथी वाली प्रॉपर्टी इसके अंदर ही है। लेकिन एक रेक्टेंगल को सबसे ज्यादा अलग कैसे बनाता है पैरेललोग्राम से, वो बात यहां पे लिखी गई है क्या कि हर एक इंटीरियर एंगल जो होगा इसका वो हो जाएगा 90 डिग्री। वो कितना हो जाएगा दोस्त? 90 डिग्री। अब देखो यार इसके 90 होने से ना इसके शेप में कुछ चेंजेस आए हैं, और वो कैसे आए हैं बताता हूं। इसके 90 डिग्री होने की वजह से एक पैरेललोग्राम का जो पूरा पूरा शेप था वो चेंज हो गया। आप खुद सोचो कि अगर मैं ऐसा कुछ करता हूं तो आपको महसूस हो रहा है कि बी और डी के बीच का जो डिस्टेंस है वो ए और सी के डिस्टेंस से कम है। आप खुद महसूस करो कि बी डी के बीच का जो लेंथ है ए सी के बीच के लेंथ से कम है, लेकिन अगर ये गलती से 90 हुआ तो दोनों डायगोनल की लेंथ तो हो गई भैया फटाफट से क्या सेम। तो ये एक्स्ट्रा फैक्टर कुछ है, इसको मैं अलग से मार्क करता हूं भैया। ये एक्स्ट्रा कुछ फैक्टर है दोस्त, एक्स्ट्रा जो हमारे पास आया है इसकी वजह से क्या, जब इसके हर एक इंटीरियर एंगल 90 तो ये हमारे पास क्या आ गया कि डायगोनल की लेंथ हो गई भैया सेम टू सेम। अब सेम टू सेम का लॉजिक तो सर कहीं ये तो नहीं कह रहे हो आप कि अगर डायगोनल की लेंथ सेम टू सेम हुई तो भैया इसकी वजह से जब ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे तो ये जो चार टुकड़े बन रहे हैं आपस में सेम हो जाएंगे। बिल्कुल हो जाएंगे। आप सोचो ना ये बाइसेक्ट होता था और ये बाइसेक्शन अगर लेंथ इसके बराबर है तो ये चारों के चारों टुकड़े जो बच रहे हैं भैया ये कैसे हो जाएंगे सर, ये तो इक्वल लेंथ के हो जाएंगे। इसीलिए अगर ये पॉइंट ओ पे इंटरसेक्ट कर रहा है तो O A equal to O B equal to O C equal to O D, ये बड़े प्यार से हम इस बात को लिख पाएंगे। चलिए तो ये रहा भैया एक और एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी, किसको, रेक्टेंगल को लेके, और बाकी ये तो पैरेललोग्राम का ही सारा केस है। एक रेक्टेंगल पैरेललोग्राम का ही स्पेशल केस है, बस फर्क क्या होता है कि सर हर एक इंटीरियर 90 हो गया और 90 होने की वजह से डायगोनल की लेंथ हो गई सेम, और डायगोनल लेंथ सेम होने की वजह से ये जो चार सेगमेंट बट रहे हैं भैया, चार सेगमेंट कट रहे हैं, ये चारों चारों आपस में कैसे इक्वल। अब इस पे यार एक खूबसूरत सा सवाल कर लेते हैं, इस पे एक बड़ा प्यारा सा सवाल कर लेते हैं। पहले सवाल करने के बाद आगे बढ़ेंगे ताकि इस प्रॉपर्टी को हम क्या कर पाए, रिकॉल कर पाए। चलिए क्या दिया भैया, R E N T rent जो है वो एक हमारे पास रेक्टेंगल है, इसके डायगोनल पॉइंट ओ पे मीट कर रहे हैं। एक्स की वैल्यू फिगर आउट करनी है, अगर ओ आर दिया है भैया हमारे पास टू एक्स प्लस फोर और ओ टी दिया है थ्री एक्स प्लस वन, क्या यहां पे प्रॉपर्टीज हमारी अप्लाई होगी बेटा? Diagonal of rectangle are equal in length, are equal in length, equal in length and bisect each other, and bisect each other. भी एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करते हैं। अगर ऐसा कुछ भी मिला दोस्त, अगर ऐसा कुछ भी मिला तो क्या बोल पाएंगे कि sir TE equal to R N होगा, TE equal to R N होगा, या अगर दोनों साइड इसका आधा कर दे मतलब बाइसेक्ट कर दे तब भी बराबर ही होगा सर। अगर इसको आधा कर दें तब भी बराबर ही होगा सर, क्यों? बाइसेक्टेड पे भी आधा ही होगा सर, ऐसा हो जाएगा। अगर मान लो कोई क्वांटिटी सेम है तो यूक्लिड के आपने बहुत सारे पोस्टुलेट पढ़े थे, क्या बोलता है कि अगर दो क्वांटिटी आपस में सेम हो तो पहले का आधा कर दो भैया, दूसरे साइड का भी आधा कर दो, तो रिजल्ट हमारा कैसा होगा, फिर भी सेम आएगा। तो टीई का आधा कितना हो जाएगा भैया, ओटी के बराबर। कितना आ जाएगा, ओटी के बराबर। साथ में जो देखो डेटा दिया उस पर हम चल रहे हैं, ये आर एन का आधा कितना हो जाएगा, ओ आर के बराबर, ओ आर के बराबर। अब वैल्यू सीधे सीधे सब्स्टिट्यूट करते हैं दोस्त, कितना सर, ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस वन और ये कितना हो जाएगा दोस्त, सर ये हमारे पास हो जाएगा two x plus four, two x plus four. चलिए इसको ले आते हैं भैया इधर, three x minus two x, तो ये कितना हो जाएगा बेटा four minus one. Sir x की वैल्यू आ गई बड़े प्यार से थ्री के बराबर, एक्स की वैल्यू आ गई बड़े प्यार से थ्री के बराबर, यानी ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल भौकाली वाले तरीके से बिल्कुल करेक्ट है। आप सोचो कि रेक्टेंगल का कितना महंगा सा प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज करा लिया भैया, सर ये तो बहुत सस्ता सा चीज था, हमारे डायगोनल इक्वल लेंथ के होते तो लिख दिया सर, और साथ में बोला है कि डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं तो हमने बाइसेक्टेड भी कर दिया, वो भी आपस में इक्वल। बस यही छोटी सी बात हमने क्या की, यूज में ली है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं कि सर हमने रेक्टेंगल के बारे में तो सीख लिया, अब थोड़ा सा स्क्वायर के बारे में बता दो। अगर मैं स्क्वायर की बात करूं दोस्त तो रेक्टेंगल की जो जो प्रॉपर्टी है बेटा वो सब कुछ इसके अंदर बाय डिफॉल्ट पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी आ गई। एक्स्ट्रा क्या इसमें आया, वो एक्स्ट्रा फैक्टर क्या आया, एक्स्ट्रा फैक्टर आएगा कि चारों के चारों साइड्स हो जाएंगे आपस में सेम, यानी एक रेक्टेंगल और एक स्क्वायर में जो हमारे पास डिफरेंसेस क्रिएट करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा जो चीज है बेटा प्रॉपर्टी, वो आ गया कुछ ऐसा। अब यार इसकी वजह से, इसकी वजह से क्या हो जाएगा, देखो ये तो हमारे पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी भैया, ये हमारे रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी, डायगोनल सेम हो जाएंगे रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी से, साथ में डायगोनल बाइसेक्ट करेंगे तो ये वाली हमारी रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी। एक्स्ट्रा क्या आया, हर एक इंटीरियर एंगल। ज्यादा से ज्यादा जो बात आई है बेटा वो आई है कि diagonal bisect each other at right angle. अभी तक, अभी तक रेक्टेंगल वाले में 90 डिग्री पे एग्जैक्टली कट कर रहा है या नहीं कर रहा है ये बात नहीं पता थी, लेकिन स्क्वायर में गारंटीड दोनों के दोनों डायगोनल्स क्या करेंगे, दूसरे को 90 डिग्री पे कट करते हैं बेटा।
किस पे कट करते हैं? 90 डिग्री पे। तो दो एक्स्ट्रा बातें जो हमारे पास आई वो एक ये वाली, इसको इरेज कर देता हूं, इसको इरेज कर देता हूं, इन सबको। जो दो एक्स्ट्रा बातें आई वो ये वाली आई दोस्त, वो ये वाली आई कि सर डायगोनल एक दूसरे को किस पे कट करेंगे? 90 डिग्री पे कट करेंगे। डायगोनल एक दूसरे को किस पे कट करेंगे? 90 डिग्री पे कट करेंगे। ये बात हम अच्छे से नोट कर लिए। बाकी देखो ये आपके पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी सर, यानी हम अगर पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी याद रखें तो उसके बिहाफ पे रेक्टेंगल के बारे में बता पाएंगे, उसके बिहाफ पे हम स्क्वायर के बारे में बता पाएंगे। और देखो यार आपके रेक्टेंगल का ही स्पेशल केस होता है स्क्वायर, तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टीज इसके अंदर होंगी। चलिए भैया जो इनका आखिरी बालक है उसके बारे में समझते हैं, दैट इज आवर रोम्बस। अब जब भैया क्या किया गया, स्क्वायर को पकड़ के कूटा गया तो उनकी शक्ल कुछ ऐसी हो गई, लेकिन सर स्क्वायर जैसा ही इसमें भी चारों के चारों साइड्स हो जाएंगे बिल्कुल सेम टू सेम, क्योंकि स्क्वायर को पकड़ के कूटा गया है तो उसकी जो साइड लेंथ है वो तो वही रहेगी, बस अंदर का एंगल जो होगा वो डिफॉर्म हो जाएगा। अब आप सोचो, देखो यार ये फिगर मुझे नहीं पता कितना एक्यूरेट है, अगर मैं इसको और थोड़ा डिटेल में समझाने की कोशिश करता तो कुछ ऐसा होता, देखना दोस्त ये कुछ ऐसा होता। आप सोचो कि चारों के चारों साइड्स जो है लेंथ सेम है। अब जब कूटा गया तो आपको महसूस होने लगा है कि ये जो डायगोनल है, ये जो डायगोनल है ये थोड़ा हो गया छोटा, ये डायगोनल कैसा हो गया दोस्त, थोड़ा छोटा हो गया। और एक डायगोनल कितना हो गया बेटा, काफी बड़ा बन गया सर, क्योंकि इनके बीच का डिफॉर्मेशन हुआ है तो एक डायगोनल थोड़ा बड़ा। तो स्क्वायर की सारी प्रॉपर्टी लेके बैठेगा क्या कि सर इसके डायगोनल बाइसेक्ट करेंगे 90 डिग्री पे, ये बात हमें याद रहेगी। यहाँ पे देख लो डायगोनल 90 डिग्री पे बाइसेक्ट किए, चारों के चारों साइड्स भी सेम होंगे सर। हाँ सर अगर स्क्वायर है उसी से बना है तो चारों के चारों साइड सेम होंगे, बस छोटा सा फर्क क्या पड़ेगा कि डायगोनल इक्वल लेंथ के नहीं आएंगे। Diagonals bisect each other but not of the equal length. बाकी सारी की सारी प्रॉपर्टीज वही किसकी बेटा, स्क्वायर की, सारी प्रॉपर्टीज स्क्वायर की, सारी प्रॉपर्टीज स्क्वायर की, या यूं कहें पैरेललोग्राम की। आप सोचो कि क्या ये आपस में, सर ये तो दिखने में ही पैरेललोग्राम दिख रहा है, जो हमारे पास रोम्बस होता है वो पैरेललोग्राम एग्जैक्टली सारी प्रॉपर्टी लेकर बैठेगा, सारी प्रॉपर्टी लेकर बैठेगा, सिर्फ फर्क ये रहेगा कि पैरेललोग्राम में हम यूजुअली लेंथ और विड्थ की जो बात करते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट ले लेते हैं, लेकिन रोम्बस की बात करेंगे तो चारों के चारों साइड कैसे होने चाहिए, बिल्कुल सेम टू सेम। चलिए भैया अब बात करते हैं कि सर एक quadrilateral में एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है। तो भैया चाहे जिस भी टाइप का quadrilateral आपका हो, किसी भी टाइप का quadrilateral हो, उस quadrilateral के अगर चारों के चारों इंटीरियर एंगल का सम करें तो वो हमारे पास कितना आना चाहिए दोस्त, सर वो आना चाहिए 360 डिग्री।
अगर मैं इसके चारों एंगल्स के इंटीरियर एंगल्स के सम की बात करूं, यानी ए बी सी और डी, तो ये कितना आना चाहिए दोस्त? सर ये आ जाना चाहिए बड़े प्यार से 360 डिग्री। ये बात हमें अच्छे से समझ में आती है और ये क्लास एट्थ में ऑलरेडी हमने क्या किया है, कवर कर लिया। यानी angle A plus angle B plus angle C plus angle D, अगर इन चारों एंगल्स का सम करें so this would be equal to, this would be equal to 360 degree, 360 degree. क्या ये बात समझ में आया दोस्त? I know कि बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि सर ये क्या पढ़ा रहे हो क्लास एट्थ में, तो ये बातें हमने पढ़ ली हैं, सर क्या इसका यूज आएगा? अभी तो सर हमारे बुक में हमने देखा कि सर पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी से स्टार्ट किया हुआ है। बेटा मैं मानता हूं कि आपके class 9th की जर्नी में ncert का जो बुक है वहां पे पैरेललोग्राम और उसकी प्रॉपर्टी से स्टार्ट किया हुआ है, लेकिन अगर आपने ये बेसिक बातें नहीं सीखी तो आगे पैरेललोग्राम को पढ़ते टाइम बहुत ज्यादा डिफिकल्टी फेस करना पड़ेगा। तो क्यों नहीं जो जो बेसिक बातें उसको पहले ही हम लोग क्या करें सर, कवर कर ले, then उसके बाद से क्या करेंगे, जंप मारेंगे जो मेन कॉन्सेप्ट है। चलिए भैया क्या करते हैं, कुछ रैपिड फायर राउंड सवालों के साथ चलते हैं और जितने भी अभी हमने प्रॉपर्टीज पढ़े बेटा उसको एक बार अच्छे से समझते हैं। क्या लिखा है दोस्त, which of the following statement is are true and which are false. लिखा है diagonal of parallelogram are equal. भैया पैरेललोग्राम के डायगोनल इक्वल होते हैं, ये कैसे हो सकता है सर? ये तो कभी नहीं हो सकता, क्योंकि ये वाली जो गैप है अगर हम देखें तो ये वाली गैप इस वाली गैप से सर बराबर थोड़े, बराबर थोड़े, तो ये तो हो गया बिल्कुल फॉल्स बेटा, बिल्कुल फॉल्स। देखो अगर ये बोलता कि हमारे रोम्बस के डायगोनल बराबर होते हैं या स्क्वायर के डायगोनल, मतलब स्पेसिफाई करके देता तब तो बोल पाते, लेकिन पैरेललोग्राम के अंदर क्या क्या आता है आपका, रेक्टेंगल भी आ जाता है, स्क्वायर भी आ जाता है, रोम्बस भी आ जाता है। तो सर ऐसे हवा में तो बातें करेंगे नहीं। अगर एग्जैक्टली स्पेसिफाई करके देखता कि रेक्टेंगल भैया है या स्क्वायर है तो वहां पे इसके डायगोनल बराबर तब मान लेते, लेकिन अगर इसने ये वर्ड यूज किया पैरेललोग्राम, तो सर पैरेललोग्राम में तो हमारा रोम्बस भी आता है, रोम्बस के डायगोनल तो सेम नहीं होते। चलिए भैया आगे चलते हैं। If the diagonals of parallelogram are perpendicular to each other, भैया एक पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, परपेंडिकुलर टू ईच अदर होते हैं। अब आप सोचो ना, क्या रेक्टेंगल के डायगोनल क्या होते हैं, एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करते हैं? बताइएगा आप लोग खुद सोचिए, आप लोग खुद सोचिए कि diagonal of rectangle are, diagonal of rectangle are क्या होता है दोस्त, क्या ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं 90 पे? Diagonal of rectangle bisect each other at 90, each other at which angle? भैया आप लोग जल्दी से सोचिए, बताइए बताइए। सर अगर हम रेक्टेंगल के डायगोनल की बात करें तो 90 पे करता है, स्क्वायर के डायगोनल की बात करें 90 पे करता है, रोम्बस के डायगोनल की बात करें 90 पे करता है, तो बाय डिफॉल्ट बोल देंगे कि ये तीनों के तीनों ही पैरेललोग्राम है। तो ये स्टेटमेंट तो निकल गया बिल्कुल ट्रू वाला लफ्ज, बिल्कुल ट्रू निकल गया भैया, बिल्कुल ट्रू निकल गया। चलिए, the diagonal of rhombus are equal. Sir बहुत झूठा है ये तो, हमारा रोम्बस जैसा शेप है, कब से दिखने लगा भैया?
Every rectangle is square. नहीं, अगर हर एक स्क्वायर को रेक्टेंगल बोलता तो चल जाता भैया, क्यों? लेंथ इक्वल टू विड्थ के बराबर हमने कर लिया, लेकिन रेक्टेंगल में लेंथ विड्थ डिफरेंट होती है तो स्क्वायर तो कभी नहीं होगा। ये निकला बिल्कुल फॉल्स। आगे बढ़ते हैं बेटा, क्या लिखा है? Every square is a parallelogram. हाँ भैया, क्योंकि स्क्वायर पैरेललोग्राम का बेटा है तो बिल्कुल होगा, उसी से तो आया सर। पैरेललोग्राम भैया क्या है? पैरेललोग्राम का स्पेशल केस स्क्वायर, तो जितने भी स्क्वायर सारे parallelogram. Every rectangle is a parallelogram, बिल्कुल ट्रू, क्योंकि देखो यार पिताजी से बच्चे हुए हैं ना कि बच्चों से पिताजी। Every rhombus is a parallelogram, बिल्कुल बिल्कुल हो जाएगा भैया, बिल्कुल हो जाएगा। तो I hope ये जो बातें हैं आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी कि सर अगर हमने क्या किया, एक पैरेललोग्राम का झोला बना दिया, पैरेललोग्राम का बड़ा सा इसका फैमिली बना दिया, तो इस पैरेललोग्राम के झोले में क्या क्या आएगा दोस्त? सर इस पैरेललोग्राम के झोले में जो हमारे पास आएगा वो आ जाएगा क्या? रेक्टेंगल, रोम्बस और स्क्वायर, सारी बातें। क्या रेक्टेंगल हमारा किसमें आएगा दोस्त? अगर सिलोलिज्म आपने पढ़ा होगा बेटा, सिलोलिज्म पढ़ा होगा तो कुछ ऐसा ही बनता है, रेक्टेंगल, रोम्बस एंड स्क्वायर। ये सारी की सारी बातें किसमें आती है दोस्त? सर ये आती है पैरेललोग्राम में, और पैरेललोग्राम किसमें आता है दोस्त? quadrilateral में, ये quadrilateral में आता है। बात खत्म। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। A B C D is a rectangle. देखते हैं भैया क्या है कि ए बी सी डी हमारे पास क्या है, एक रेक्टेंगल है। चलिए मार्क कर लेते हैं। ए बी सी डी हमारे पास एक रेक्टेंगल है जहां पे बोल रहा है कि ए बी डी की वैल्यू 40 है। क्या ए बी डी मतलब ये वाला एंगल, इस वाले एंगल के बारे में बोला है कि ये 40 डिग्री है। कितना दोस्त? 40 डिग्री है। तो हमसे पूछा है कि डीबीसी कितना होगा। डीबीसी बचा हुआ एंगल, बचा हुआ एंगल, इस वाले एंगल, इस वाले एंगल की बात कर रहा है दोस्त। डीबीसी मतलब इस वाले एंगल की बात कर रहा है, इस वाले एंगल की बात कर रहा है। अब आप बताओ, since ABCD ABCD rectangle, since ABCD is a rectangle, अगर ये हमारे पास एक रेक्टेंगल है तो भैया बड़े प्यार से बोलेंगे कि पूरा पूरा एंगल बी जो होगा वो आ जाएगा 90 डिग्री। और ये पूरा पूरा एंगल बी की बात करें बना किससे? सर एबीडी से और डीबीसी से, एबीडी से और साथ में डीबीसी से बना हुआ है सर ये, ये 90 डिग्री। अच्छा बाकी की वैल्यू कितनी दी बेटा? एबीडी वो 40 डिग्री दिया हुआ है, 40 डिग्री प्लस एंगल डीबीसी कितना आ जाएगा? डीबीसी कितना आ जाएगा? डीबीसी आ जाएगा 90, यानी सर एंगल डीबीसी जो आएगा वो आ जाएगा 50 डिग्री। एंगल डीबीसी आ जाएगा वो आ जाएगा कितना? 50 डिग्री। बहुत बढ़िया। सर सवाल में हमसे कुछ और पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है DBC divided by 10। Now Angle DBC divided by 10, sir ये आ जाएगा 50 degree divided by 10, 50 degree divided by 10। Sir ये तो बड़े प्यार से बोलेगा 5 डिग्री, 5 डिग्री, देखिएगा। तो सर अपना जो करेक्ट जवाब होने वाला वो होने वाला ऑप्शन सी। देखो यार पैरेललोग्राम के जो बहुत सारे डिफरेंट केसेस हैं लाइक रेक्टेंगल, स्क्वायर, Rhoumbus, इन्हीं के प्रॉपर्टीज का यूज करके आपसे सवाल पूछेगा। थोड़ा आगे बढ़ते, क्या लिखा है दोस्त, the perimeter of parallelogram is 22 centimetre. अभी हमने पढ़ा था कि सर पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड्स कैसे होते हैं, पैरेलल और इक्वल, पैरेलल और इक्वल। तो यहाँ पे अगर मैं इसका नाम दूँ A B C D, A B C D, तो क्या लग रहा है दोस्त कि सर ए बी जो होगा, ए बी जो होगा वो पैरेलल हो जाएगा किसके बेटा, सर डी सी के, और साथ में A B equal to D C भी होगा, A B equal to D C भी होगा। ठीक है भैया, और क्या क्या हो सकता है, A D parallel to B C, A D parallel to B C, हाँ सर, और साथ में A D equal to B C भी होता है, A D equal to B C भी होता है। अब बोला है कि इसका पेरीमीटर जो है वो 22 है। अकॉर्डिंग टू question क्या दिया भैया, अगर इन चारों साइड्स को जोड़े A B plus B C plus C D plus A D, अगर इन सभी को जोड़े तो this would be equal to 22। देखते हैं आगे क्या लिखा है, if the longer side measure 6.5 centimetre, भैया इसको जो लॉन्गर साइड है वो 6.5 है, ए बी है 6.5 और साथ में अगर ये इक्वल है तो ये भी 6.5। चलिए भैया वैल्यू रख लेते हैं ए बी और सी डी की वैल्यू, ये 6.5 क्या बच गया दोस्त, बी सी बच गया, सी डी है 6.5। अच्छा ए डी को अगर मैं बी सी लिख दूँ तो चलेगा सर, बिल्कुल चलेगा। यहां से मैंने यूज किया दोस्त equal to 22, twice of side BC एक प्लस ये कितना हो जाएगा दोस्त 13 इक्वल टू 22। तो ट्वाइस ऑफ बीसी कितना हो जाएगा दोस्त, सर अगर 22 में से 13 निकालेंगे so this would be equal to 9, this would be equal to 9। तो बीसी की लेंथ कितनी होगी दोस्त, ये हो जाएगी 9/2 यानी 4.5 सेंटीमीटर। अब जो बीसी है यही लेंथ तो हमारे पास किसके बराबर है दोस्त, एडी के बराबर, यानी जो स्मॉलर साइड है ये क्या है दोस्त, ये स्मॉलर साइड है, ये हमारे पास सर स्मॉलर साइड है, एक पैरेललोग्राम के स्मॉलर साइड है। कितना आ गया दोस्त, 4.5 as a final answer. I hope इसका भी जवाब आपको बड़े आसानी से मिल चुका होगा। काफी सारे बच्चे एक्साइटेड होके 9 ना मार दिए हो भैया। ऑप्शन ए हो जाएगा, what is the measure of twice of shorter side. ओ भाई साहब, यही बात तो हम कर रहे थे, यही बात तो कर रहे थे, यही तो बात कर रहे थे। इसीलिए देखो यार जल्दीबाजी में अपना ना सारा सवाल गलत हो जाता है। जो चीज मैं अभी बता रहा था, एक्सप्लेन कर रहा था कि काफी सारे बच्चे ऐसा ना हो 9 मिस यहाँ पे प्लेस कर दी हो, 9 ही सही जवाब होगा। Therefore, therefore twice of shorter side. भैया छोटी जो साइड है उसका दोगुना, shorter side equal to, equal to two into four point five. ये कितना आ गया दोस्त? नाइन सेंटीमीटर, नाइन सेंटीमीटर। और यही क्या हो जाएगा दोस्त? फाइनल answer, यही फाइनल answer हो जाएगा। तुम्हारा जो फाइनल answer आएगा वो आएगा ऑप्शन बी, ना कि ऑप्शन ए। तो क्वेश्चंस को पूरा पढ़िए, जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल दिया है, if an angle of parallelogram is two third of its adjacent. चलिए भैया इस बात को समझते हैं। एक पैरेललोग्राम का, एक पैरेललोग्राम का कोई एंगल अगर दिया हो, वेट वेट वेट, एक हमारे पास पैरेललोग्राम कुछ ऐसा है, मान लो ये हमारे पास है ए बी सी और डी। बोला है कि इसका एक एंगल जो है, मान लो कोई हमने एक एंगल ले लिया बेटा ये वाला, अगर मान लो ये एंगल मैंने थीटा ले लिया, थीटा क्या ले लिया सर? थीटा तो एंगल का रिप्रेजेंटेशन का तरीका है, that's it, इससे ज्यादा दिमाग मत लगाइए। थीटा बेसिकली एंगल को दिखा रहा है, एंगल को दिखा रहा है। तो क्या बोला है कि सर इसका जो एडजेसेंट, इसको लो या इसको लो, बात बराबर है। बोला इसका जो एडजेसेंट है two third of its adjacent angle. भैया ये जो एंगल है, ये जो एंगल है, ये जो एंगल है, ये जो एंगल है, इसके एडजेसेंट एंगल का टू थर्ड है, इसके एडजेसेंट का टू थर्ड है। ये बात समझ में आई क्या कि भैया एक पैरेललोग्राम का एंगल उसके एडजेसेंट का टू थर्ड है, उसके एडजेसेंट का टू थर्ड है। हाँ सर, बस लगाइए भैया, sum of adjacent angle of adjacent angle equal to 180 supplementary होता है दोस्त, किसमें? In a parallelogram, in a parallelogram. भैया एक पैरेललोग्राम के अंदर यही होता है क्या कि भैया सम ऑफ एडजेसेंट सप्लीमेंट्री होता है। तो लिख लेते हैं क्या, theta plus two third of theta equal to 180 degree. अच्छा देख लेते हैं दोस्त, अगर मैं एलसीएम ले लूं तो क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा नीचे three, three into theta, three theta, यहाँ पे two theta equal to 180 degree, five theta equal to 180 degree into three. या थीटा की अगर मैं सिंपली बात करूं so this would be 180 degree into three divided by five, divided by five. देखिएगा कितना आएगा दोस्त, थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी आएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री बचा, फाइव सिक्स जा थर्टी इंटू थ्री। सर थीटा की जो final value I this would be equal to six three जा एटीन, एटीन का मतलब eight, one carry over, three three जा nine, nine plus one ten, one zero eight degree. हमसे पूछा क्या, उस पर नजर मारते हैं। बोला है then the smallest angle of parallelogram. बहुत बढ़िया, अगर आपके पास ये निकल कर आया बेटा 108, तो सम ऑफ सप्लीमेंट्री की वजह से ये कितना आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, इसकी वैल्यू कितनी आएगी, तो सर ये आ जाएगा 72 डिग्री, ये 72 ही होना पड़ेगा। अगर ये अपोजिट सेम होते हैं तो ये कितना हो जाएगा बेटा 72, और ये कितना हो जाएगा दोस्त, दोस्त ये 108। अब आप बताओ इनमें जो सबसे स्मॉलेस्ट है वो है, है कितना सर, वो है 72 डिग्री। तो गलती से 108 लगाकर मत आना दोस्त, पूरे question पढ़ के अच्छे से समझ के आना। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, तो अब पहुँचते भैया गूगल बाबा के कुछ धमाकेदार से, शानदार से, खतरनाक से सवालों की तरफ। देखते हैं क्या लिखा हुआ है। The side of rectangle are in ratio five ratio four. भैया एक रेक्टेंगल के साइड्स का रेशियो दिया फाइव रेशियो फोर, तो मान लेते हैं हमारे पास फाइव एक्स होता, ये फोर एक्स होता। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, and its perimeter is 90 centimetre. Sir क्या एकदम बिल्कुल हल्का सा सवाल है। पेरीमीटर क्या हो जाएगा दोस्त, सर ये हो जाएगा twice of length plus width. Perimeter already दे रखा है that is 90, twice of length की वैल्यू सर फाइव एक्स, विड्थ की value four x, 90 divided by two equal to ये कितना हो जाएगा दोस्त नाइन एक्स, यानी एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी 90 डिवाइडेड बाई नाइन इंटू टू, ये हो जाएगा टेन टेन का आधा फाइव, तो एक्स की वैल्यू आ गई कितना दोस्त फाइव। अब हमसे देखते हैं पूछा क्या भैया, find the length and width. तो भैया five into five twenty five, length यहाँ पे कितना आ जाएगा दोस्त, लेंथ कितना आ जाएगा सर फाइव इंटू फाइव twenty five आ जाएगा, और साथ में विड्थ कितना आ जाएगा दोस्त, सर विड्थ आ जाएगा four into five, four into five ये आ जाएगा ट्वेंटी, ये आ जाएगा ट्वेंटी। तुम्हारे पास लेंथ और विड्थ तो आसानी से निकल कर आ चुकी है sir. That would be 25 and 20, 25 and 20 यानी ऑप्शन सी। ऑप्शन सी की जय हो सर, ऑप्शन सी को स्वैग से स्वाहा कराते हैं। So this is all about जो पुरानी बातें हमने सीखी, जिनको हमने किया। ये सवाल ऑलरेडी हमने कर लिया, अब इस सवाल पे चलते हैं। इस सवाल पे चलते देखते हैं इस सवाल में है क्या। बोला है कि the side B A and D C of quadrilateral A B C D are produced. भैया इनको आगे की तरफ बढ़ाया गया as shown in the figure. तो बोला है कि ये वाली बात यानी A plus B equal to X plus Y proof करके दिखाइए, प्रूफ करके दिखाइए। अब सर हमारे पास ये क्या है सर, अगर हम इसको देखें तो ये हमारे पास एक quadrilateral बोला है, न कि कुछ और। अब यार quadrilateral के बारे में बोला है, स्पेसिफाई किया ही नहीं है कि ये पैरेललोग्राम है कि रम्बस रेक्टेंगल है। तो quadrilateral को मिला जुला के तो अभी तक एक ही बात ही पड़ा, क्या बेटा, angle sum property of quadrilateral, angle sum property, यही तो अभी तक आपने पढ़ा सर quadrilateral को लेके। प्रॉपर्टी ऑफ quadrilateral क्या बोलता है दोस्त कि अंदर के जितने भी इंटीरियर एंगल्स होंगे, इंटीरियर एंगल्स का सम कैसा हो जाएगा सर? वो हो जाएगा 360 डिग्री। अंदर के जितने भी एंगल्स होंगे उनका सम हो जाएगा 360। अब अंदर के एंगल्स कौन कौन से उसको मार्क करते भैया, ये पूरा पूरा वाई, हाँ सर बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये पूरा पूरा एक्स, हाँ सर ये भी कंसीडर हो जाएगा। यार इसके अंदर का एंगल कितना आएगा? सिर्फ अगर मैं इसकी बात करूं तो ये कितना आएगा सर? एंगल बी के साथ ये लीनियर पेयर है तो ये हो जाएगा 180 डिग्री माइनस बी, 180 डिग्री माइनस बी आएगा। हाँ, अगर ये बाहर वाला ए है तो अंदर वाला कितना आएगा दोस्त? सिर्फ अंदर वाले की बात करूं तो सर अगर ये लीनियर पेयर है तो वो हो जाएगा 180 डिग्री माइनस ए। ये भी आपने क्लास एट्थ का कॉन्सेप्ट पढ़ा कि सर एक सीधी लाइन पे 180 होता है, तो देखिए सब जोड़ने पे 180, सब जोड़ने पे 180, बस लगा देते हैं यही सेम टू सेम कहानी। यहाँ पे क्या लगाएंगे दोस्त कि 180 डिग्री माइनस एंगल बी, ये वाला एंगल प्लस इधर कितना बेटा एक्स वाला एंगल प्लस इधर पे कितना बेटा 180 डिग्री माइनस ए है, और ये वाला कितना बेटा सर वाई है। इन सभी को जोड़े तो ये हो जाना चाहिए सर 360। ठीक है भैया, 180 प्लस 180 360, क्या क्या होगा? एक्स हो जाएगा, वाई हो जाएगा, माइनस का ए माइनस का बी इक्वल टू 360। चलिए ये माइनस का ए माइनस का बी इधर ले आते हैं, तो मैं 360 को भी ला रहा हूं, <coughs> ये इधर जाते प्लस का ए, इधर जाते प्लस का बी, ये तो टैब बोल गया, बचा क्या दोस्त? X plus y equal to A plus B. यही तो प्रूफ करना था, यही तो प्रूफ करना था। अब आप लोग बोलते हो ना कि सर कॉपी में हम कैसे लिखेंगे, तो जिस तरीके से मैं एक एक लाइन लिख रहा हूं बेटा, ऐसे ही अगर आप इतना भी कर दोगे तो आपका काम बन जाएगा। काफी सारे बच्चे इसके बारे में भी अगर आप डीपली थोड़ा सा लिख दो कॉपी में तो एग्जामिनर को लगेगा कि चलो आपको बात समझ में आई कि आपने 180 माइनस बी कैसे लिखा। तो वहां पे एक एक्स्ट्रा लाइन ऐड कर सकते हो कि over the line A B since we have D A, और यहाँ पे एक्स पॉइंट ले लो, ये भैया लीनियर पेयर है, इसकी वजह से अंदर वाला एंगल लिख दो ना कि since A B is straight line then angle D A B must be equal to 180 minus B because of linear pair. ये बात इस स्टेटमेंट में अगर आप चाहो तो लिख सकते हो, अनलेस ग्राफ में इतना भी रफली फिगर बना दोगे दोस्त तो चलेगा। चलिए ये बात समझ में आई। अब चलते हैं यार कुछ बेहतरीन से बहुत ज्यादा उम्दा सवालों की तरफ। ये आपके exam में यार कई बार पूछा गया, ये लगा लीजिए भैया इंपॉर्टेंट में, ये मल्टीपल टाइम आपके exam में पूछा गया। क्या है सुनते हैं। इन अ quadrilateral ABCD, भैया एक रफली कुछ भी बना लो, मान लो मैंने कुछ ऐसा एक quadrilateral बना लिया रफ में, रफली डायग्राम क्या है, ABCD, ABCD। क्या बोला है दोस्त कि AO and BO are the bisector of angle A and B। भैया एंगल ए का बाइसेक्टर बिल्कुल इसके एंगल को बीचों बीच से काटते हुए जाएगा, एंगल बी का बाइसेक्टर, एंगल बी का बाइसेक्टर भी एंगल को बी को बीचों बीच से काटते हुए जाएगा, और ये कहीं ना कहीं एक दूसरे को किसी पॉइंट पे मिल रहे हैं, तो वो पॉइंट हमारा बोला गया पॉइंट ओ। एग्जैक्टली इस पूरे प्रोसेस में हुआ क्या होगा दोस्त, हुआ क्या होगा, ये जितना angle, wait wait wait, colour उधर ही ले लें बेटा, जो जैसा कलर उधर ही ले रहा हूं मैं, ये जितना एंगल, ये जितना एंगल दोस्त उतना ही एंगल ये नीचे वाला, बाइसेक्शन की वजह से, बाइसेक्शन की वजह से। तो क्या इस नीचे वाले को एंगल ए बाई टू ले सकते हैं? हाँ भैया। ऊपर वाले को एंगल ए बाई टू लिख सकते हैं? हाँ भैया। बहुत बढ़िया। और थोड़ा आगे समझते हैं, अगर आगे समझे तो बेटा क्या हो जाएगा सर, ये नीचे वाला एंगल कितना हो जाएगा, बी बाई टू हो जाएगा। अगर इसको देखें तो ये एंगल बी बाई टू हो जाएगा, और ये ऊपर वाला अगर इसको भी देखें तो ये कितना हो जाएगा दोस्त, ये भी एंगल बी बाई टू हो जाएगा। बढ़िया। हमसे बोला है कि एंगल ए ओ बी इसके बराबर होगा, ये ला दीजिए सर। इसके लिए तो हमारे दिमाग में एक थॉट प्रोसेस चल रहा है। क्या थॉट प्रोसेस चल रहा है उसके बारे में बताता हूं। आपके दिमाग में थॉट, थॉट प्रोसेस चलना चाहिए कि अभी तक quadrilateral का नाम सुनते ही फ्लावर समझा क्या सर, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देंगे। सिंस क्या लिखेंगे दोस्त, सर हम लिखेंगे सिंस हमारे पास जो है भैया ए बी सी डी ये क्या है, एक quadrilateral है, लिख देते हैं इस बात को। Since A B C D is a quadrilateral, A B C D is a quadrilateral, अगर ये एक quadrilateral है तो क्या हो जाएगा दोस्त, सर सारे के सारे अंदर वाले एंगल को जोड़ेंगे quadrilateral, तो क्या हो जाएगा दोस्त, यूजिंग एंगल सम प्रॉपर्टी। देखो यार एक एक लाइन आपके लिए लिख रहा हूं, using angle sum property, angle sum property क्या हो जाएगा दोस्त, अगर सर एंगल सम प्रॉपर्टी अगर हमने यूज किया तो इस केस में angle A plus angle B plus angle C plus angle D, इन सभी का सम आ जाएगा 360 डिग्री। हाँ भैया, हमारा जो जवाब चाहिए वो चाहिए सी और डी में, तो एक काम करते ए बी को उठा के इधर पटकते हैं, angle C plus angle D. Sir एक काम करो, एक काम करो, कहीं ना कहीं ए ओ बी जो है वो ए और बी के रिलेटेड है, तो ए और बी की वैल्यू रहने देते, ए और बी की वैल्यू रहने देते दोस्त, इसकी वैल्यू रहने देते, तो इधर क्या हो जाएगा दोस्त, सर ये हो जाएगा 360 डिग्री माइनस माइनस ये सी और डी इधर जाएगा, तो angle C plus angle D combinedly मैं इधर डाल दिया ब्रैकेट में। सर हमें जो मतलब है ए ओ बी से मतलब है, इन ट्रायंगल ए ओ बी क्या हो जाएगा दोस्त, एंगल सम प्रॉपर्टी क्या बोलेगा, एंगल सम प्रॉपर्टी क्या बोलेगा दोस्त एओबी में, एंगल सम प्रॉपर्टी तो ट्रायंगल का बोलता है कि तीनों एंगल्स का सम 180, तो भैया angle AOB plus half of angle A plus half of angle B, sir ये 180 डिग्री आना चाहिए, 180 डिग्री आना चाहिए। या you sir simple शब्दों में बोले तो भैया एंगल एओबी कितना आना चाहिए सर, ये आना चाहिए 180 degree minus half of angle A plus angle B, इतना आना चाहिए गुरुजी। देख लीजिएगा, इस बात को अच्छे से समझ लीजिएगा, इस बात को अच्छे से समझ लीजिएगा। ए को इधर लाया माइनस का A by two, minus B, अब ये प्लस बी बाई टू को लाया इधर, और हाफ कॉमन ले लिया भैया इसके नीचे से, that's it.
ये जो लास्ट का स्टेटमेंट लिखा है ना दोस्त, इस लास्ट के स्टेटमेंट में इसको पटक दीजिए, देखते हैं हमारा फाइनल जवाब क्या निकल कर आता है या किस तरीके से इस कैलकुलेशन को आगे हम प्रोसीड कर सकते हैं। तो एंगल एओबी कितना आएगा सर? एंगल एओबी आ जाएगा sir 180 degree minus minus half of, ये कितना आया, ये कितना है 360 degree minus angle C plus angle D आया भैया। हाँ चलिए थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं। 180 डिग्री अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा बेटा, माइनस का 180 डिग्री, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो plus half of angle C plus angle D, bracket में लगा देते हैं। 180 से 180 कैंसिल, तो एंगल एओबी कितना आ जाएगा दोस्त? सर वही जो हमसे पूछ रहा है, वही जो हमसे एग्जैक्टली पूछ रहा है, जो चीज चाहिए वो प्रूफ हो चुका। लास्ट वाली लाइन तो सर अलग ही स्वैग देकर जाता है, that is hence proof, hence proof. चलिए दोस्तों, अब ऐसा मैं मान के चल रहा हूं कि यार ये जो हमारे पास रेक्टेंगल था, स्क्वायर था, रोम्बस था, या जो भी बेसिक बातें थी ये हमारे सर पल्ले पड़ चुकी हैं। क्लास 8 की कहानी का हर एक छोटा छोटा कॉन्सेप्ट हमें अच्छे से समझ में आ चुका है और एग्जैक्टली यही सारी की सारी बातें किसमें बेटा आपके class 9th में भी कहीं ना कहीं की गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बाकी के मैं छोटे मोटे सवाल एक आध दो बचेंगे, वो मैं किसमें दे दूंगा बेटा, वो मैं आपको करा दूंगा किसमें सर, अब मैं आपको होमवर्क में दे दूंगा, वो आप लोग कवर कर लीजिएगा। बहुत छोटे छोटे सवाल है इन्हीं सारी प्रॉपर्टी से रिलेटेड। तो चलिए भैया अब इस कहानी को एक बार बिल्कुल अच्छे से शुरू करते हैं, क्योंकि सर class 9th की जर्नी में जो हमारे सिलेबस में है that is all about properties of parallelogram, mid point theorem, converse of mid point theorem और साथ में सर कुछ एक्स्ट्रा भौकाली से सवाल। तो क्यों नहीं सीधे सीधे क्या करते हैं, टारगेट करते हैं उन्हीं चीजों पे। सर एक बात बताओ, ये तो बहुत बड़ा नाइंसाफी होगी, आपने प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेललोग्राम बता दिया, बेसिकली पैरेललोग्राम के बारे में बता दिया, रेक्टेंगल के बारे में बता दिया सर आपने, रोम्बस के बारे में बता दिया, स्क्वायर के बारे में बता दिया, और यहां पे जो भैया नारी शक्ति है वो क्या बोलेंगी सर, महारानी ट्रैपेजियम और राजकुमारी काइट के बारे में कौन बताएगा? तो मैं तो ऐसा नहीं कर सकता भैया, मैं ऐसा तो कर नहीं सकता, मेरी कैसे इतनी हिम्मत की मैं भैया क्या करूं यहाँ पे नारी शक्ति का विरोध करूं भैया। यहां पे मैं अब बात करने वाला हूं ट्रैपेजियम यानी महारानी ट्रैपेजियम को लेके, और साथ में पापा की प्यारी सी परी कौन सी भैया, बड़ी सुंदर सी राजकुमारी that is kite, उनके बारे में भी। चलेगा, पहले बात करते हैं ट्रैपेजियम को लेके। तो सर आपने बोला कि पैरेललोग्राम में pair of opposite sides parallel होती है, लेकिन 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 ट्रैपेजियम में सिर्फ एक ही पेयर पैरेलल होता है। ट्रैपेजियम में एक ही पेयर कैसा होता है दोस्त, पैरेलल होता है। बाकी का एक पेयर कैसा होता है सर, एक पेयर हमारा पैरेलल नहीं होता है। ये बात याद रखिए। A quadrilateral having exactly one pair of parallel sides is called a trapezium. In the Given figure ABCD एक Trapezium होगा जहां पे AB parallel to CD है, AB parallel to CD है, AB parallel to CD है। साथ में देख लो भैया AD not parallel to BC and AD not parallel to BC, ऐसा भी है हमारे पास, ऐसा भी है, ये बात याद रखिएगा कि सर जब भी दोनों pair of parallel sides, opposite pair of parallel sides होंगी तो पैरेललोग्राम, अगर एक ही पेयर तो भैया कैसा हो जाएगा, Trapezium. अब इस Trapezium का एक बहुत खास सा रिश्ता है भैया किसके साथ, आइसोसेलेस Trapezium। मतलब एक Trapezium के अंदर कुछ बहुत खूबसूरत सा काम कर दे तो ये आइसोसेलेस में कन्वर्ट होता है। अगर आपको पता हो आइसोसेलेस ट्रायंगल के बारे में तो वहां पे हमने सीखा था कि सर दो साइड्स अगर सेम हो जाएं किसी ट्रायंगल के तो वो होता है isosceles. Same goes with Trapezium. क्या कि सर एक Trapezium में जो हमारे पास नॉन पैरेलल साइड्स थे वो अगर सेम हो गए तो वो आइसोसेलेस में चला जाएगा। एक Trapezium के अंदर जो नॉन पैरेलल साइड्स थे, नॉन पैरेलल साइड्स थे, अगर वो निकल आए कैसे बेटा, बिल्कुल इक्वल लेंथ के, तो ये हमारा कहलाता है क्या, आइसोसेलेस Trapezium. सर Trapezium में हमारे पास क्या क्या था, A B parallel C D था, A B parallel to C D तो था ही, और साथ में हमारे पास क्या था दोस्त, एक्स्ट्रा। सर एक्स्ट्रा हमारे पास A D equal to C B निकल आया, A D equal to B C या सी बी निकल आया, ऐसा कुछ। तो ये हमारा कहलाएगा क्या सर, ये हमारा कहलाएगा आइसोसेलेस Trapezium. अब इस फिगर को अच्छे से महसूस करिए तो आपको पता चलेगा इसमें कि सर ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये वाला डायगोनल, ये वाला डायगोनल यानी ए सी, इस वाले डायगोनल यानी बी डी के बिल्कुल सेम टू सेम है। चलिए एक स्ट्रेट लाइन से मैं फिगर लेकर मिला लेता हूं इसको, इसको मैं इससे ड्रॉ कर लेता हूं कि सर ये वाला जो हमारे पास, ओ भाई साहब ये क्या बन गया, ये क्या बन गया, ये क्या बन गया, ओके ओके सर हमारे सामने आया कि ये वाला जो डायगोनल है बीडी, ये इस वाले डायगोनल यानी एसी के कैसा निकल कर आया दोस्त, सर एसी वाले के निकल कर आया हूबहू क्या कि सर ये दोनों के दोनों लेंथ हमारे पास आ गया same to same, BD equal to AC आ जाएगा। इस केस में क्या आ जाएगा दोस्त कि सर हमारे पास जो लेंथ ऑफ बीडी आएगी ये हो जाएगा हमारे एसी के बराबर। Diagonals are of equal length, diagonals are of equal length, भैया इक्वल लेंथ क्या जाते हैं यूजुअली ये होता है किसमें बेटा, ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल होता है हमारे आइसोसेलेस Trapezium में। किसके डायगोनल्स कैसे हो जाते हैं, इक्वल लेंथ के हो जाते हैं। यहाँ पे इस बात को लिखा भी गया कि AD must be equal to BC।
AD must be equal to BC, जिसकी वजह से ये कैसा हो रहा है सर, ये हो रहा है हमारा आइसोसेलस। और इसमें डायगोनल्स, हालांकि यहाँ पे बातें लिखी नहीं गई है, बट ये प्रॉपर्टीज में आ जाएगा कि ये हो जाता है आपस में इक्वल। अब चलिए भैया किसके बारे में बात कर लेते हैं, काइट के बारे में, जो सबसे आखिरी सदस्य है। ये है हमारी quadrilateral साम्राज्य के पापा की परी, जो कि उड़ती भी है, बड़े प्यार से उड़ती है। चलिए इनके बारे में समझते हैं क्या है ये। यार कोई ऑफेंड मत हो जाना, this is just for the fun, ऐसा नहीं है आप लोगों के लिए नहीं बोल रहा हूं। ये हमारे बेचारी पापा की परी बेसिकली उड़ती भी है, इनके लिए है बात। क्या है दोस्त कि अब देखो यार इस चीज को ना मैं थोड़ा और सुंदर सा बनाता हूँ, थोड़ा और सुंदर सा बनाता हूँ, क्योंकि इनको उड़ना भी है तो थोड़ा अच्छे से बनाता हूँ। ऐसा मैंने इस तरीके से कुछ बनाया दोस्त। अब मैं क्या कर रहा हूं, अगर इसके डायगोनल को मिलाऊं दोस्त, देखना इसके डायगोनल को मिलाऊं तो इसके डायगोनल कुछ ऐसे होंगे, इसके डायगोनल्स कुछ ऐसे होंगे। अब सुनना, काइट में खास बात यह होती है कि कोई भी साइड आपस में pair of opposite side parallel होता ही नहीं है, कोई भी पेयर ऑफ साइड्स पैरेलल नहीं होता दोस्त। सर ठीक है, लेकिन खास बात जो इसको बनाती है काइट, that is कि इसके एडजेसेंट साइड जो होते हैं वो बिल्कुल सेम टू सेम लेंथ के। अगर मैं ऐसे नाम लिख दूं इसका ए, ये नाम लिख दूं मैं बी, ये नाम लिख दूं सी और ये नाम लिख दूं डी, तो सर यहां पे A C A B equal to A D हो जाएगा। क्या A B equal to A D हो जाएगा? यहां पे क्या हो जाएगा दोस्त, A B equal to A D हो जाएगा, यानी एडजेसेंट साइड जो होते हैं वो कैसे होते हैं, इक्वल। सर आपने बोला एडजेसेंट साइड इक्वल होते हैं, तो सर ये वाला भी तो इसके एडजेसेंट है, ये इक्वल क्यों नहीं है? पूरी डेफिनेशन पड़ेगा। A quadrilateral is a kite if it has two pair of equal adjacent side. दो पेयर ऐसे होंगे इक्वल एडजेसेंट साइड के, लेकिन लेकिन अनइक्वल कौन सा होगा, अनइक्वल कौन सा होगा, अपोजिट वाला। अगर ये इसके अपोजिट है तो इसके एडजेसेंट ये, अगर ये अपोजिट है तो इसका एडजेसेंट ये। बात समझ में आई दोस्त, बात समझ में आई, बात समझ में आई? चलिए भैया, तो इसके एडजेसेंट साइड्स कैसे होते हैं, बिल्कुल इक्वल लेंथ के। अब यहां पे एक बहुत खास बात निकल कर आएगी, देखना अगर इसके प्रॉपर्टीज की मैं बात करूं, अगर मैं इसके प्रॉपर्टीज की बात करूं तो प्रॉपर्टी सीधा साधा बोलता है कि लॉन्गर डायगोनल के रास्ते में जो आएगा, लॉन्गर डायगोनल के रास्ते में जो आएगा, डायगोनल के रास्ते में जो आएगा सब बाइसेक्ट हो जाएगा, आधा आधा पर से कट जाएगा भैया, बाइसेक्ट हो जाएगा, कुछ भी आए बाइसेक्ट हो जाएगा। इसके रास्ते में अगर कुछ भी आएगा दोस्त वो आधा आधा कट जाएगा। इसके रास्ते में सोचो क्या क्या आ रहा है सर, एक तो ये डायगोनल छोटा वाला बीडी आ रहा है, तो बीडी क्या होगा, आधा आधा कट जाएगा दोस्त। बीडी क्या होगा, हाफ ऑफ डिवाइड हो जाएगा, तो यानी ये आधा पोर्शन ऊपर का OD must be equal to ये नीचे वाला पोर्शन ओबी।
this much. क्या हो जाएगा दोस्त? OD equal to OB हो जाएगा। चलिए भैया इस बात को मैं लिख लेता हूं कि OD will be equal to OB। हाँ सर, एक बात आपने ये लिख दी। और क्या क्या हो सकता, और क्या क्या हो सकता? अगर मैं मार्किंग करूं यहां पे दोस्त, अगर मैं मार्किंग करूं इस बात की, तो ऐसा होगा कि ये जो पूरा पूरा एंगल सी है, ये ऊपर वाला जितना पोर्शन सेम पोर्शन ये नीचे वाला, याद रखिएगा बात, जितना पोर्शन ये ऊपर वाला उतना ही पोर्शन ये नीचे वाला। सर इसके रास्ते में जो आया बिल्कुल आधा हो गया। इस स्मॉलर डायगोनल के रास्ते में अगर कुछ भी आएगा तो सर वो छोड़ देता, वो माफ कर देता है। इस स्मॉलर डायगोनल के रास्ते में जो आएगा, डायगोनल के रास्ते में जो कुछ भी आएगा, कुछ भी आएगा वो एज it is रहेगा, वो एज it is रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो एज it is रहेगा बेटा, कुछ भी बाइसेक्शन इंटरसेक्शन कुछ भी नहीं होगा। इस रास्ते में देखो भैया क्या आया, ये वाला एंगल, तो जैसा है वैसा ही रहेगा। इसका सेंस क्या निकलता है, इसका सेंस ये निकलता है दोस्त कि ये जितना एंगल है उतना ही एंगल ये वाला होगा, ये बात याद रखिएगा। सर बहुत सारी प्रॉपर्टीज, बहुत कंफ्यूजन हो रहा है सर, इतनी सारे प्रॉपर्टीज आप सिखा रहे हो, ये कैसे हम स्टोर करें? दोस्त ये जो सब कुछ सिखा रहा हूं ना, ये ऑलरेडी क्लास एट्थ में आप पढ़कर आए हो, बस रिवीजन चल रही है और रिवीजन के साथ साथ इसलिए करा रहा हूं क्योंकि ये सारी सारी कहानी जब आप पैरेललोग्राम पढ़ोगे और बहुत सारे टाइप के quadrilateral में जब इन सारे कॉन्सेप्ट्स को डाला जाएगा तब आपको ये प्रॉपर्टीज कहीं कहीं पे यूज में लेनी पड़ सकती है। तो थोड़ा सा यार देखना पड़ेगा आपको, थोड़ा सा समझना पड़ेगा। दिस इज ऑल अबाउट जितने भी टाइप के quadrilateral थे हमने कवर कर लिया। अब चलते हैं दोस्त अपने मेन की कॉन्सेप्ट की तरफ, दैट इज आवर पैरेललोग्राम और उसकी बहुत सारी बहुत सारी प्रॉपर्टीज। जब पैरेललोग्राम के बारे में पहली बार बात किया गया था तो उसका डिफिनीशन पार्ट सिर्फ इतना सा बोलता है दोस्त। क्या बोलता है डिफिनीशन? कि सर अगर कोई quadrilateral ऐसा हो जिसमें pair of opposite sides parallel हो जाए, भैया ये वाली साइड, ये वाली साइड जिसको आप दिखा रहे हो और ये वाली साइड दिखा रहे हो, ये कैसा है दोस्त, एक दूसरे के अपोजिट है, तो ये अगर गलती से पैरेलल हो गई, ये पैरेलल हो गई एक दूसरे के, और सेम इसी तरीके से, सेम इसी तरीके से एक और हमारे पास पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स है, ये वाली, ये वाली दोस्त, अगर इस वाले के इस वाले के पैरेलल निकला इस वाले के पैरेलल निकला तो ये गारंटीड, ये गारंटीड जो एक स्ट्रक्चर बनेगा क्लोज सा, ये बनेगा सिर्फ और सिर्फ पैरेललोग्राम। डेफिनेशन क्या बोलता है कि सर अगर हमारे पास बोल रहा है कि if both the pair of opposite sides are parallel then it is called a parallelogram. इसके अलावा कुछ भी बात नहीं बताई गई थी। जो आप लोग अंडरस्टूड कर लेते हो उसकी प्रॉपर्टीज कि सर आमने सामने वाला सेम होगा, डायगोनल बाइसेक्ट करेंगे, आमने सामने का एंगल सेम होगा, एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री होंगे, ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज आज हम खुद प्रूफ करने वाले हैं। ये प्रॉपर्टीज है न कि डेफिनेशन। ये बात अपने दिमाग में अच्छे से बैठा लीजिए कि हमारे पास जो सबसे पहले स्टार्टिंग में कुछ बात की गई वो सिर्फ इतना बोला गया कि पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स जो होते हैं वो पैरेलल हो तो ये एक पैरेललोग्राम कहलाएगा। ये डेफिनेशन दे दिया गया था। बाकी उस टाइम तक किसी ने कुछ नहीं बोला कि भैया आमने सामने के साइड्स बराबर, भैया डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं, 90 पे बाइसेक्ट कर रहे हैं, साथ में क्या दोस्त इसके अलावा अपोजिट एंगल सेम है, कुछ भी नहीं बोला गया था। ये सिर्फ और सिर्फ प्रूफ करने वाली बात थी और यही आपके class 9 में पढ़ना दोस्त। तो क्यों ना एक एक करके इसकी जितनी भी प्रॉपर्टी अभी जो हमने पढ़ा रटा जिसको, उसको प्रूफ करके भी समझे। चलिए तो अब एक काम करते हैं यार, इस पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज को प्रूफ करने कौन करेगा दोस्त, तो आपके अभिनय भैया हैं आपके साथ। एक एक छोटी छोटी प्रॉपर्टीज को पकड़ेंगे, प्रूफ करके दिखाएंगे। चलिए सबसे पहले प्रॉपर्टीज की बात करें जो आपके इस चैप्टर का Theorem - 1 है। Theorem - 1 क्या बोलता है कि एक डायगोनल पैरेललोग्राम का उससे दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में बाइसेक्ट करता है। अब देखो यार, ये जो चैप्टर आपका quadrilateral है ये ट्रायंगल के बाद पढ़ाया जा रहा है। अगर आपको अच्छे से याद हो तो ट्रायंगल चैप्टर हमने लास्ट कवर किया, then हम बात कर रहे हैं किसकी बेटा, quadrilateral की। यानी जब भी कॉन्ग्रुएंसी का कुछ खेल आएगा तो वो नॉलेज हमारे पास ऑलरेडी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोल तो ये रखा है कि सर एक quadrilateral हमारे पास, सॉरी एक हमारे पास क्या है, पैरेललोग्राम है, तो अगर इसका कोई भी डायगोनल खींच दो तो इसको दो कॉन्ग्रुएंट किसमें, ट्रायंगुलर शेप में डिवाइड कर देगा। मैं अगर इस बात को सेपरेटली ड्रॉ करने के लिए थोड़ा सा ट्राई करूं तो देखता हूं कैसा दिखता होगा, कैसा दिखता होगा। अगर इस बात को मैं थोड़ा ड्रॉ करने की सोचूं तो दिखेगा कैसा, कुछ ऐसा दिखेगा। अब देखना इस वाले में क्या-क्या बातें हम अंडरस्टूड कर पाएंगे। सर हमारी ये जो साइड सीडी है, ये जो साइड सीडी है ये इस वाले के पैरेलल होगी, ये इसके डेफिनेशन से बोल पाते हैं, इतना सा बात तो डेफिनेशन से बोल पाएंगे। अब इस बात से देखना क्या-क्या हम सेंस निकालते हैं, क्या-क्या बेसिक बातें हम निकाल सकते हैं। अगर मैं इसको अगर मैं इसको एज अ ट्रांसवर्सल लूं इन दोनों पैरेलल लाइंस के लिए, इन दोनों पैरेलल लाइंस के लिए अगर मैं एज अ ट्रांसवर्सल हूं, इस वाली लाइन और इस वाली लाइन के लिए अगर ये पैरेलल है और एज अ ट्रांसवर्सल काम कर रहा है तो क्या हो जाएगा दोस्त? सर इस घड़ी में ये जो बड़ा प्यारा सा एंगल आपने ये ड्रॉ किया हुआ है ऊपर का, ये हो जाएगा एग्जैक्टली एंगल वन के बराबर। क्यों? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की वजह से। देखिएगा ये आपस में कैसा हो जाएगा इक्वल, क्यों? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की वजह से भैया। तो इस बात को मैं क्या करता हूं, यहां इस फिगर में मार्क कर देता हूं। चलिए ये एंगल होगा, ये एंगल जो होगा हमारे पास, ये एंगल जो होगा वो बराबर हो जाएगा इस वाले एंगल के। हाँ भैया, साथ में देखना दोस्त और क्या क्या एंगल हो सकता है सर। इसके अलावा अगर देखा जाए, इसके अलावा अगर देखा जाए तो कुछ और एंगल्स ले लूं, कुछ और एंगल्स ले लूं। So this would be like this one. चलिए एक और पेयर ऑफ एंगल्स ले लूं। सर आपने बोला, आपने बोला कि पैरेललोग्राम का डेफिनेशन तो यही बोलता है कि पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स कैसे हो जाए सर, वो हो जाए पैरेलल। तो ये वाली साइड हो जाएगी इसके पैरेलल, इसके पैरेलल हो जाएगी दोस्त, इसके पैरेलल हो जाएगी। हाँ सर, तो इसकी वजह से, इसकी वजह से ये जो एंगल है दोस्त, ये जो एंगल है इस ट्रांसवर्सल के रिगार्डिंग अल्टरनेट में ये वाले एंगल के बराबर होगा। क्यों सर? ये अगर पैरेलल है तो ये अल्टरनेट इंटीरियर की वजह से क्या हो जाते हैं सर, सेम टू सेम। चलिए भैया इस बात को भी यहाँ पे मार्किंग में ले लेते हैं क्या, कि ये वाला एंगल भैया आपने क्या किया, ये वाला एंगल क्या किया, इस वाले एंगल के बिल्कुल बराबर आपने कर दिया। इतना सामने इंफॉर्मेशन क्या किया, निकाल लिया यहाँ पे। अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, जो वर्टेक्स इसको मार्क कर लेता हूं। ये वर्टेक्स ए है, ये ए है भैया, यहाँ पे बी है, यहाँ पे क्या है दोस्त, सी है, ये सी है और ये डी है। इन दोनों में अगर आप अच्छे से सोचो, थोड़ा दिमाग लगा पाओ तो क्या-क्या बातें और निकल कर आ रही है सर। एक तो ये जो हमारे पास सी ए है ना, ये दोनों में कॉमन है, ये दोनों में कॉमन है। कौन सी कॉन्ग्रुएंस क्राइटेरिया हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर दे बेटा, कौन सा यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दें? अगर आपको अच्छे से दिख रहा हो तो हमें लग रहा है कि sir angle included side angle criteria, कौन सा बेटा, angle included side angle criteria लगा देंगे तो काम बन जाएगा। अगर ये क्राइटेरिया लगाएंगे तो काम बन जाएगा। और इस क्राइटेरिया की वजह से क्या बोल पाएंगे कि ऊपर का ट्रायंगुलर सेक्शन देखना बेटा कौन सा, अगर मैं लेता हूं एडीसी, ट्रायंगल एडीसी लेता हूं तो देखना कॉन्ग्रुएंसी लिखते टाइम वर्टेक्स का ऑर्डर उसी हिसाब से लूंगा। ए का कंपैरिजन ए के साथ हाँ, डी का कंपैरिजन बी के साथ हाँ, और सी का कंपैरिजन सी के साथ, ऐसा। तो हम ऑर्डर कुछ लेंगे बेटा? नहीं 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 सर आपने गलत ले लिया, गलत लिया। कैसे गलत लिया बताता हूं। इस एंगल ए येलो वाला तो वहां पे सी आना चाहिए था, बी वाला डी के साथ, तो भैया डी के साथ बी वाला, और साथ में ए वाले का व्हाइट वाले का इसके साथ, तो ऐसा। तो ये हो गया कॉन्ग्रुएंट। यही तो प्रूफ करना था, यही क्या करना था दोस्त, एग्जैक्टली हमें प्रूफ करना था। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि सर डायगोनल क्या करता है, इसको दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करता है। और यही सेम टू सेम हमारे theorem 2 में बोलता है क्या कि in parallelogram opposite sides are equal. अभी हमने पढ़ा कि ऊपर का ये जो ट्रायंगुलर शेप है, ऊपर का जो ये ट्रायंगुलर शेप है नीचे वाले के कॉन्ग्रुएंट है, नीचे वाले के क्या है दोस्त, कॉन्ग्रुएंट है। अभी यही सेम चीज हम पढ़ते हुए यहाँ पे ऊपर आए हैं। पहला यही हमने पढ़ा क्या कि सर ऊपर का सिंस, सिंस ट्रायंगल कौन सा बेटा, एडीसी। अगर हमने एडीसी लिया था तो यहां पे हमने लिया था कॉन्ग्रुएंसी का साइन, और ये हो गया था C B, C B A, C B A ऐसा। ये आपस में क्या हो जाएगा दोस्त, कॉन्ग्रुएंट। यही बात देखिए लिखा हूं मैं, एडीसी सीबीए। हाँ, तो बाई सीपीसीटी क्या लिखेंगे, बाई सीपीसीटी लिख पाएंगे दोस्त क्या कि इस केस में हमारे पास एबी का कंपैरिजन देखो भैया, एबी का कंपैरिजन ये लास्ट के दो तो भैया सीडी के साथ होगा, तो एबी भी इक्वल टू सीडी। हाँ सर, और साथ में देखना बेटा एडी का कंपैरिजन मतलब स्टार्टिंग के टू, तो यहाँ पे स्टार्टिंग का टू एडी, तो ये हो जाएगा सीबी या बीसी के बराबर। ये बात हमारे पास कंक्लूजन में निकल कर आ गई, और यही चीज हमें क्या करना था, प्रूव करना था कि in a parallelogram opposite sides are equal. बिल्कुल सही बात है सर, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे क्या ये बात समझ में आई दोस्त, क्या ये बात समझ में आई? हाँ, आगे चलते हैं। इसका कन्वर्स बोलना चाह रहा है, इसका कन्वर्स क्या बोलना चाह रहा है कि अगर, अगर each pair of opposite sides of a quadrilateral are equal then it is a parallelogram. देखते हैं कि यार ये कहना क्या चाह रहा था, थोड़ा इसको डिटेल में समझते हैं। बोल रहा है कि अगर ये वाली साइड, ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर हो और लगी हाथ, लगी हाथ ये वाली साइड इस वाली साइड के अगर बराबर हो, तो बोल रहा है कि ऐसा सिर्फ और सिर्फ पैरेललोग्राम में होगा। हम नहीं मानते गुरुजी, हम इसको प्रूफ करेंगे, हम इसको प्रूफ करेंगे सर, हम ऐसा मानते ही नहीं है, ऐसे सर हवा में तो मानेंगे नहीं, अगर ये theorem है तो हम इसको प्रूफ करेंगे। सुनना कैसे प्रूफ करेंगे दोस्त, फटाफट से इस बात को लिखता हूं। ये पॉइंट ए है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये सी है और ये डी है। देखो क्या क्या बातें हमारे पास दी गई हैं, उसको मार्क करता हूं फटाफट से। सर दिया गया ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर, हाँ भैया चलिए मार्क कर लिया। और क्या दिया दोस्त, सर इसके अलावा दिया है ये वाली साइड इस वाले साइड के बराबर, मार्क कर लिया। और एक हमें बाय डिफॉल्ट दिख रहा है, वो क्या दिख रहा है दोस्त, सर ये बीच वाला जो साइड है वो दोनों में कॉमन है, तो इसको भी हम क्या करते हैं, इस वाले के बराबर मार्क कर लेते हैं। कॉन्ग्रुएंसी तो मुझे लगता है कि आपको फटाफट से दिखने लगी होगी क्या कि सर यहां पे लगेगा साइड साइड साइड, यानी स्वागत से स्वागत वाला क्राइटेरिया।
साइड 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 क्राइटेरिया से क्या हो जाएगा दोस्त? Sir side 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 criteria से हो जाएगा ऊपर वाला ट्रायंगुलर शेप यानी ट्रायंगल एडीसी। एडीसी लिया हूं, देखना दोस्त क्या हो जाए, क्या हो जा रहा है सर? ए का कंपैरिजन सी के साथ हो रहा था, ए का कंपैरिजन सी के साथ हो रहा था, और साथ में डी का कंपैरिजन बी के साथ और सी का कंपैरिजन ए के साथ, इसके साथ हो जाएगा ऐसा कुछ। तो बाई सीपीसीटी क्या लिखेंगे दोस्त? बाई सीपीसीटी अगर हम देखें सर तो हम बड़े प्यार से लिख पाएंगे। सुनना क्या क्या लिख पाएंगे दोस्त, क्या क्या लिख पाएंगे, इस बात को थोड़ा सा यहां पे मार्क करता हूं सर। इस केस में हम लिख पाएंगे कि ये वाला एंगल, ये वाला एंगल यानी डीसीए, देखना डीसीए कौन सा हो रहा है, डीसीए मतलब यहां से दूसरा तीसरा फिर पहला, तो भैया हो जाएगा बीएसी। देखना बीएसी यानी इस वाले एंगल के बारे में बोल रहा है सर, ऑर्डर उसी हिसाब से ले रहा हूं। क्या हो रहा है सर बाई सीपीसीटी कि डीसीए जो हो रहा है ये इक्वल आ जा रहा है सर किसके बराबर, बीएसी के, बीएसी के। और ये दिखा क्या रहा है सर, ये दिखा रहा है कि डीसी पैरेलल टू एबी या एबी पैरेलल टू डीसी। चलिए इतनी सी बात तो हमारे पास यहां से निकली। एक और रिजल्ट सीपीटी से निकालेंगे बेटा, एक और रिजल्ट सीपीसीटी से निकालेंगे। कौन सा रिजल्ट दिखाता हूं सर। ये वाला जो एंगल होगा, ये जो एंगल होगा जो रेड कलर से आपने दिखाया है, वो इस एंगल के बराबर होगा, इस एंगल के बराबर होगा। इसको भी मैं नोट कर लेता हूं, इसको भी नोट कर लेता हूं। क्या है दोस्त, डीएसी एंगल, डीएसी जो है भैया ये इक्वल हो जाएगा किसके बेटा, बीसीए के, बीसीए के। और इस वाली चीज से क्या निकलेगा, इस वाली चीज से क्या निकलेगा कि सर जो एडी है वो बीसी के पैरेलल होगा, एडी पैरेलल टू बीसी। अब आप सोचो कि आपके पास ऐसे दो रिजल्ट, रिजल्ट वन और रिजल्ट टू, इन दोनों रिजल्ट से क्या बोलोगे, from first and second, from first and second ABCD is a parallelogram. भैया ऐसा सिर्फ पैरेललोग्राम के डेफिनेशन ही बोलता है क्या, पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स कैसे अगर पैरेलल हो तो ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल है किसमें दोस्त, पैरेललोग्राम में। I hope ये वाली प्रॉपर्टी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अब थोड़ी कहानी को और आगे बढ़ाते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बेटा फोर्थ वाले थ्योरम की। बोला कि अगर हमारे पास एक पैरेललोग्राम दे दिया गया है तो प्रूफ करना है कि अपोजिट जो एंगल्स हैं, अपोजिट जो एंगल्स हैं ये आपस में इक्वल होंगी। अभी तक हमने टोटल थ्री थ्योरम्स पढ़ लिए भैया, और इन तीनों की हेल्प से इस कहानी को थोड़ा और स्वैग वाले लेवल से आगे बढ़ाते हैं। क्या बोला भैया कि ये जो कुछ भी दिया हुआ है ये हमारे पास है एक पैरेललोग्राम। सर अगर पैरेललोग्राम है तो पैरेललोग्राम की बेसिक डेफिनेशंस की बात करें तो सर ये वाली जो साइड होगी यानी अपोजिट साइड्स पैरेलल होती हैं, तो ये वाली साइड इस वाली साइड के हो गया भैया बिल्कुल पैरेलल। अब पैरेलल होने की वजह से क्या-क्या बातें हमारे सामने आएंगी दोस्त? सर एक तो हमारे सामने ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि अगर इस एंगल को, इस एंगल को मान लो हमने एक्स ले लिया तो सर यही सेम टू सेम एंगल यहां पे होगा, यही सेम टू सेम एंगल होगा यहां पे, इसको भी मैं एक्स ले लेता हूं। इसके अलावा और क्या क्या बातें हैं सर? आपने बोला कि ये एक पैरेललोग्राम है तो अपोजिट साइड्स कैसी होंगी? डेफिनेशन के हिसाब से हो जाएंगी पैरेलल, डेफिनेशन के हिसाब से हो जाएंगे बिल्कुल पैरेलल। अगर ये पैरेलल हुई, अगर ये पैरेलल हुई तो इस केस में क्या बोल सकते हैं दोस्त? सर इस केस में हम बोल सकते हैं कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है, अगर इसको मैं y ले लूं तो ये इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। रीजन is that कि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बनेंगे। अब आप महसूस कर पाओ भैया x plus Y इस x plus Y के बराबर क्या बोल पाएंगे सर? अब हम बोल पाएंगे बड़े प्यार से कि ये अपोजिट एंगल्स जो होते हैं ये बिल्कुल सेम टू सेम यानी इक्वल होते हैं। चलिए भैया अगर मैं वर्ड्स में लिखना रहे तो क्या लिख पाएंगे सर? वर्ड्स में लिखना है तो लिखेंगे A B parallel to C D, since, since A B C D is a parallelogram. भैया ए बी सी डी हमारे पास क्या है दोस्त? एक पैरेललोग्राम है, इज अ पैरेललोग्राम। अगर ये एक पैरेललोग्राम है तो सर इस केस में ए बी जो लाइन होगी वो सी डी के पैरेलल होगी, ए बी जो लाइन होगी वो हो जाएगी पैरेलल टू सी डी। और इसकी वजह से हम क्या लिख पाएंगे, देयरफॉर क्या लिख पाएंगे दोस्त? सर इस केस में लिख पाएंगे कि अगर ये पैरेलल है तो यहां पे हमारा जो लाइन सी ए है this would be works as a transversal. Therefore using C A as a transversal या AC as a transversal, as a transversal line, अगर हम इसको ट्रांसवर्सल लाइन के तरीके से ट्रीट करें तो यहां पे हमारे पास एक बड़ा खूबसूरत सा एंगल मिल रहा है, that is angle, कौन सा एंगल बेटा? DCA, that is angle DCA equal to, equal to DCA को हमने इसके बराबर लिया तो सर हमें मिलेगा BAC equal to angle BAC। और यहां पे मान लो लेट सपोज कि एक्स के बराबर होता, लेट से, लेट से कि एक्स के बराबर होता। चलिए भैया ये कहानी हमारे पास आ चुकी है। अब क्या कर सकते हैं, अब क्या कर सकते हैं सर? इसके अलावा अगर एडी पैरेलल टू बीसी है तो उस केस में भी कुछ बातें लिख पाएंगे। क्या लिख पाएंगे दोस्त? कि सर हमारे पास अगर एडी पैरेलल टू बीसी है तो ये सिर्फ और सिर्फ पैरेललोग्राम में क्या बता पाएगा, देयरफॉर, देयरफॉर किसको अगर ट्रांसवर्सल यूज कर ले दोस्त? सर अब ट्रांसवर्सल यूज कर लेते हैं वही अगेन एसी को, using AC as a transversal, AC as a transversal. अगर सर हम इसको ट्रांसवर्सल के तरीके से यूज करें तो क्या हो जाएगा दोस्त? सर इस केस में हम बोल पाएंगे कि angle BCA, angle BCA, angle BCA must be equal to angle DAC, must be equal to angle DAC। चलिए भैया ये मान लेते हैं कि लेट सपोज ये वाई के बराबर होता, लेट से ये वाई के बराबर होता, अगर ऐसा होता तो इस कहानी को भी मैं यहां पे मार्क कर लेता हूं। अब सुनना, अब सुनना, ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू।
इन दो इक्वेशंस को भैया फटाफट से कर लीजिए ऐड, यानी डीसीए कौन सा भैया, डीसीए और साथ में बेटा बीएसी या बीसीए है, बीसीए, परफेक्ट परफेक्ट। इन दोनों को ऐड करते हैं, डीसीए और बीसीए को ऐड करेंगे तो क्या ये पूरा पूरा एंगल सी देगा? हाँ सर। तो adding first and second, adding equation one and two, भैया वन एंड टू को अगर हम ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा सर? यहां पे पूरा पूरा मिल जाएगा angle C equal to angle A. Similarly क्या प्रूफ कर सकते हैं दोस्त? सिमिलरली अगर यही प्रोसेस करें भैया क्या प्रूफ कर सकते हैं? आपको भी एग्जैक्टली अपने एग्जाम में ऐसे लिखना है, similarly angle B equal to angle D, और यहां पे लास्ट वाली लाइन क्या, हेंस प्रूफ, हेंस प्रूफ। ये आगे ऐसा नहीं कि आपको बकायदा करना है बेटा, नहीं, बस एक वर्ड लिखिए सिमिलरली, यही पूरा पूरा का पूरा प्रोसेस चलेगा बीओडी के लिए। और यहां पे अपोजिट एंगल्स कैसे हो गए सर? बिल्कुल इक्वल हो गए। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं बेटा, अब बात करते हैं कि जो हमने थ्योरम फोर पढ़ा इसके कन्वर्स में क्या बातें दी गई हैं। कन्वर्स बोल रहा है कि अगर एक quadrilateral में आमने सामने के एंगल्स भैया हो गए हैं सेम टू सेम, तो प्रूफ करिए कि ये सिर्फ और सिर्फ आपके पैरेललोग्राम के अंदर ही होगा। क्या बोला है दोस्त कि अगर एक quadrilateral में आमने सामने के एंगल्स हो गए भैया सेम टू सेम, तो प्रूफ करिए कि ये सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होगा। चलिए भैया इस बात को थोड़ा लिखते हैं, क्या इंफॉर्मेशन दी गई है हमारे पास। जो इंफॉर्मेशन उसके हिसाब से एंगल वन और थ्री हो गए बिल्कुल सेम टू सेम, हाँ भैया, और इसके साथ साथ एंगल फोर और टू हो गए बिल्कुल सेम टू सेम, यानी angle two equal to angle four. इसके अलावा और क्या इंफॉर्मेशन को यूटिलाइज किया जा सकता है सर? एक quadrilateral के बारे में हमें ज्यादा से ज्यादा जो बात पता है वो ये है कि quadrilateral में एंगल सम प्रॉपर्टी होती है पूरी की पूरी 360 डिग्री। तो यहां पे लिख लेते हैं यूजिंग एंगल सम प्रॉपर्टी। अगर इस प्रॉपर्टी को यूज करें, एंगल सम प्रॉपर्टी को अगर हम यूज करें सर, तो इस बात से हम क्या लिख पाएंगे सर? इस बात से हम सिर्फ और सिर्फ ये चीज लिख पाएंगे कि इन सभी का जो सम होगा वो हमारे पास आ जाएगा पूरे के पूरे 360 डिग्री। चलिए अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं दोस्त, यहां पे कुछ कुछ इंफॉर्मेशन को यूटिलाइज करने की कोशिश करते हैं। अगर हम मान लो कि इस पूरी की पूरी कहानी में हम ये प्रूफ कर दें कि एंगल वन और टू का सम सप्लीमेंट्री हो जाए, तो ये तो सर बहुत ऑब्वियस सी बात है कि एक पैरेलल लाइंस के पेयर में अगर ये ए बी ट्रांसवर्सल काम करे और सम ऑफ कोइंटीरियर वन, तो भैया ये आपस में पैरेलल होंगी ही होंगी, बाय डिफॉल्ट बोल सकते हैं। यानी सर पूरा खेल जो है वन और टू को लेके या फोर और थ्री को लेके है। अब इसमें थोड़ा स्मार्टली चलते हैं बच्चों, वन को रहने देते हैं, टू को रहने देते हैं। एंगल थ्री की बात करें so this would be equal to angle one, angle four की बात करें so this would be equal to angle two. चलिए भैया इस बात को थोड़ा अच्छे से समझते हैं। अब यहां पे हम देख पा रहे हैं कि twice of angle one plus angle two पूरे के पूरे आ रहा है 360 डिग्री। यानी सर अगर थोड़े सही तरीके से बोले so angle one plus angle two का जो मेजरमेंट आएगा ये आ जाएगा 180 डिग्री। अब यार देखो ये कहना क्या चाहता है, ये कहना क्या चाहता है, अगर मैं इस पूरे सिनेरियो को थोड़ा सा यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊं तो हमारे पास कुछ ऐसा केस है बेटा, हमारे पास कुछ ऐसा केस है जहां पे ऐसी दो लाइंस जा रही हैं, दो लाइंस कुछ ऐसी जा रही हैं, जहां पे दो लाइंस ऐसी कुछ जा रही है दोस्त, जहां पे दो लाइंस ऐसी कुछ जा रही हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा और विजुअली दिखाने की कोशिश करूं तो मान लो कि ये लाइंस कुछ ऐसी होती, ये लाइंस कुछ ऐसी होती, और यहां पे, यहां पे ये वाली जो लाइन है ये काम करता है एज अ ट्रांसवर्सल, ये काम करता है एज अ ट्रांसवर्सल, ये एज अ ट्रांसवर्सल काम करता। बच्चों आपको पता है कि यूक्लिड के पांचवें पोस्टुलेट के हिसाब से, पांचवें पोस्टुलेट के हिसाब से अगर सम ऑफ को इंटीरियर का सम, भैया सम ऑफ को इंटीरियर अगर इनको देखें और ये 180 आ जाए तो ये जो दोनों के दोनों लाइंस होंगी ये हमेशा कैसी होंगी, पैरेलल होंगी। अगर इधर सम 180 से छोटा तो सर लाइन आगे जाके इंटरसेक्ट करेंगी, अगर सम एग्जैक्टली 180 डिग्री तो सर ये सिर्फ पॉसिबल होगा पैरेलल के ही केस में। देखिए क्या लग रहा है दोस्त, इस पूरे के पूरे सिनेरियो को मैं जहां पे ड्रॉ किया हूं, जहां पे ये पॉइंट ए है, ये बी है और आगे मान लो ये सी होता, या सॉरी ये पॉइंट डी है और ये पॉइंट सी है, तो क्या लग रहा है दोस्त कि हमारी जो लाइन एडी और बीसी है ये कैसा हो जाएगा, AD will be parallel to BC, ऐसा हो जाएगा गुरुजी, ऐसा हो जाएगा। एक चीज तो आगे भैया क्या, एडी पैरेलल टू बीसी। अब मान लो इसी सेम सीन को 1 और 4 के अगर सेंस में ले चला जाए, किसमें दोस्त, कि सर अगर आप यही कहानी यूटिलाइज करो, angle 1 plus angle 2 plus angle 3 plus angle 4 equal to 360 degree, जहां पे आप इसको 1 और 4 के फॉर्मेट में कन्वर्ट करो, 1 और 4 के फॉर्मेट में कन्वर्ट करो, तो चलिए भैया 1 को रखते हैं, 4 को भी रखते हैं, बाकी को कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं 1 और 4 में। भैया 2 की वैल्यू 4 के बराबर है, ले लेता हूं, 3 की वैल्यू 1 के बराबर है, ले लेता हूं भैया, तो ये हो जाएगा पूरे के पूरे 360 डिग्री। हाँ सर, यानी twice of angle 1 plus angle 4 equal to 360 degree, या यूं कहें sir angle 1 plus angle 4 की वैल्यू जो आएगी वो आ जाएगी 180 डिग्री। अब ये क्या कहना चाहता है भैया, ये स्टेटमेंट क्या कहना चाहता है सर, हमारे पास कहानी कुछ ऐसी है, हमारे पास कहानी कुछ ऐसी है कि हमारे पास ऐसी दो लाइंस है, हमारे पास ऐसी दो लाइंस है और साथ में, साथ में एक ट्रांसवर्सल जो है, एक ट्रांसवर्सल जो है इन दोनों लाइंस को कट कर रहा है, एक ट्रांसवर्सल दोनों लाइंस को कट कर रहा है। तो इनका सम ऑफ को इंटीरियर जो है, इनका सम ऑफ को इंटीरियर जो है, इनका सम ऑफ को इंटीरियर जो है वो 180 आ रहा है, तो गारंटीड ये लाइन कैसी होंगी, पैरेलल हो जाएंगी। अगर सम ऑफ को इंटीरियर कितना आ रहा है दोस्त, सर सम ऑफ को इंटीरियर की हम बात करें और वो आ रहा है 180, एंगल 1 प्लस एंगल 4 आ रहा है बेटा 180, तो ये पॉसिबल सिर्फ होगा तब और तब जब ये वाली लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल। कौन सी वाली लाइन दोस्त, सर अगर हमारी लाइन सीडी जो है वो एबी के पैरेलल हो जाए, ये क्या दिखाएगा, AB must be parallel to CD. अच्छा Parallelogram का डेफिनेशन तो यही बोलता है कि अगर अपोजिट साइड का पेयर पैरेलल आया, अपोजिट साइड का पेयर पैरेलल आया तो ये सिर्फ और सिर्फ पैरेललोग्राम होगा। भैया एडी पैरेलल टू बीसी है, हाँ सर एडी जो है वो पैरेलल टू बीसी है, और साथ में एबी पैरेलल टू सीडी भी आ गया, एबी पैरेलल टू सीडी आ गया। भैया इस बात को मैं क्या करता हूं, एक इसको देता हूं इक्वेशन 1 और इसको मैं देता हूं equation 2। From equation 1 and 2, equation 1 and 2 क्या बोल सकते हैं दोस्त कि ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल है अगर if and only if, if and only if, क्या बेटा कि जब हमारे पास एबीसीडी कैसा हो, ये एक पैरेललोग्राम हो, is a parallelogram. भैया ये पैरेललोग्राम होगा तभी ऐसा सीन पॉसिबल होगा कि अपोजिट पेयर्स कैसे आ गए। यहां पे देखिएगा, यहां पे ये वाले पेयर्स पैरेलल आ गए थे, ये वाले पेयर्स पैरेलल हमने प्रूफ किया, हाँ सर, और इस केस में ये वाले पेयर्स पैरेलल प्रूफ किया। जब pair of opposite sides parallel होते हैं तो यही तो है सर हमारे पैरेललोग्राम का डेफिनेशन। चलिए बहुत बढ़िया, अब रैपिड फायर राउंड के साथ कुछ सवालों के साथ धुआंधार खेलते हैं, फिर समझते हैं कि ये जितने भी हमने थ्योरम्स पढ़े उसको कैसे कंसीडरेशन मिले। लिखा भैया कि एबीसीडी हमारे पास एक ट्रैपेजियम है, हमें एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है। बच्चों में पता है कि ट्रैपेजियम में ये वाली साइड जो होती है, ये वाली जो साइड होती है, इस वाले साइड के पैरेलल होती है, मतलब एक पेयर जो होता है वो निकल जाता है भैया कैसा, पैरेलल। और जब भी पैरेलल की कहानी आएगी हमें एक ही चीज अच्छे से दिमाग में बैठानी है, that is sum of adjacent must be equal to 180। क्या बोल सकते हैं बेटा, सम ऑफ एडजेसेंट होता है भैया कैसा, सप्लीमेंट्री। सम ऑफ एडजेसेंट कैसा हो जाएगा सर, ये हो जाएगा सप्लीमेंट्री, या यू बोले सर ये हो जाएगा 180 डिग्री के बराबर। अब फटाफट से इस कहानी को भैया थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। अगर इन दोनों का सम करें तो यहां से हमें एक्स की वैल्यू आ सकती है, यहां से हमें एक्स की वैल्यू आ सकती है। So we will write down as a x plus 20 from the first angle. In the same sense we can write down 2x plus 10 from the second angle, and sum of these two must be 180 degree. Let us cross, uh, let us simplify. 2x plus x, this would be 3x. 20 plus 10, that would be 30 degree, equal to 180. If we subtract 30 from LHS to RHS, uh, if we translate this would be 3x equal to 150 degree. या अगर हम सिर्फ x की बात करें तो 3 से डिवाइड करने पे this would be 50 degree, यानी सर x की वैल्यू तो बड़े प्यार से आ चुकी है। अब क्या करें दोस्त, अगर इन दोनों को ऐड करो, अभी तक जो कंसीडरेशन में लिया गया वो क्या लिया गया कि सर हमारे पास A B parallel है, since, since ABCD is a trapezium, ABCD is a trapezium, जहां पे, जहां पे where A B is parallel to C D, A B is parallel to C D. तो भैया ऐसी कुछ कहानी होगी। अब क्या कर सकते हैं दोस्त कि सर 92 प्लस वाई को भी ऐड करेंगे, 92 प्लस वाई को भी ऐड करेंगे तो ये भी दे देगा 180 डिग्री। यानी सर अगर 92 सब्ट्रैक्ट करेंगे 180 में से 92 सब्ट्रैक्ट करेंगे, so this would be equal to 88, this would be equal to 88 degree. I hope ये दोनों के दोनों बातें आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। चलिए भैया, तो x की वैल्यू आ गई 50, x की वैल्यू आ गई 50, y की वैल्यू 88। Let us simplify, और यहां पे फाइनल जो जवाब आ रहा है वो आ रहा है ऑप्शन बी। थोड़ा आगे बढ़ते बच्चों, लिखा हुआ है कि हमारे पास एक रोम्बस है ए बी सी डी, तो हमें मेजरमेंट निकालनी है किसकी, ट्रायंगल ओ ए बी की। बे ट्रायंगल ओ ए बी है या ये एंगल ओ ए बी है? एंगल ओ ए बी होना चाहिए था, ओ ए बी, यानी हमें वैल्यू निकालनी बेटा इसकी, हमें वैल्यू निकालनी है इस वाले एंगल की। अब सुनना दोस्त कि क्या इसमें कहानी एग्जैक्टली हो सकता था। सर अगर इस पूरे के पूरे प्रोसेस को अच्छे से हम देखें तो कुछ कुछ बातें तो अंडरस्टूड है कि अगर ये हमारे पास रोम्बस है तो इसके डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को 90 डिग्री पे। कहां पे दोस्त? 90 डिग्री पे। तो ये एंगल हमारे पास हो गया दोस्त बड़े प्यार से 90 डिग्री। और क्या-क्या बातें हो सकती हैं अगर इस question को अच्छे से समझे तो और क्या-क्या बातें हो सकती हैं सर? इसके अलावा हमें निकालना है एंगल ओ ए बी और हमारे पास दिया है एंगल ओ बी सी। अगर ओ बी सी दिया है तो और क्या-क्या इंफॉर्मेशन यहां से निकल सकता था? सुनना दोस्त, अगर ये वाला एंगल दिया है तो सर इधर वाला एंगल हमारे पास आएगा जो आएगा बड़े प्यार से that would be 90 degree. तो सर इस वाले की वैल्यू, ओ भाई साहब सर सवाल में कुछ लोचा है, सवाल में कुछ लोचा है। 90 प्लस 100 तो हो गया भैया 190, यानी सीधी सी बात है सर सवाल ही क्या है, गलत है। मैं इसको डिस्कार्ड करता हूं दोस्तों, मैं इसको डिस्कार्ड करता हूं। बेसिकली ये देखो यार सवाल कुछ ऐसा होगा कि ये जो 100 डिग्री है ना, ये जो 100 डिग्री है ये पूरी की पूरी यहां से यहां तक होगी, ये पूरा यहां से यहां तक होगा, तभी ऐसा पॉसिबल है, तभी ऐसा पॉसिबल है। भैया आप सोचो ना कि 90 प्लस 100 भैया वो ऑलरेडी एक्सीड कर गया 180 से, तो ये तो फिजिबल ही नहीं है, ये ऐसा फिजिबल है, इसलिए इस question को डिस्कार्ड करते हैं दोस्तों। आगे चलते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। एक पैरेललोग्राम का एक एंगल है भैया 50, तो बाकी के अदर्स तीनों एंगल बताने हैं। सर हमें बहुत आसानी से इसकी वैल्यू निकाल पाएंगे। अगर ये 50 है तो मैं अभी जस्ट पढ़ा कि आमने सामने के अपोजिट एंगल्स होते हैं सेम, तो सर ये आ गया बड़े प्यार से कितना 50 डिग्री। और साथ में बेटा क्या कि सर सम ऑफ एडजेसेंट हो जाता है सप्लीमेंट्री, तो अगर ये 50 है तो बचा खुचा कितना हो जाएगा दोस्त 130, अगर ये 30 है तो सामने वाला एंगल कितना दोस्त 130। That's it. देखिएगा बहुत जल्दी आसानी से निकल गया। तो हमारे पास जो एंगल्स आ रहे हैं बेटा वो आ रहा है 50, 130 एंड 130।
50, 130 एंड 130। ये हमारे पास आ जाएगा फाइनल जवाब, क्योंकि एक एंगल ऑलरेडी दे रखा है। थोड़ा आगे बढ़ते बच्चों, लिखा है कि इस फिगर में PQRS एक रेक्टेंगल है, हमें मेजरमेंट चाहिए भैया POQ की। किसकी चाहिए दोस्त? POQ की, यानी इसकी मेजरमेंट हमें चाहिए, इसका मेजरमेंट चाहिए। सर POQ तो बड़े आसानी से निकल जाएगा, POQ तो बड़े आसानी से निकल जाएगा। सुनना, क्या एक रेक्टेंगल में, क्या एक रेक्टेंगल में जो बेसिक बातें हमें पता है वो क्या क्या है दोस्त, कि सर रेक्टेंगल में हमें अगर हमने देखा तो इसके डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे थे। क्या कर रहे थे दोस्त? कि सर बाइसेक्ट कर रहे थे, यानी ये वाली जितनी लेंथ आ रही थी सेम टू सेम लेंथ ये वाली आ रही थी, सेम टू सेम लेंथ दोस्त ये वाली आ रही थी, सेम टू सेम लेंथ ये वाली आ रही थी, और सेम टू सेम लेंथ दोस्त ये वाली आ रही थी। हाँ सर, अगर ये चारों के चारों लेंथ बराबर है तो ये वाली लेंथ इसके बराबर, और आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगाएंगे ये 40, तो भैया ये वाला कितना आ जाएगा, 40 डिग्री आ जाएगा। 40 40 मिला के हो गया भैया कितना वो 80 डिग्री। तो एंगल सम प्रॉपर्टी से इसको कितना बोलेंगे बेटा, 100 डिग्री। देखिएगा जवाब आ चुका। अब हमारा ऑप्शन सी आ गया। अच्छा, इससे पहले अभी हम जब डिस्कशन स्टार्टिंग में रख रहे थे बच्चों, जहां पे हम कुछ बातें थोड़ा सा मिसअंडरस्टूड कर गए, वो क्या था कि सर एक पैरेललोग्राम में जो तीन डिफरेंट केसेस बनते थे लाइक रेक्टेंगल, स्क्वायर और रोम्बस, इसमें सिर्फ दो केसेस में, सिर्फ दो केसेस में डायगोनल 90 पे बाइसेक्ट करता है। रेक्टेंगल में डायगोनल 90 पे बाइसेक्ट नहीं करता है। ये बात अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिएगा। अगेन मैं इस बात को रिपीट करता हूं, शायद अभी इस थोड़ी देर पहले पढ़ते समय शायद इस बात को हम लोग थोड़ा मिसअंडरस्टूड कर गए, क्योंकि इससे इंफॉर्मेशन हमें बहुत क्लियर कट निकल गई क्या कि सर रेक्टेंगल के केस में जो दोनों डायगोनल होते हैं एक दूसरे को बाइसेक्ट तो करते हैं बट 90 डिग्री पे नहीं करते। सिर्फ स्क्वायर और रोम्बस के केस में आपके डायगोनल 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं। चलिए भैया थोड़ा आगे बढ़ते हैं। लिखा है कि इस फिगर में भैया PQRS क्या है? सर हमारे पास PQRS एक स्क्वायर है, तो मेजरमेंट निकाला भैया POQ की। किसकी निकाले बेटा? POQ की निकालनी है। हमें पता है दोस्त कि ये हमारा 90 डिग्री पे बाइसेक्ट करता है। किस पे? 90 डिग्री पे। साथ में ये वाली जो लेंथ होगी, ये वाली लेंथ होगी वो इस वाली लेंथ के बराबर होगी। तो भैया ये हो गया बिल्कुल सेम टू सेम। मान लो कि ये x होता तो ये भी हो जाता x के बराबर। लगा लेते हैं angle sum property, x plus x plus 90 equal to 180 degree. Sir you कहें 2x equal to 90 degree, या ये बड़े प्यार से बोल पाएंगे x की मेजरमेंट जो आएगा वो this would be 45 degree. क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? तो सर हमारे पास जो एंगल आएगा POQ वो तो 90 आएगा, वो तो आ जाएगा 90। POQ आ जाएगा बड़े प्यार से 90, क्योंकि डायगोनल्स किस पे बाइसेक्ट करते हैं दोस्त? सर वो करते हैं एक दूसरे को 90 डिग्री पे। रोम्बस की केस में, काइट के केस में एंड साथ में स्क्वायर के केस में, ये तीन ऐसे केसेस हैं जिसमें बेटा आपके डायगोनल 90 डिग्री पे एक दूसरे को क्या करते हैं सर? बाइसेक्ट तो करते हैं सिर्फ स्क्वायर और रोम्बस के केस में, लेकिन 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं काइट के केस में।
थोड़ा आगे बढ़ते हैं। लिखा भैया इस फिगर में एबीसीडी एक रेक्टेंगल है, find the value of x and y. बहुत सिंपल सवाल, बहुत ज्यादा सिंपल सवाल कि एबीसीडी हमारा एक रेक्टेंगल है दोस्त, तो हम इसको निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं सुनना सर, ये वाली जो लेंथ होगी वो इस वाली लेंथ के बराबर होगी। वर्बली मैं करना सिखाता हूं दोस्त, वर्बली करना सिखाता हूं। तो सोचो कि क्या ये वाला आपस में बराबर, हाँ, तो ये तो सर आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी की वजह से अगर आपने इस एंगल को कर दिया 35, तो भैया इसी तरीके से इस एंगल को भी बड़े प्यार से कर दीजिए 35 के बराबर। अब सोचिएगा दोस्त, 35 प्लस 35 सर 70, तो बचा खुचा एंगल ये कितना होगा दोस्त, ये कितना हो जाएगा सर 110 डिग्री। तो y की वैल्यू तो दिखने लगी दोस्त, y की वैल्यू तो दिखने लगी, और इन दोनों का सम होना चाहिए था कितना 90। तो आपको x की वैल्यू सेपरेटली पूछे तो वो भी दिखना चाहिए सर, वो भी दिखना चाहिए। क्या दोस्त y की वैल्यू भैया आ गई 110 डिग्री और x की वैल्यू आ गई 55 degree. As simple as we can understand. यहां पे देखना बेटा 35 में क्या ऐड कर दे कि ये 90 हो जाए, सर 55 ऐड कर दो, ये 90 बड़े प्यार से हो जाएगा। तो x हो जाएगा हमारे पास 55 डिग्री और y हो जाएगा 110 डिग्री। देखो यार ये सवाल बहुत ज्यादा सिंपल था, लेकिन क्या ये सवाल एग्जैक्टली सिर्फ पैरेललोग्राम से था? नहीं सर। और ये बेसिकली जितने भी बातें हम किए रेक्टेंगल को लेकर सर, इसके अलावा स्क्वायर को लेके या रोम्बस को लेके, ये सारे के सारे पैरेललोग्राम के स्पेशल केसेस हैं, इसलिए इन्हें हमें पढ़ना पड़ा। अब आपको बात समझ में आई कि सर स्टार्टिंग में हमने इतना सारा टाइम इन्वेस्ट क्यों किया था। चलिए कुछ और बेहतरीन से थोड़ा उम्दा से क्वेश्चंस करते हैं। तो इस तरीके से कभी-कभी आपके एग्जाम में पैटर्न आ जाता है जहां पे assertion based, assertion reason based सवालों को पूछता है। भैया इंस्ट्रक्शन आपके सामने लिखा हुआ है कि सर असर्शन भी ट्रू है, रीजन भी ट्रू है। रीजन अगर करेक्टली क्या कर रहा है, असर्शन को एक्सप्लेन कर रहा है ऑप्शन ए, रीजन अगर करेक्टली असर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है ऑप्शन बी, अगर असर्शन ट्रू है रीजन फॉल्स है option C, and in the same sense अगर असर्शन फॉल्स है रीजन ट्रू है then option D. चलिए भैया सवाल देखते हैं क्या है। In triangle ABC median AD is produced to X. भैया हमारे पास एक ट्रायंगल एबीसी, हमारे पास एक ट्रायंगल है ए बी सी। बोला कि मीडियन जो हमारा एडी है इसको आगे एक्स तक बढ़ाया गया। मीडियन एडी मतलब सर इसको बाइसेक्ट किया होगा, ये पॉइंट डी है और इसको आगे बढ़ाया गया कहां तक, एक्स तक बढ़ाया गया, एक्स तक बढ़ाया गया। आगे देखते हैं कहां तक, such that AD equal to dx. ओ भाई साहब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कितना बढ़ाया गया दोस्त? सर इतना बढ़ाया गया कि ये जो एडी की लेंथ है, एडी की जो लेंथ है दोस्त ये है इस वाली लेंथ के यानी डीएक्स के बराबर। इतना हमें क्या किया गया, इसको आगे एक्सटेंड किया गया। Then A B X C is a parallelogram. तो हमें प्रूफ करना है भैया ए बी एक्स सी मतलब अगर हम इन दोनों को मिला दे, यहां से इसको मिला दे दोस्त, यहां से इसको मिला दे, यहां से इसको मिला दे, तो बोला कि प्रूव करिए कि ए बी एक्स सी कैसा होगा, ये एक पैरेललोग्राम होगा। ये हमें यूजुअली क्या करना है दोस्त, इस पूरे कॉन्सेप्ट को लगा के प्रूव करना है। थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं कि अगर सर हमें ऐसा कुछ करना है तो यहां पे थोड़ी कहानी को पलटता हूं। मैं सिर्फ उठाता हूं दोस्त इतना वाला फिगर, मैं सिर्फ इतना सा फिगर उठाता हूं दोस्त, इतना सा फिगर उठाता हूं, क्योंकि जो इंफॉर्मेशन हमारे पास है वो कुछ ऐसा है। ये वाली साइड भी है इस वाली साइड के बराबर, ये वाली साइड है इस वाली साइड के बराबर, और वर्टिकली अपोजिट एंगल्स की वजह से ये एंगल हो जाएगा इस एंगल के बराबर। मतलब ऊपर वाला ट्रायंगल नीचे वाले ट्रायंगुलर शेप के कैसा हो गया सर, एग्जैक्टली कॉन्ग्रुएंट हो गया by S A S congruence rule से। चलिए भैया इसके वर्टाइसेस मार्क कर लेता हूं। ये पॉइंट ए था, ये पॉइंट डी था, ये पॉइंट बी था, ये पॉइंट सी था और ये पॉइंट एक्स था। तो हमने क्या प्रूव किया बेटा कि यहां पे जो हमारे पास ट्रायंगल है A D B, A D B ये कॉन्ग्रुएंट निकला दोस्त किसके सर, एक्स डी सी के, एक्स डी सी के, ट्रायंगल एक्स डी सी के कॉन्ग्रुएंट निकला। अगर ये कॉन्ग्रुएंट निकल चुका है, अगर ये कॉन्ग्रुएंट निकल चुका है तो जो जो इंफॉर्मेशन हमें यहां से कलेक्ट करना है उस पे थोड़ा दिमाग लगाते हैं। क्या कि सर अगर ये कॉन्ग्रुएंट है तो ये एंगल हो जाएगा इस वाले एंगल के बराबर, हाँ सर। और साथ में अगर ऐसा कुछ हुआ, अगर ऐसा कुछ हुआ, कौन सा एंगल बेटा, C X D by CPCT क्या लिख पाएंगे दोस्त, सर लिख पाएंगे by CPCT angle C X D जो होगा ये बराबर हो जाएगा एंगल बी ए डी के, एंगल बी ए डी के बराबर। और ये क्या कहना चाहता है दोस्त, ये हमें कहना चाहता है, बहुत चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि A B parallel to C X है, A B parallel to C X है। सिर्फ इसी केस में कैसा होगा दोस्त कि सर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कैसे होते हैं, सेम। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कैसे हो जाते हैं दोस्त, सेम टू सेम। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक तो ये सीन हमने उठाया, मान लो अब यहीं पे थोड़ा सा पासा पलटता, अगर मैं ऐसा कुछ उठा लेता दोस्त, ऐसा कुछ अगर हम इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर लेते, ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन मैं उठा लेता दोस्त, क्या इस केस में भी यही होता सर, ये वाली साइड इसके बराबर, ये वाली साइड इसके बराबर, और ये वर्टिकली अपोजिट, ये vertically opposite. Side angle side criteria से तो ये भी दोनों सेम होते हैं भैया। कैसे कॉन्ग्रुएंट, ये ए पॉइंट, ये डी पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये सी पॉइंट और ये एक्स पॉइंट। अब इसमें देखा जाए बेटा ये कौन से क्राइटेरिया से हुआ है, side angle side criteria sir. Same तरीके से, सेम तरीके से अगर नीचे वाले ट्रायंगुलर शेप में, नीचे वाले ट्रायंगुलर शेप में मैं देखूं तो क्या लिख पाऊंगा कि sir triangle ADC, ADC must be congruent to triangle XDB, XDB। अगर ऐसा होता है किस क्राइटेरिया से दोस्त, सर ये हो जाएगा जबरदस्त मस्त वाले तरीके से using, using S A S congruence rule, S A S congruence rule से हो रहा है सर, ये एस ए एस क्राइटेरिया से हो रहा है। तो इससे बातें हम क्या निकाल पाएंगे, क्या इंफॉर्मेशन निकाल पाएंगे सर? इससे हम इंफॉर्मेशन निकालेंगे कि अपने पास ये वाला एंगल हो जाएगा, ये वाला एंगल हो जाएगा इस वाले एंगल के बराबर। हाँ सर, कौन सा एंगल बेटा? Sir C A D angle C A D will be equal to angle B X D, B X D. और ये कहना क्या चाहता है, ये क्या कहना चाहता है सर? ये तो सिर्फ और सिर्फ तब पॉसिबल होगा अगर ये अल्टरनेट इंटीरियर है, यानी AC parallel to BX, AC parallel to BX। चलिए भैया, इस बात को मैं मानता हूं अपने पास इक्वेशन वन और इस बात को मैं मानता हूं इक्वेशन टू। अब इस पूरे फिगर को देखिए और वहां से थोड़ा सा इस बात को थोड़ा सा क्या करिए, कनेक्ट करने की कोशिश करिए। वहां से इस बात को थोड़ा कनेक्ट करने की कोशिश करिए। क्या कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे? A B parallel to C X, यानी ये वाली साइड इस वाली साइड के पैरेलल बोल रहा है भैया। ठीक है, ठीक है सर, इसको मैं नोट कर लेता हूं। और क्या क्या बोल रहा है सर, और क्या क्या बोल रहा है सर? इसके अलावा AC parallel to B X है, ये जो एसी है ये पैरेलल टू बी एक्स बोल रहा है। आपको क्या लगता है दोस्त कि एक पैरेललोग्राम का डेफिनेशन क्या कहलाता है अगर अपोजिट Sides का पेयर पैरेलल हो? तो लिख देता हूं भैया from first and second, from first and second ये पॉसिबल सिर्फ और सिर्फ तब होगा जब A B X C parallelogram हो। ए बी एक्स सी कैसे हो जाएंगे दोस्त? ये हो जाएगा एक पैरेललोग्राम। इसको मैं शॉर्टकट में यहां पे लिख दिया, आप लोग वर्ड में अपने हिसाब से लिख लेना। अगर, अगर एक quadrilateral में अपोजिट Sides का पेयर पैरेलल निकल के आता है तो ये सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होता है। चलिए भैया, इस कहानी को समझ लिया। थोड़े केस बेस्ड क्वेश्चंस को भी, नहीं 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 सर, अभी हमने बात पूरी नहीं की, अभी अपनी बात पूरी नहीं हुई है, अभी अपनी बात पूरी नहीं हुई है। इसने बोला एक पैरेललोग्राम, बिल्कुल ट्रू वाले बात सर, बिल्कुल ट्रू बात है, बिल्कुल ट्रू बात है। आगे बढ़ते हैं। Diagonals AX and BC, diagonal AX and BC bisect each other at right angle. भैया एक दूसरे को राइट एंगल पे बाइसेक्ट करेंगे। AX और BC कैसे एक दूसरे को राइट एंगल पे बाइसेक्ट करेंगे? सर ये तो नहीं पता, ये तो नहीं पता, ये तो हमें एग्जैक्टली कैसे बोल सकते हैं सर? अगर ये मान लो हमारे पास कैसे भी करके रोम्बस प्रूफ हो जाए, उस केस में कह सकते हैं। क्या ये स्क्वायर है सर? स्क्वायर कैसे बोल देंगे? अगर हम A B equal to A C दिया रहता तब काम बनता, हालांकि ऐसा कोई इंफॉर्मेशन नहीं है।
AD equal to DX दिया हुआ है, सिर्फ इतनी सी बात है बेटा। तो यहाँ पे कहीं से भी नहीं प्रूव हो रहा है, कहीं से भी नहीं प्रूव हो रहा है कि ये या तो एक हमारा स्क्वायर है या एक हमारे पास रोम्बस है। अगर मान लो हम ऐसा कुछ प्रूफ कर दें, ऐसा कुछ प्रूफ कर दें, क्या AB equal to C X तो हमारे पास आ चुका है, लेकिन अगर हम AB equal to B X proof कर दे तो काम बन सकता है, तो काम बन सकता है। और देखना ऐसा हम प्रूफ कर पाएँगे, ऐसा हम प्रूफ कर पाएँगे कैसे, सुनना दोस्त, दिमाग लगाना। अगर इस वाले ट्रायंगल, इस वाले ट्रायंगल को नोटिस करो, ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर, ये वाली साइड भी है कॉमन दोनों में, ये वाली साइड कॉमन दोनों में, क्या एंगल्स का कुछ लोचा हो रहा है सर? यहाँ पे एंगल्स का लोचा हो रहा है। मस्त वाला खेल अगर हम देखें तो एंगल्स का लोचा है, कहीं से भी एक रोम्बस प्रूव नहीं हो रहा है, तो दूसरा स्टेटमेंट है भैया वो निकल गया बिल्कुल फॉल्स, दूसरा तो निकल गया अपने पास फॉल्स। देखो यार बहुत सारे ट्राई कर लिए कि कहीं से भी ये इंफॉर्मेशन निकल जाए कि ये आपस में एक रोम्बस बना रहा है तो 90 पे होगा, ऐसा कहीं से भी कोई इंफॉर्मेशन हमारे पास question में दिया है तो निकला फॉल्स। असर्शन ट्रू भैया, reason false, assertion true reason false, option C sir. Final क्या हो जाएगा बेटा? Option C. Final जो जवाब आएगा वो आ जाएगा अपने पास option C as a correct answer. चलिए भैया इस कहानी को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं, मजा बहुत आ रहा होगा। अब मैं बात करता हूं बेटा कुछ केस बेस्ड क्वेश्चंस को लेकर, जहाँ पे हमारे पास दिया हुआ है कि एक फार्मर है भैया जिसके फील्ड का नाम है एबीसीडी। भैया एक मान के चलो कि एक किसान है जिसके पास एक बहुत बढ़िया प्यारा सा खेत है एबीसीडी के नाम से, और उसका जो शेप है वो है रोम्बस। बहुत बढ़िया, तो रोम्बस की सारी प्रॉपर्टी हमारे दिमाग में घूमनी चाहिए। बोला है जहाँ पे एडीसी है 120, ठीक है सर, ऑलरेडी वहाँ पे मेंशन है। If he has two buffaloes and tied them at C and D, भैया उनके पास दो ठो भैंसिया थी, दो ठो भैंसिया थी, और उन भैंसियों का दिमाग पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पे एक दो स्पैमर है उनसे मैच कर रहा है। उन दो भैंसियों को कहाँ पे बांधा भैया, एक को यहाँ सी पे और एक को डी पे, ठीक है sir. Tied at C and D and he himself at O point, भैया वो खुद ही ओ पॉइंट पे है। यहाँ पे फार्मर बैठा हुआ है, यहाँ पे ओ पे वो क्या बैठा हुआ है, फार्मर बैठा हुआ है, यहाँ पे वो खुद ही बैठा हुआ है, यहाँ पे वो खुद बैठा हुआ है, और ये क्या बेटा बफेलो वन और ये बफेलो टू, ऐसा कुछ सीन हो रहा है। इतनी सी इंफॉर्मेशन हमारे पास दे रखी है। अब देखते हैं सवाल में क्या पूछ रहा है। सवाल में बोला कि भैया डीसीबी की वैल्यू बता दीजिए, किसकी दोस्त, डीसीबी की। सर बहुत ज्यादा सिंपल, अगर ये हमारा रोम्बस है तो रोम्बस होने से पहले ये एक पैरेललोग्राम हुआ करता था, तो पैरेललोग्राम के अपोजिट सॉरी एडजेसेंट साइड का एंगल्स का जो सम होता है वो होता है भैया बड़े प्यार से बड़े मस्त जबरदस्त वाले तरीके से कितना 180। तो 120 इकलौता लेके बैठा है तो भैया इसको कितना होना पड़ेगा, 60 डिग्री होना पड़ेगा सर। डीसीबी की मेजरमेंट जो आएगी वो आ जाएगी 60 डिग्री। ये क्यों हो रहा है भैया, सिंस, सिंस क्या है दोस्त कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, A B C D is a parallelogram. भैया अगर पैरेललोग्राम नहीं है, रोम्बस है, बेसिकली रोम्बस है, तो क्या हो जाएगा दोस्त, अगर ये रोम्बस है सर तो एडी पैरेलल टू हो जाएगा बीसी, एडी हो जाएगा पैरेलल टू बीसी। और अगर ऐसा है तो ये क्या बोलता है कि sum of adjacent equal to 180 degree, equal to 180 degree. अब हमारे पास एक एंगल दिया है 120 और जो हमें चाहिए डीबीसी वो निकाल लेते भैया, हमें सॉरी डीसीबी चाहिए, डीसीबी चाहिए, डीसीबी चाहिए, ये चाहिए, तो इन दोनों का सम हो जाएगा 180, यानी डीसीबी का मेजरमेंट जो आएगा दोस्त वो कितना आ जाएगा सर, बड़े प्यार से आ जाएगा 60 डिग्री। I hope ये question आपको अच्छे से बन गया होगा। आगे बढ़ते भैया, लिखा है the measure of CDO, CDO, okay, सिर्फ इतने की बात कर रहा है दोस्त, सिर्फ इतने की बात कर रहा है कि सीडीओ कितना आएगा सर, सीडीओ कितना आएगा एंड डीसीओ कितना आएगा, एंड डीसीओ, इसकी भी बात कर रहा है, इसकी भी बात कर रहा है। तो एक एक करके तोड़ते हैं, एक एक करके तोड़ते हैं। सुनना, सबसे पहले तो बात किया कि सर इस वाले एंगल के बारे में बताइए, इस वाले एंगल के बारे में बताइए कि ये कितना होने वाला है, ये कितना होने वाला है। अब हमें पता कि अगर ये रोम्बस है तो भैया बहुत ऑब्वियस सी बात है कि ये बाइसेक्ट करेगा एक दूसरे को 90 डिग्री पे। रोम्बस में स्क्वायर एंड काइट में ये बेसिक प्रॉपर्टी होती है कि उसके डायगोनल्स एक दूसरे को भैया 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं। सिर्फ स्क्वायर और रोम्बस के केस में बाइसेक्शन होता है, काइट के केस में बाइसेक्शन नहीं होता है। चलिए भैया इस बात को तो हमने समझ लिया। अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, हमारे पास दिया है, हमारे पास जो इंफॉर्मेशन दिया है वो आ गया कि ये 120 है और ये कितना हो गया दोस्त, ये हो गया बड़े प्यार से सर 60 डिग्री। ये बड़े प्यार से टोटल जो आया दोस्त वो आया 60 डिग्री। रोम्बस की एक बहुत खूबसूरत सी बात है बेटा, रोम्बस की एक बहुत ज्यादा खूबसूरत सी प्रॉपर्टी है, उसको बोला जाता है कि रोम्बस में जो लॉन्गेस्ट डायगोनल के अलोंग कुछ भी आएगा, लॉन्गेस्ट डायगोनल के अलोंग कुछ भी आएगा, उसको वो क्या करेगा, बाइसेक्ट कर देगा। सेम यही प्रॉपर्टी होती है आपके काइट में, सेम यही प्रॉपर्टी होती है काइट में कि काइट में जो लॉन्गेस्ट डायगोनल के लॉन्ग कुछ भी उसके भैया रडार में चढ़ गया वो क्या कर देगा, उसको फटाफट से बाइसेक्ट कर देगा। चलिए भैया तो ये कहानी हम लगा लेते हैं कि एसी हमारा लॉन्गेस्ट डायगोनल है, since AC is longest diagonal, longest diagonal, भैया ये हमारा लॉन्गेस्ट डायगोनल है, उस केस में देखा जाए तो भैया एसी क्या करेगा, एसी बाइसेक्ट एंगल सी। अगर ऐसा हो रहा है तो भैया पूरा पूरा 60 है तो आधा 30 ऊपर का और नीचे का हाफ जो हो जाएगा वो 30 हो जाएगा, यानी इतना पोर्शन कितना हो जाएगा दोस्त सर, ये हो जाएगा बड़े प्यार से 30, और सेम मैनर में ये नीचे वाला जो पोर्शन ये है ये भी हो जाएगा बड़े प्यार से 30।
चलिए जो इंफॉर्मेशन हमें चाहिए था वो मिल गया। एक तो वैल्यू हमें मिल गई भैया डीसीओ की। डीसीओ मतलब पीछे वाला आ रहा है कितना, 30 डिग्री। अब ध्यान दीजिएगा कि ये 30 है, ये 90 है, तो येलो वाला कितना आएगा सर? ये 30 है, 90 है, तो बड़े प्यार से उसको 60 ही होना पड़ेगा, 60 ही होना पड़ेगा। तो आगे वाला आगे कितना दोस्त, 60 डिग्री। तो देखिएगा 60 कॉमा 30 किसमें दिया, 60 कॉमा 30 सर, तो ऑप्शन सी में दिया हुआ है, ऑप्शन सी में दिया हुआ है। 30 कॉमा 60 भी है बेटा, कंफ्यूज मत होना, जिस सीक्वेंस में बोला है उसी सीक्वेंस में ही निकालना अपन को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसीलिए मैं सारी की सारी प्रॉपर्टीज आपको करा रहा था। ये अगेन एक और सुंदर सा, एक और सुंदर सा उसी, उसी केस बेस्ड question में अगला सवाल है बेटा, क्या लिखा हुआ है? Out of two buffaloes which can reach the farmer early assuming they both walk at the same speed. भैया कौन सा सबसे पहले भाग के आएगा उसके पास? सर वो भाग के आएगा जो लॉन्गेस्ट डायगोनल के भैया अलांग होगा, वो बहुत धीरे आएगा क्योंकि स्पीड सेम हो रहा है। ये आपकी डिस्टेंस कम है दोस्त, ये आपकी डिस्टेंस क्या है, बहुत कम है। ये डिस्टेंस है भैया कम और ये डिस्टेंस है बहुत ज्यादा, क्योंकि दोनों की डायगोनल लेंथ सेम तो होगी नहीं। रोम्बस में भैया जब इनको कूटा गया तो इसको यहां से कूटा गया, यहां से कूटा गया, तो ये डिस्टेंस हो गया कम, यानी इस डायगोनल की लेंथ कम है। तो भैया जहां पे लेंथ कम पड़ेगी बहुत कम जगह में उसी स्पीड से भाग के आएगा। तो जो पॉइंट डी पे बांधा गया है वो पहले पहुंचेगा दोस्त, पॉइंट डी पे जो बांधा गया है वो पहुंच जाएगा सबसे पहले उस फॉर्मर के पास। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई कि सर जो ओडी है, ओडी जो है, ओडी जो है ये छोटा है किससे भैया? ओसी से, ओसी से, क्योंकि, क्योंकि हमारे पास डायगोनल एसी जो है, डायगोनल एसी जो है ये बड़ा होता है डायगोनल डीबी से, डायगोनल डीबी से। तो भैया यहाँ पे इनका अगर हाफ कर दूं, डीबी डिवाइडेड बाई 2 कर दूं, तो इस केस में भी एसी बाई 2 से ही छोटा रहेगा, और इसी का बाई प्रोडक्ट आ गया यहाँ पे कि ओडी लेस देन ओसी। तो भैया ओडी लेस देन है, स्पीड सेम है, जहां डिस्टेंस कम, बहुत फटाफट से आ जाएगी भैया भैंसिया। चलिए इस फिगर में क्या दिया गया है कि एबीसीडी एक स्क्वायर है। क्या है दोस्त कि एबीसीडी हमारा एक स्क्वायर है, हमें वैल्यू बतानी है जेड की, हमें वैल्यू किसकी बतानी है, जेड की बतानी है। चलिए भैया इसको थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। हमें पता है कि डायगोनल जो होता है, डायगोनल जो होता है दोस्त स्क्वायर के केस में वो इस एंगल को बाइसेक्ट करता है, इस एंगल को बाइसेक्ट करता है, इस एंगल को बाइसेक्ट करता है, ये एंगल और ये एंगल ऊपर नीचे के सेम होंगे। अब भैया अगर टोटल 90 है तो सीधी सी बात है नीचे वाला हो जाएगा 45 और ये ऊपर वाला हो जाएगा बेटा कितना, 45।
हमें वैल्यू किसकी बतानी है सर? हमें वैल्यू बतानी है जेड की। हमें जो वैल्यू बतानी है वो जेड की। अब ये जेड की वैल्यू निकलेगी कैसे? कुछ ऐसे निकलेगी, कुछ ऐसे निकलेगी दोस्त। ये हमारे पास कितना है? 45 है सर। ये हमारे पास कितना है दोस्त? सर ये 105 है, ये 105 है। तो इसकी वैल्यू हम निकाल पाएंगे क्या? इसकी वैल्यू निकाल पाएंगे क्या? देखते हैं इसकी वैल्यू कितने बच्चे फटाफट से निकाल पाते हैं। सर 105 प्लस 45 हो गया 150, तो भैया बचा खुचा हो जाएगा अपने पास 30 डिग्री। हाँ सर, बस यहीं से पूरा का पूरा कॉन्टेक्ट सब समझ में आएगा दोस्त कि सर ये हमारे पास आ गया है सिर्फ प्यार से 30 डिग्री। ये पूरा पूरा कितना है दोस्त? ये पूरा पूरा अपने पास है 90 डिग्री। हमें इसकी वैल्यू बोला है जेड की, हमें जेड की वैल्यू बोल रहा है। क्या जेड की वैल्यू आसानी से आप बता पाओगे? Sir 60 degree, the option B would be the final answer. तो हमारे पास कुछ बहुत बेसिक प्रॉपर्टीज होती है बेटा, किसकी? रोम्बस की, स्क्वायर की। तो इन्हीं सारी बेसिक प्रॉपर्टीज को यूज करके क्या करते हैं, इन सवालों को हम आसानी से तोड़ सकते हैं। चलिए यार कुछ और बेहतरीन से कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा मजेदार भौकाली वाले सवालों को यहाँ पे हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब चलते हैं इस वाले सवाल पे जो आपके ncert में मल्टीपल टाइम आपसे रिपीट करके पूछा गया। क्या बोला गया भैया कि इस फिगर में एबीसी के पैरेलल तीन साइड्स यानी बीसी, सीए और एबी को ड्रॉ किया गया है। और यहां पे भैया किस तरीके से किया गया है कि एक ट्रायंगल पीक्यूआर बन रहा है। हमें प्रूव करना है कि BC equal to half of QR होगा। बीसी क्या हो जाएगा दोस्त? हाफ ऑफ क्यूआर होगा। अब सुनना, इस फिगर में ए से एक लाइन बन रही है भैया, कौन सी? ये वाली। ए से ही हमारी एक लाइन बन रही है, ऐसी हमारी एक लाइन ड्रॉ हो रही है जिसका नाम है भैया आर क्यू। और क्या बोल रहा है? Parallel to the side BC. भैया बीसी के पैरेलल है, इस वाले के पैरेलल है। ये बात हम पहले महसूस कर लेते हैं। हाँ सर, अब मैं रहता ना थोड़ा सा इसको स्मार्टली सोचता, थोड़ा सा स्मार्टली सोचता कि एक तो ये पेयर हमारे पास पैरेलल आया, दूसरा और इंफॉर्मेशन दिया दोस्त क्या कि सर ये जो हमारे पास साइड है, ये जो हमारे पास साइड है जो सी से पास कर रहा है, ये इस वाले ए बी के पैरेलल है। इस बात को भी मैं यहाँ पे नोट कर लेता हूं, इस बात को भी नोट कर लेता हूं। अब इस इंफॉर्मेशन से मैं कुछ बेसिक बातें यहां पे लिखने की कोशिश करूंगा, समझिएगा क्या भी। फ्रॉम पॉइंट ए, इस बात को मैं यहां पे नोट करता हूं, क्या क्या यहां से बेसिक कंक्लूजन निकाल सकते हैं। From point A, from point A, भैया पॉइंट ए से एक लाइन पास कर रहा है, कौन सा? आर क्यू, आर क्यू। ये पैरेलल है दोस्त किसके? ये पैरेलल है दोस्त किसके? बीसी के। तो क्या यहां से मैं सिर्फ छोटी सी बात, क्या आर क्यू ना लिख के अगर आर ए लिखूं तो चलेगा? आर ए भी तो हमारी वही सेम लाइन है, ये पैरेलल हो जाएगा बीसी के। बहुत बढ़िया भैया, देखो इंफॉर्मेशन को किस तरीके से स्मार्टली हम क्या यहाँ पे यूज में ले रहे हैं। दूसरी बात कि सर हमारे पॉइंट सी के अलोंग देखें, from, from point C, from point C, भैया पॉइंट सी के हिसाब से अगर देखा जाए तो हमारे पास ये जो लाइन आरपी है, आरपी है, ये पैरेलल है किसके दोस्त, एबी के, एबी के। या सर आरपी ना बोल के अगर इसको सिर्फ आरसी बोलो तो ये भी एबी के पैरेलल होगी। हाँ सर चलेगा। इन दो इंफॉर्मेशन से एक छोटा सा यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, quadrilateral निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। थोड़ा फोकस करिएगा कि इंफॉर्मेशन को कैसे यूज में लेना होता है। ये है आर, ये है सी, ये है बी और ये है अपने पास ए। क्या इंफॉर्मेशन ये बोल रहा है दोस्त, इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से सुनना। R A parallel to B C, भैया ये वाली साइड इस वाली साइड के पैरेलल है, बहुत बढ़िया, मैंने मार्क कर लिया। और क्या बोल रहा है दोस्त, सर इसके अलावा यहाँ पे बोल रहा है कि R C parallel to A B, भैया ये जो आर सी है ये पैरेलल टू ए बी है। अब एक बात बताना कि पैरेललोग्राम की डेफिनेशन क्या बोलता है? सर पैरेललोग्राम का डेफिनेशन बोलता है कि अगर अपोजिट साइड का पेयर पैरेलल है तो ये सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होगा। क्या होगा दोस्त कि सर इस केस में ए बी सी आर जो होगा एक पैरेललोग्राम होगा, और अगर ये पैरेललोग्राम हुआ तो B C will be equal to A R, B C will be equal to A R. क्या इतना सा इंफॉर्मेशन आप निकाल पाए? हाँ सर, क्योंकि सारा खेल यहाँ पे बीसी का ही है सर, और अगर क्यूआर पे चलना है तो ए आर आधा इंफॉर्मेशन मिला। सेम टू सेम यही कहानी बेटा अब इसमें लगाएँगे, सेम टू सेम यही कहानी इसमें लगाएँगे। क्या सर इसके अलावा एक और इंफॉर्मेशन दी हुई थी क्या कि बी के अलोंग चले तो ये जो लाइन हमारे पास है दोस्त, ये जो लाइन है इस वाले लाइन के पैरेलल है, बी के अलोंग चला जाए तो ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ बेटा from point, from point B, अगर बी के अलोंग चलूं तो हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है दोस्त कि सर जो हमारी लाइन पीक्यू है, हमारी लाइन जो पीक्यू है ये पैरेलल टू सीए है या एसी है, या अगर इसको थोड़ा सा और तरीके से सोचें तो पीक्यू ना बोल के मैं सिर्फ पीबी ले रहा हूँ तो भैया पीबी जो होगा वो पैरेलल टू एसी हो जाएगा। हाँ सर, इससे भी एक बहुत प्यारा सा क्यूट सा छोटा सा मैं क्या कर रहा हूँ quadrilateral यहां पे ड्रॉ कर रहा हूँ दोस्त, यहां पे एक और प्यारा सा quadrilateral ड्रॉ कर रहा हूं। देखो यार इंफॉर्मेशन को ना किस तरीके से निकालना होता है, यही तो सारा गेम है बेटा, यही तो गेम है, यही तो जबरदस्त वाला गेम है। वेट वेट, इसका नहीं, इसका यूज नहीं लेना, मुझे यूज में लेना बेटा कौन सा वाला, ये वाला, बहुत बढ़िया।
इंफॉर्मेशन जो यूज में लेना है वो मुझे लेना था ये वाला। एक बार अच्छे से बना लेता हूं, उतना प्रॉपर बना नहीं है तो एक बार इसको अच्छे से बना लेता हूं दोस्त, थोड़ा सा अच्छा लगे बन दिखने में भी। हाँ सर, चलिए भैया, इस इंफॉर्मेशन को क्या करता हूं मैं दोस्त, यूज में ले लेता हूं। सुनना क्या क्या इंफॉर्मेशन हमारे पास है। सर हमारे पास इंफॉर्मेशन अगर इसको देखा जाए तो ये पॉइंट सी, ये पॉइंट बी, ये पॉइंट ए और साथ में ये वाला पॉइंट जो है दोस्त वो है क्यू। मैं जो यहाँ पे पीबी लिया हूं ना, तो पीबी ना लेके अगर मैं बीक्यू लेता दोस्त, इसको थोड़ा सा करेक्ट करता हूं मैं, इसको करेक्ट करता हूं, मुझे यहाँ पे बीक्यू वाला लेना था क्योंकि बीक्यू से मतलब था हमारा, जो मतलब था बेटा वो किससे था, बीक्यू से। तो BQ will be parallel to AC. चलो भैया देख लीजिएगा, वही बात मैंने लिखा बेटा कि अगर हमारा पीक्यू पैरेलल टू एसी है तो भैया पीक्यू पूरा ना लेके सिर्फ बीक्यू को ले रहे हैं, सिर्फ बीक्यू को ले रहे हैं, बीक्यू पैरेलल टू एसी। अब इस बात को मैं यहाँ पे थोड़ा सा लिखता हूं कि सर ये जो साइड हमारी बीक्यू है ये पैरेलल टू है भैया किसके, सर इस वाले एसी के। हाँ सर, और क्या क्या दोस्त कि सर इसके अलावा हमारे पास जो बीसी है वो AQ के भी पैरेलल है क्या, AQ के भी पैरेलल है क्या सर? लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं। कैसे, सुनना, आर ए पैरेलल टू जैसे बीसी लिखा तो इसी का एक बाई प्रोडक्ट क्या AQ parallel to BC भी लिख सकते थे। हाँ सर लिख सकते थे, AQ parallel to BC भी लिख सकते थे, क्या दिक्कत थी। यहां से देखो जैसे आरसी, आरसी पैरेलल टू हमने क्या लिखा बेटा, एबी लिखा, तो इस तरीके से सीपी पैरेलल टू एबी भी लिख सकते थे, इसे एक और निकलता CP parallel to BC AB लिख सकते थे। देखो हालांकि इसकी जरूरत है नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, इसकी इंफॉर्मेशन की जरूरत है, इस इंफॉर्मेशन की जरूरत है, इस इंफॉर्मेशन की जरूरत है, इसकी भी जरूरत थी बेटा, इसकी भी जरूरत थी, बीक्यू पैरेलल टू एसी, और इसी का एक बाई प्रोडक्ट जो निकल रहा था कौन सा बेटा, अगर आपने बीक्यू लिया सर तो आपने पीबी भी तो ले सकते थे, क्या पीबी या बीपी पैरेलल टू एसी, ये भी। तो देखो जो इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं उसको छोड़ेंगे, हमें ये चार इंफॉर्मेशन की जरूरत थी तो चारों को मैंने नोट कर लिया। देखो ये बाकी के दो एडिशनल इंफॉर्मेशन इसकी जरूरत है ही नहीं। आप सोचो कि ये पूरी की पूरी लाइन इस पूरी की पूरी लाइन के पैरेलल है, तो क्या इस लाइन का आधा हिस्सा सिर्फ पीबी भी इसके पैरेलल होगा? सर अगर लाइन है तो पैरेलल ही होंगी, उसी बात को मैंने लिखा कि PB parallel to CA, PB parallel to CA. लेकिन ये भी तो लिख सकते थे क्या, ये बीक्यू जो होगा ये भी सीए के पैरेलल होगा। अगर ये दोनों लाइन पैरेलल है तो उस लाइन का पूरा पूरा हिस्सा लो या छोटा लो, अगर ये पैरेलल है तो रहेंगे। चलिए भैया इस बात को मैं यहाँ पे नोट करता हूं, इस बात को मैं यहाँ पे क्या करता हूं, थोड़ा सा अच्छे से मार्क करता हूं क्या कि सर ये जो हमारे पास बीसी लाइन है, ये जो हमारे पास बीसी लाइन है वो AQ के पैरेलल होगी। बीसी लाइन क्या हो जाएगी, पैरेलल टू AQ हो जाएगी। Pair of opposite, pair of opposite sides कैसे पैरेलल, कब पॉसिबल है, कब पॉसिबल है, if A Q B C parallelogram हो। क्या ए क्यू बी सी क्या हो दोस्त? सर ये एक पैरेललोग्राम हो, और पैरेललोग्राम में आमने सामने के साइड्स कैसे बेटा? B C equal to A Q, B C equal to A Q. चलिए हमारे पास आ गया information number second. Information number first हमने ऑलरेडी लिख लिया बेटा ये, और इंफॉर्मेशन नंबर सेकंड इक्वेशन 1 और 2 को ऐड करेगा, 1 और 2 को ऐड करेगा, BC plus BC भैया twice of BC, A Q plus A R, क्या दोस्त? ए क्यू प्लस ए आर, भैया ये पूरा पूरा आर क्यू दे रहा है, पूरा पूरा आर क्यू दे रहा है, पूरा पूरा आर क्यू दे रहा है। तो क्या लिख पाएंगे दोस्त कि सर जो हमारी साइड बीसी होगी वो हो जाएगी हाफ ऑफ जो बोला है वो चीज, यानी क्यू आर के बराबर। ये हो जाएगा हेंस प्रूफ। चलिए भैया, अगर आपको ये बात बहुत ज्यादा आ, मतलब उतना क्रिस्टल क्लियर साउंड नहीं कर रहा है, so this is completely recorded sessions. आपको बस ये वीडियो पॉज करना है, यहीं पे थोड़ा सा पीछे जाना है, एक एक स्टेप को भैया 0.7x speed पे रखिए, आराम आराम से समझते चलेंगे तो ये पूरा का पूरा सवाल आपसे गारंटीड बनेगा। चलिए भैया थोड़ा और मस्त जबरदस्त वाले सवालों की तरफ चलते हैं, कुछ बेहतरीन सवाल मिले तब तो मजा आए। चलिए चलते हैं यार, बाकी के बचे हुए कुछ और हमारे पास क्या है थ्योरम्स है, उसको प्रूफ करते हैं। लिखा है the diagonal of parallelogram bisect each other. भैया इसने वर्ड बोल दिया है पैरेललोग्राम, तो अगर इसने पैरेललोग्राम बना है तो भैया उसके डेफिनेशन को यूज कर लेंगे। पैरेललोग्राम तो भैया ये वाला इसके पैरेलल, इस बात को तो हम यूज कर सकते हैं, हाँ सर, इस बात को हम यूज कर सकते हैं, हाँ सर। तो इस चीज से मैं जो स्मार्टली काम करने वाला हूं उस पर फोकस करिएगा। क्या करने वाला हूं दोस्त? सर यहां पे हम क्या कर सकते हैं, इस एंगल को इस एंगल के बराबर ले सकते हैं, हाँ सर ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। लिखा है the diagonals of parallelogram bisect each other, ठीक है ठीक है। और क्या क्या इंफॉर्मेशन किया जा सकता है दोस्त कलेक्ट? सर ये वाला इंफॉर्मेशन जो है इस वाले इंफॉर्मेशन के साथ कंपेयर करके आराम से इक्वल कर सकते हैं। एक और चीज जो हमने अभी जस्ट पढ़ी, क्या देखो जो थ्योरम्स ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं उसका यूज तो कर ही सकते हैं सर। इससे और पहले क्या पढ़ा दोस्त कि सर हमारे पास अगर ये पैरेललोग्राम है तो आमने सामने के साइड्स हो जाते हैं बिल्कुल सेम टू सेम। आमने के सामने के साइड कैसे हो जाते हैं बेटा? बिल्कुल सेम टू सेम। तो मैं बस इसी चीज को यूज कर रहा हूं, बस इसी इंफॉर्मेशन को मैं क्या कर रहा हूं यहाँ पे बेटा यूज में ले रहा हूं, इसी इंफॉर्मेशन को मैं यूज में ले रहा हूं। चलिए इस बात को लिखता हूं मैं, इस बात को मैं लिखता हूं, इस बात को मैं लिखता हूं दोस्त यहाँ पे।
इस बात को मैं लिखता हूं यहां पे। क्या क्या इंफॉर्मेशन मैंने यूज में लिया दोस्त? सर एक तो आपने ये लिया हुआ है कि ये वाली लेंथ इस वाली लेंथ के बराबर, क्योंकि पैरेललोग्राम में ऑलरेडी हमने थ्योरम पढ़ लिया है कि आमने सामने के अपोजिट साइड्स आपस में सेम लेंथ के होते हैं, ठीक है। और क्या क्या बातें अभी हमने यहाँ पे कंक्लूड की दोस्त, कि सर ये वाला जो एंगल होगा वो इस वाले एंगल के बराबर होगा। हाँ सर, हाँ सर। और क्या क्या दोस्त? सर इसके अलावा ये वाला जो एंगल होगा, ये वाला जो एंगल होगा वो इस वाले एंगल के बराबर होगा। हाँ sir. Angle included side angle, angle included side angle criteria से क्या बोल पाओगे, क्या बोल पाओगे आप? सर ये तो बात अच्छे से समझ में आ गई कि ये पॉइंट डी है, ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट ओ है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। तो हम बोल पाएंगे ए एस ए क्राइटेरिया से, एस ए क्राइटेरिया से क्या बोल पाएंगे दोस्त कि सर हमारे पास ट्रायंगल ओ डी सी अगर ले, ट्रायंगल ओ डी सी ले, तो देखिएगा इसी के बिल्कुल सेम ऑर्डर में लेंगे भैया। ओ का कंपैरिजन ओ के साथ ही था सर, हाँ। डी का कंपैरिजन बी के साथ, तो बी ले लेते हैं भैया, और ए का कंपैरिजन सी के साथ, तो भैया क्या O D C, O D C, C का कंपैरिजन ए के साथ, तो ओ बी ए के साथ हो जाएगा कॉन्ग्रुएंट। अगर ये कॉन्ग्रुएंट हुआ, अगर ये कॉन्ग्रुएंट हुआ तो बाई सीपीसीटी क्या लिखोगे, बाई सीपीसीटी। जो चीज पूछ रहा है वो लिख देंगे सर, जो चीज हमसे पूछ रहा है उसके बारे में लिख देंगे बड़े प्यार से। क्या पूछ रहा है भैया कि OB equal to OD, OB equal to OD, हाँ sir. OA equal to OC, हाँ सर। ये तो पूछ रहा है, ये तो पूछ रहा है। डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, क्या diagonal bisect each other, bisect each other. भैया ये भी कहानी हमने कर लिया, ये भी कहानी आसानी से बन चुका है। चलिए भैया इसके जस्ट कन्वर्स पे चलते हैं कि अगर एक quadrilateral में डायगोनल बाइसेक्ट हो रहे हैं तो प्रूफ करिए कि वो quadrilateral सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होगा। सेम वही पुरानी कहानी बेटा, एग्जैक्टली वही पुराना से यहाँ पे फिगर बना दीजिए, ज्यादा कुछ करना नहीं है, ज्यादा कुछ करना नहीं है। सुनिएगा, थोड़ा सा अच्छे से बना लेता हूं, उतना परफेक्टली मैच नहीं कर रहा, मजा नहीं आ रहा क्योंकि चलिए ये वाला लेंथ दिया बेटा इस वाले लेंथ के बराबर, ये लेंथ दिया बेटा इस लेंथ के बराबर, और आपस में ये वर्टिकली अपोजिट, ये वाला इसके वर्टिकली अपोजिट, ये दिख रहा है बेटा, ये दिख रहा है। सेम फिगर ऐसे थोड़ा रफली बन गया, आप थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा। ये डी है, ये सी है, ये बी है और ये ए है।
एसएस क्राइटेरिया लगा सकते हैं क्या फटाफट से? ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे सर, सीधे बोल देंगे side included angle side criteria से ये आपस में हो गए कॉन्ग्रुएंट। अगर कॉन्ग्रुएंट हुए, अगर कॉन्ग्रुएंट हुए क्या हो जाएंगे भैया, कौन सा वाला कॉन्ग्रुएंट? ओ, यहाँ पे ये पॉइंट ओ है तो ओडीसी जो होगा, ओडीसी जो होगा ये हो जाएगा congruent to triangle O B A, O B A के। तो सीपीसीटी से कुछ बातें लिख पाएंगे क्या? बाई सीपीसीटी क्या लिख पाएंगे दोस्त कि सर हमारे पास होगा A B equal to C D, पहली बात A B equal to C D हो जाएगा। और दूसरी बात क्या दोस्त कि sir angle O A B, angle O A B जो होगा ये इक्वल हो जाएगा एंगल ओ सी डी के, ओ सी डी के। और ये क्या बोलना चाहता है, ये क्या बोलना चाहता है, अगर, अगर कुछ ऐसा सीन हो कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो जाए, यानी अगर इस फिगर में देखें तो क्या बोलना चाह रहे हैं दोस्त कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर कब पॉसिबल है, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल सेम होते हैं अगर CD parallel to AB हो। क्या CD parallel to AB हो। सिमिलरली, बिल्कुल देखना आगे लिखना नहीं है, ऐसे लिखो सिमिलरली, क्या लिख पाएंगे बेटा, सिमिलरली हम बोल पाएंगे भैया सेम तरीके से हम बोल पाएंगे कि AD parallel to BC, AD parallel to BC, यही प्रोसेस करना है। और ये दोनों कहानी क्या दे देगा सर, ये तो पैरेललोग्राम का डेफिनेशन है, तो बोल पाएंगे कि ABCD will be a parallelogram. ये कहानी आराम से लिख लीजिएगा। क्या ये बात समझ में आई कि सर ये पैरेललोग्राम ही होगा। चलिए तो अब इसी के साथ एक आखिरी हमारे पास बच जाता है थ्योरम, जो इस पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज को दिखाते दिखाते बहुत आगे निकल आया। सबसे लास्ट थ्योरम क्या बोलता है कि एक quadrilateral हमारा पैरेललोग्राम कहलाएगा अगर, अगर इसका एक अपोजिट पेयर, एक अपोजिट पेयर का साइड पैरेलल भी हो और इक्वल भी हो। देखो यार सिंपल से शब्दों में बताऊं ना तो हवा में इस तरीके से भैया दो साइड्स लगे हुए हैं, जो ये कैसे हैं, आपस में पैरेलल भी हैं और ये इक्वल है। तो बोला कि अगर ऐसा कुछ भी मिला आपको, अगर ऐसा कुछ भी मिला तो इससे गलती से अगर आपने एक पैरेलल, अगर एक quadrilateral बनाया तो ये हमेशा पैरेललोग्राम ही बनेगा। देख लो भैया इस इंफॉर्मेशन को मैं यहां पे लिख के दिखाता हूं, यहां पे यूज करके दिखाता हूं। बोला मान लो कि ये बोल रहा है बेटा कि ये वाली साइड जो है ये इस वाली साइड के हो गई भैया फटाफट से क्या पैरेलल, और क्या दे रखा है कि ये आपस में इक्वल भी है। चलिए भैया अगर पैरेलल है तो इसका बाई प्रोडक्ट निकालते हैं। ये अगर इसके पैरेलल है तो ये एंगल कैसा हो जाएगा दोस्त, ये एंगल हो जाएगा इस वाले एंगल के बिल्कुल हूबहू बराबर। इस इंफॉर्मेशन को मैं थोड़ा स्मार्टली यूज करूंगा, इस इंफॉर्मेशन को मैं थोड़ा स्मार्टली यूज करूंगा।
सुनना कैसे बेटा, हमारे पास जो आया है यहां से कंक्लूजन वो क्या क्या आया है कि ये जो एंगल है वो है भैया इस एंगल के बराबर। हाँ सर, साथ में और क्या क्या है दोस्त, और क्या क्या है सर, साथ में ये वाली जो साइड है, ये वाली जो साइड है वो इस वाली साइड के बराबर भी है, पैरेलल होने के साथ साथ आपस में ये इक्वल भी है। हाँ सर, और एक जो दोनों में कॉमन है वो आपको दिख रहा होगा बड़े प्यार से, क्या कि ये वाला जो चीज है बेटा ये दोनों में कॉमन है। क्या लगा दिया जाए, side included side, side included angle side. तो एसएस क्राइटेरिया से ऊपर वाला नीचे के कैसा हो गया, कॉन्ग्रुएंट। कॉन्ग्रुएंट हो गया तो भैया आप बाकी के सारे इंफॉर्मेशन को तो हम सर धुआंधार लिख लेते हैं। ये पॉइंट डी है, ये पॉइंट ए है, ए है, ये बी है, ये सी है, सी है। क्या लिख पाऊंगा दोस्त? सर यहां पे लिख पाऊंगा by using SAS criteria. SAS criteria को अगर मैं यूज करता, एसएस क्राइटेरिया को यूज करता तो इस क्राइटेरिया से क्या बोल पाता कि triangle DCA, triangle DCA will be congruent to triangle D का कंपैरिजन किसके साथ, बी के साथ। हाँ सर, यहां पे देखना बेटा, इसका सी का ए के साथ है बेटा, तो यहां पे सी है तो ए और ए के साथ सी, बी ए सी, ऐसा कुछ मिलकर आएगा। अगर ऐसा कुछ भी मिला, अगर ऐसा कुछ भी मिला दोस्त, तो भैया यहां से बाई सीपीटीसी से बहुत कुछ चीजें निकाल सकते हैं। बाई सीपीसीटी से क्या लिख सकते हैं दोस्त? सर बाई सीपीसीटी से हम लिख सकते हैं कि अब हमारे पास सीबी इक्वल टू एडी होगा। सीबी इक्वल टू क्या क्या हो जाएगा दोस्त, एडी हो जाएगा। सर यही नहीं, और सुनिए, एंगल बीसीए, एंगल बीसीए जो होगा ये इक्वल हो जाएगा एंगल डीएसी के, एंगल डीएसी के। अगर इस चीज को मैं इसमें ड्रॉ करने की कोशिश करूं तो क्या इंफॉर्मेशन हमें बहुत क्रिस्टल क्लियर दिखेगी। सुनना कि सर आपने बोला बीसीए यानी ये वाला एंगल, आप बोल रहे हो कि ये वाला एंगल डीएसी, डीएसी यानी इस वाले एंगल के बराबर है। सर ये तो सिर्फ और सिर्फ ऐसा लग रहा है कि अल्टरनेट इंटीरियर सेम, इसका मतलब एडी पैरेलल टू बीसी, इसका मतलब क्या दोस्त, एडी पैरेलल टू बीसी। चलेगा ये इंफॉर्मेशन नंबर सेकंड। और जो पहले से दे रखा है दोस्त, क्या पहले से जो बात दे रखी है क्या कि सीडी पैरेलल टू एबी है, इसमें ऑलरेडी दे रखा है, गिवन है भैया कि एक साइड जो है भैया पैरेलल और आपस में इक्वल भी है, सीडी पैरेलल टू एबी भी है, ये ऑलरेडी दे रखा है दोस्त, ये ऑलरेडी दे रखा है इंफॉर्मेशन नंबर फर्स्ट। फर्स्ट और सेकंड को अगर हम कंक्लूड करें तो क्या बोलता है भैया कि अपोजिट साइड्स पेयर जो है भैया वो पैरेलल है। सर पैरेललोग्राम में ऐसा सिर्फ पॉसिबल है। From first and second, from first and second क्या बोल पाएंगे बेटा कि सर हमारे पास अब ए बी सी डी जो होगा वो हो जाएगा क्या, एक पैरेललोग्राम। कि किसी में सर पैरेललोग्राम की डेफिनेशन होती है कि pair of opposite sides must be parallel, then that particular quadrilateral will be only and only quadrilateral कैसा हो जाएगा, पैरेललोग्राम। चलिए भैया सारे के सारे प्रॉपर्टीज हमने ऑलरेडी क्या कर सके भैया, डिस्कवर जो किए गए थे उसको हमने रिकॉल कर लिया है, सारे थ्योरम्स को हमने प्रूफ कर लिया है। अब बारी यार बचे खुचे जितने भी कॉन्सेप्ट है उनको अच्छे से रिकॉल करने की। तो लीजिए भैया, हर एक जो प्रॉपर्टी अभी तक हमने पढ़ा था उसको मैं एक पेज में यहाँ पे समराइज करके लिख दिया हूं। मैं होता हूं थोड़ा सा स्क्रीन से बाहर, अगर आप चाहो तो इस पर्टिकुलर स्लाइड की क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ताकि आपको प्रॉपर्टीज बार बार अलग अलग पेज में जाकर खोजना ना पड़े, एक जगह पे सारी प्रॉपर्टीज आपको आसानी से मिल जाए। चलिए कुछ मजेदार से सवाल कर लेते हैं बच्चों। अब दिया है हमारे पास कि एबीसीडी हमारे पास एक है भैया रेक्टेंगल, जहां पे डायगोनल एसी है वो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है। क्या करते हैं दोस्त, मान लेते कि हमारे पास ए होता, ये बी होता, ये सी होता और ये डी होता। जहां पे बोला भैया एबीसीडी कैसा है, एक रेक्टेंगल के बराबर, और ये जो डायगोनल एसी है वो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है। देख लेंगे दोस्त क्या हो सकता था, ये बाइसेक्शन अगर हो रहा है तो सर सीधी सी बात है कि रेक्टेंगल का हर एक इंटीरियर कितना होता है बेटा 90, तो जस्ट उसका हाफ ऊपर 45 और नीचे वाला half 45। In the very same sense क्या बोल सकते हैं बच्चों कि सर यहां पे भी हमारे पास ये जो होगा ये हो जाएगा 45 डिग्री और यहां पे क्या हो जाएगा दोस्त, ये भी हो जाएगा बड़े प्यार से 45 डिग्री। चलिए इतनी सी बात तो हमारे पास समझ में आ गई। अब आपको क्या करना है कि अगर ये रेक्टेंगल है, अगर ये रेक्टेंगल है तो हमारे पास ये भी 45, ये भी 45। ट्रायंगल वाले चैप्टर के अगर आइसोसेलेस की प्रॉपर्टी यूज करें तो ये वाली साइड इसके बराबर, यानी AD equal to CD, AD equal to CD. But sir अगर ये रेक्टेंगल है तो सीडी तो एबी के बराबर है, सीडी तो एबी के बराबर है, और साथ में जो हमारे पास एडी है वो तो बीसी के बराबर है। क्या आ गया दोस्त, चारों के चारों साइड्स अगर इक्वल तो ओनली पॉसिबल क्या कि अगर एबीसीडी हमारा एक क्या हो जाए, स्क्वायर हो जाए। चलिए भैया पहले पार्ट को तो मैंने ऐसे ही बिल्कुल फटाफट से वर्बली कर दिया, ये निकल गया। Diagonal BD bisect angle B as well as angle D. भैया अगर ये स्क्वायर है तो स्क्वायर की प्रॉपर्टी होती है क्या, स्क्वायर है तो स्क्वायर की प्रॉपर्टी होती है कि जो उसके डायगोनल्स होते हैं उसके इंटरनल एंगल्स को बाइसेक्ट करते हैं। लिख लेंगे since ABCD is a square, square, therefore, therefore क्या हो सकता है दोस्त कि सर अब तो यही इसकी प्रॉपर्टी है, ये अगर हमारा ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, therefore BD will bisect, will bisect क्या दोस्त, angle B and angle D.
angle B and angle D. ये तो हमारी इसकी प्रॉपर्टी है, दूसरे पार्ट को भी हमने ऑलरेडी कवर कर लिया। चलिए भैया कुछ और खूबसूरत से सवालों की तरफ चलते हैं। तो रैपिड फायर आउट सवालों की तरफ क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं अपनी कहानी को। जो आखिरी पड़ाव हमारा होगा वो क्या होगा बेटा, मिड पॉइंट theorem और उसका कन्वर्स। चलिए भैया कुछ सस्ते मस्ते और कुछ जबरदस्त वाले सवाल कर लेते हैं। One of the diagonal of rhombus is equal to a side of rhombus. भैया हमारे पास एक रोम्बस है, एक बड़ा प्यारा सा रोम्बस है, और बोला कि इसका एक जो डायगोनल है, मान लो कि ये वाला डायगोनल होता दोस्त, ये वाला डायगोनल होता, तो बोला कि ये जो डायगोनल की लेंथ आ रही है इसके किसी साइड के बराबर है, तो भैया ये भी सेम सर, ये वाली साइड तो ये भी इसके बराबर होगा, यानी मिला जुला के कहना चाह रहा है कि ये तीनों के तीनों चीजें सेम, तो ये तो सिर्फ पॉसिबल है अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बने। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब 60 डिग्री, सर ये भी 60 डिग्री, सर ये भी 60 डिग्री, बहुत बढ़िया। ये डायगोनल इसके साइड के बराबर, तो यहां से भी तो हो जाएगा, सेम चीज वही होगी बेटा कि ये वाली भी बात ऊपर वाला भी कैसा हो जाएगा सर, ऊपर वाला भी पोर्शन जो होगा वो एक इस तरीके से अगर सोचा जाए कि इसका डायगोनल इसके एक साइड के बराबर है, तो ये भी हमारा इक्विलेटरल बना रहा है, तो अंदर के सारे के सारे एंगल्स कैसे हो जाएंगे बेटा, 60, 60 और ये भी 60। चलिए क्या चाहिए सर, अंदर के चारों के चारों एंगल्स, तो देखिए भैया 60 और 120 आएगा, 60 और 120 आएगा, बहुत ऑब्वियस सी बात है, बहुत सस्ता सा सवाल था, ज्यादा दिमाग लगाना नहीं था। कुछ यार बेहतरीन सा उम्दा सा अगर सवाल मिल जाता है तो मजा आएगा। एक इस question को देखते हैं बेटा, इस question को देखते हैं क्या लिखा है। In the given figure the value of x, भैया एक्स की क्या वैल्यू होगी ये बता दीजिए, ये बता दीजिए। क्या ये हमारा एक quadrilateral है? हाँ सर, लेकिन किस टाइप का quadrilateral है ये भी बहुत ज्यादा मायने रखेगा। देखो यार जब भी quadrilateral हमारा कैसा हो, आपको पता है कि कॉन्केव और कॉन्वेक्स दो टाइप के पॉलीगन होते हैं बेटा, तो जब भी हमारे पास पॉलीगन कैसा हो, आपको आइडिया लग गया, चैट में डालेगा, उस केस में एंगल सम 360 होता है। सर क्या इस केस में होगा? नहीं आइडिया। इस केस में एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन मैं कर देता हूं दोस्त, सुनना, मैं इसको बढ़ाता हूं थोड़ा आगे, मैं इसको बढ़ाता हूं थोड़ा आगे की तरफ, ये 70 ये 40, तो ये कितना आएगा दोस्त, ये कितना आएगा, इसके बारे में क्या ख्याल है, इसके बारे में क्या ख्याल है सर? अगर ये 70 है ये 40 है तो 110, तो बचा कुछ आ जाएगा 70 डिग्री, बचा कुछ आ जाएगा 70 डिग्री। क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या ये बात समझ में आ रही है? हाँ सर। बस इस इंफॉर्मेशन को थोड़ा और स्मार्टली यूज में लेते हैं, थोड़ा और स्मार्टली यूज में लेते हैं। ये हमारे पास कितना आ रहा है दोस्त? सर ये हमारे पास आ रहा है 70 डिग्री, ये हमारे पास कितना बेटा 50 डिग्री। तो हमें पता है कि जो 70 होता है sum of sum of opposite interior होता है, तो भैया 50 कितना रख ले कि 70 आ जाए, 20 रख लेंगे भैया। अगर ये 20 है तो इसका लीनियर पेयर कितना आएगा, लीनियर पेयर कितना आएगा सर, लीनियर पेयर बड़े प्यार से दे देगा 160, और ये हो जाएगा बेटा जो रिक्वायर्ड एंगल है उसके बराबर। कभी भी एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के इस question को गलत मत कर देना, क्योंकि आपके टाइप ऑफ पॉलीगन के ऊपर सारी कहानी चलती है। जो sum of sum of all interior angle of triangle या आप sum of all interior of polygon जो लगाते हो बेटा, वो किस पे चलता है, ये बात याद रखना है, किस टाइप के पॉलीगन के ऊपर एप्लीकेबल होता है। चलिए अब पैरेललोग्राम की कुछ बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात को यहां पे समझते हैं, और हर साल जो आपके एग्जाम में सवाल बनते हैं बेटा वो कहीं ना कहीं यहीं से बनाए जाते हैं। सुनना क्या लिखा है, अभी हमने एक theorem भी पढ़ा, क्या लिखा theorem ये पढ़ा कि सर अगर मान लो हवा में ऐसे दो साइड्स हो, दो साइड्स हो, अगर ये पैरेलल भी हो और लगे हाथ कैसे हो, आपस में इक्वल हो, तो इससे बनने वाला जो कुछ भी quadrilateral होगा वो कैसा होगा, वो एक पैरेललोग्राम ही आएगा, वो एक पैरेललोग्राम ही आएगा। इसी बात को यहां पे लिखा गया, in a quadrilateral if any pair of sides is equal and parallel then it must be a parallelogram only। Square और Rhoumbus जो होते हैं इसके स्पेशल केसेस होते हैं पैरेललोग्राम के, तो भैया ये ऑटोमेटिकली क्या होंगे, ये ऑटोमेटिकली कंसीडर किए जाएंगे। It makes the other pair of opposite sides equal and parallel. बहुत ऑब्वियस सी बात है भैया, रेक्टेंगल में, स्क्वायर में या Rhoumbus में क्या हो जाएगा भैया कि ऐसी चीजें प्रॉपर्टी होती है, ऐसी प्रॉपर्टी होती है स्क्वायर और Rhoumbus में कि भैया क्या होता है, चारों के चारों साइड सेम, तो भैया बाय डिफॉल्ट बाकी के दो साइड सेम। तो ये हमारे पास एक पैरेललोग्राम से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंडीशन आया क्या कि हवा में दो साइड ऐसे जो इक्वल लेंथ के और पैरेलल है, तो इससे बनने वाला जो कुछ भी हमारे पास पॉसिबल quadrilateral होगा वो सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होगा। इससे बहुत सारे बेहतरीन उम्दा से सवाल आपके एग्जाम में हर साल पूछे गए। सुनिएगा क्या होता है, लिखा है कि A B parallel to D है। क्या दोस्त, A B parallel to D है। अब देखना इस सवाल को, देखो कितना खूबसूरती से हम लोग सॉल्व करेंगे। A B parallel to D है, हाँ भैया ये इसके पैरेलल बोल दिया, ये इसके पैरेलल बोल दिया, ठीक है भैया, और साथ में A B equal to D है। आपको आइडिया लग गया कि मैं क्या करने वाला हूं। सर यहां पे आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, इससे एक हमारा quadrilateral बना लेना है और इस quadrilateral को बड़े प्यार से बोल देंगे कि सिर्फ और सिर्फ पैरेललोग्राम होगा। क्या दोस्त, सिंस ए बी जो है वो पैरेलल टू डी है और लगे हाथ लगे हाथ A B equal to DE है, देयरफॉर क्या लिख पाएंगे बेटा, देयरफॉर हम ये बात लिख पाएंगे, ये बात बड़े प्यार से लिख पाएंगे क्या कि sir A B E D must be a parallelogram, A B E D must be a parallelogram. भैया ये पैरेललोग्राम ही होगा। अगर ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है तो क्या ए डी और बी इक्वल होंगे? Yes sir, A D will be equal to BE और लगे हाथ ए डी जो होगा वो पैरेलल टू बीई होगा। ये इंफॉर्मेशन हमने नोट कर लिया, ये इंफॉर्मेशन हमने नोट कर लिया एज इंफॉर्मेशन वन।
क्या ये बात आपको समझ में आई बेटा कि हवा में कहीं भी दो पेयर ऑफ साइड ऐसे हो जो पैरेलल भी हो और लगे हाथ इक्वल हो, तो इससे बनने वाला quadrilateral सिर्फ और सिर्फ पैरेललोग्राम होता है। अभी हमने ये बात अच्छे से डिस्कस की। थोड़ा और इंफॉर्मेशन को आगे समझते हैं कि और क्या-क्या बातें दी गई हैं। तो और बातों में समझ रहे हैं कि भैया लिखा है कि एसी पैरेलल टू डीएफ है। क्या है दोस्त कि सर ये जो एसी है, ये जो एसी है ये इस डीएफ के पैरेलल है, इस डीएफ के पैरेलल है। हाँ भैया इसके पैरेलल है, ठीक है। AC इक्वल टू डीएफ भी है, बहुत बढ़िया। तो इससे बनने वाला, इससे बनने वाला quadrilateral जो है ये वाला बेटा, ये वाला जो quadrilateral है कैसा हो जाएगा, कैसा हो जाएगा सर? ये हो जाएगा एक पैरेललोग्राम, साक्षात पैरेललोग्राम होगा। क्या कह दिया भैया? AC parallel to DF, also, also AC जो है वो पैरेलल टू डीएफ है and AC equal to DF भी दिया हुआ है। तो इससे बनने वाला, इससे बनने वाला, इससे बनने वाला देयरफॉर क्या हो जाएगा कि सर इससे बनने वाला जो हमारे पास quadrilateral है वो एक पैरेललोग्राम होगा। इससे क्या बनना है बेटा? ए सी एफ डी। क्या बन रहा है दोस्त? ए सी एफ डी जो होगा वो क्या हो जाएगा दोस्त? सर ये हो जाएगा must be a parallelogram, must be a parallelogram. अगर ये पैरेललोग्राम निकला, अगर ये पैरेललोग्राम निकला तो क्या बोल पाएंगे दोस्त कि sir AD equal to C F. क्या लिख पाएंगे दोस्त? AD equal to C F और साथ में, साथ में AD parallel to C F. चलिए इंफॉर्मेशन दूसरी लिखते हैं बेटा, इंफॉर्मेशन ये दूसरा लेते हैं। अब यहीं पे आपका 99% question सॉल्व हो चुका है, आपने बस इतनी सी बात लिख ली है। तो क्या है आगे और कर सकते हैं बेटा? सर आगे हम यहां से बहुत बेहतरीन सी एक चीज कैलकुलेट करेंगे, उस चीज को मैं यहां पे दिखाता हूं। क्या लिख सकते हैं बेटा? एडी एडी तो B इक्वल टू सी एफ लिख सकते हैं क्या? BE equal to C F लिख सकते हैं क्या? हाँ भैया लिख सकते हैं। चलिए यहां से इस इंफॉर्मेशन को लिखता हूं बेटा। एडी जो है वो पैरेलल टू बीई है, यही एडी है वो पैरेलल टू सीएफ है। तो भैया पैरेलल का पैरेलल पैरेलल, तो इस इंफॉर्मेशन से मैं क्या कंक्लूड करूंगा कि सीएफ जो होगा वो पैरेलल टू बीई होगा। क्या बात है। B, B equal, okay wait wait wait, equal to का साइन लगाना था यहाँ पे, यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगाना था, मैं छोटा सा गलती कर गया। B इक्वल टू सी एफ था यहाँ पे और यहाँ पे B parallel to C F है। अब इस बात को इस पूरे फिगर में ढूंढते हैं कि कहां पे दिया गया। इस बात को इस पूरे फिगर में क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि एग्जैक्टली ये दिया कहां पे। हमारे पास दिया B equal to C F. क्या दिया बेटा? B equal to C F. तो इस चीज को मैं यहां पे ड्रॉ करता हूं।
कि भैया ये आपस में कैसा है, इक्वल है, ये आपस में कैसा है दोस्त, इक्वल है, और लगे हाथ ये आपस में पैरेलल भी है। तो इससे जो कुछ भी बनेगा अपना वो क्या हो जाएगा सर, वो सिर्फ और सिर्फ इकलौता पैरेललोग्राम होगा। बना के देखते हैं बेटा, इसको मैंने इससे ज्वाइन किया, इसको इससे ज्वाइन किया, ये पॉइंट क्या था बी, ये पॉइंट क्या था ई, ये पॉइंट क्या था सी, और ये पॉइंट क्या था एफ। क्या लिख पाओगे दोस्त? सर वही जो बोल रहा है, बीसी पैरेलल टू ईएफ, और साथ में बेटा क्या कि अब ये इकलौता पॉसिबल क्या होगा, इस इंफॉर्मेशन से क्या लिख पाएंगे बेटा, only possible, only possible if क्या भैया कि बीसीएफई, बीसीएफई क्या हो, एक पैरेललोग्राम हो, is a parallelogram. भैया अगर ये पैरेललोग्राम है तो बाय डिफॉल्ट अगर ये वाली साइड पेयर इक्वल और साथ पैरेलल है तो बीसी पैरेलल टू ईएफ होगा। देयरफॉर, देयरफॉर बीसी जो होगा वो पैरेलल हो जाएगा बेटा क्या, बीसी जो होगा, बीसी वाला ये वाली लाइन वो ईएफ के पैरेलल होगा, हाँ सर, और साथ में बीसी इक्वल टू ईएफ भी होगा, हाँ सर। ये तो पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी है, यही प्रूव करना था दोस्त। देख रहे हो क्या कर रहा है, एक इंफॉर्मेशन से एक पैरेललोग्राम बना रहा है, यहां पे डेटा लिखवा लिया, दूसरे इंफॉर्मेशन से दूसरा पैरेललोग्राम बना रहा है, यहां पे डेटा निकलवा लिया, और इन दोनों डेटा को कंबाइन करके एक तीसरा इंफॉर्मेशन निकलवा के और उससे भी जो रिजल्ट चाहिए वो यहां पे निकालना पड़ रहा है। तो इस तरीके से कॉम्प्लेक्सिटी लेवल को क्या किया गया, cbse में फ्रेम किया गया। चलिए भैया फाइनली पहुंचते हैं वहां पे जहां पे हमें पहुंचना चाहिए था, and this is all about your mid point theorem. देखो यार इस थ्योरम को लेके काफी सारे बच्चों के अलग-अलग परसेप्शन है कि सर क्या ये हमें रटना पड़ेगा, सर क्या एग्जाम में हमारे साथ प्रूफ भी पूछा जाएगा। तो बता दूं दोस्त कि मिड पॉइंट थ्योरम का प्रूफ काफी बार पूछा भी गया है और मैं वादा कर रहा हूं कि इसको बहुत ज्यादा आसान करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। पहले तो ये समझते हैं कि मिड पॉइंट थ्योरम है क्या। मिड पॉइंट थ्योरम बोलता है कि एक ट्रायंगल के अंदर, एक ट्रायंगल के अंदर अगर, अगर इसके किसी भी दो साइड, किसी भी दो साइड, मान लो एक साइड आपने ये वाला लिया और एक ये वाला साइड लिया दोस्त, एक आपने ये वाला साइड ले लिया, किसी भी दो साइड के मिड पॉइंट से, मिड पॉइंट से, किसी भी दो साइड के मिड पॉइंट से दोस्त, मान लो इस साइड का ये वाला मिड पॉइंट है और इस साइड का ये वाला मिड पॉइंट है, अगर इससे इन दोनों पॉइंट से एक लाइन पास करे, एक लाइन ऐसे खींच दी जाए भैया, इनको मिलाते हुए एक लाइन ऐसा खींच दिया जाए, तो बोलना क्या चाह रहा है दोस्त कि ये जो लाइन होगा डीई गारंटी से बीसी के पैरेलल होगा। डी क्या हो जाएगा दोस्त, वो बीसी के पैरेलल होगा। बोलना चाह रहा है कि डीई जो होगा वो पैरेलल टू बीसी होगा और लगे हाथ डीई की जो लेंथ आएगी वो आ जाएगी हाफ ऑफ बीसी। ये आपका बोलता है क्या दोस्त, मिड पॉइंट थ्योरम। लिखा भैया the line segment joining the mid point of any two sides भैया of a triangle is parallel to the third side, is parallel to the third side and equal to half of it.
एक बार और समझाता हूं दोस्त, अच्छे से सुनना कि भैया एक ट्रायंगल के अंदर, दिमाग लगाइएगा इसको थोड़ा सेपरेटली मैं ड्रॉ करके और अच्छे से बताता हूं कि एक ट्रायंगल के अंदर मान लो आपने ये वाली साइड ले ली दोस्त, ये वाली साइड आपने उठा लिया और एक और ये वाली साइड उठा ली दोस्त, आपने ये वाली साइड उठा ली, तो बोला कि इन दोनों साइड के मिड पॉइंट से, मान लो पहले वाले साइड का मिड पॉइंट यहां पे था, दूसरे वाले साइड का मिड पॉइंट यहां पे था, अगर इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए एक लाइन खींच दो तो बोला कि भैया ये जो लाइन खींचोगे ये इन दोनों लाइन को छोड़ के, ये जो दो साइड्स इसको छोड़ के तीसरे वाले साइड के पैरेलल होगी, और लेंथ में ये जो लेंथ आ रही भैया, ये जो डीई आ रही है, इस लेंथ बीसी का आधा भी होगा। तो क्या बोला कि भैया डीई जो आएगा वो पैरेलल टू बीसी होगा और साथ में इसके थर्ड वाली साइड के मेजरमेंट में आधा भी होगा, यानी DE must be equal to half of BC. ये बोलता है आपका क्या, मिड पॉइंट theorem. अगर इसके प्रूफ की बात करें तो चलिए भैया प्रूफ भी समझ लेते हैं। तो देखो यार बहुत छोटा सा कंस्ट्रक्शन करना होता है। मिड पॉइंट theorem जब भी आएगा आपको बस इतनी सी बात याद रखनी है कि क्या करना है, इस लाइन डी को थोड़ा आगे तक बढ़ा लेते हैं, थोड़ा आगे तक बढ़ा लेते हैं भैया, कहां तक, such that DE equal to DE equal to EF. भैया ये जितना लेंथ है डीई उतना ही लेंथ ईएफ, ये क्या करते हैं थोड़ा आगे बढ़ा लेते हैं। इतना सा काम किया बेटा हमने, डी को एफ तक बढ़ा, जैसे D equal to EF, बस इतना सा काम हमने कर लिया। सर बाकी चीजें क्या करें, बाकी चीजें क्या करें, आपने बोला कि ये मिड पॉइंट है, ये भी हमारा मिड पॉइंट है, हाँ सर। तो सुनना यहां पे कुछ इंफॉर्मेशन को मैं थोड़ा सा और अच्छे से प्रिसाइजली समराइज करके यहाँ पे लिखने की कोशिश करता हूं, समझना कि क्या हो जाएगा इससे। क्या मस्त जबरदस्त वाला हमारे पास एक सीन आता है, सुनना क्या क्या बन सकता है इससे। ये पॉइंट ए है हमारे पास, हाँ भैया। ये पॉइंट डी है, हाँ भैया। ये पॉइंट जो है हमारे पास ये ई है, हाँ सर। ये पॉइंट हमारे पास एफ है, हाँ सर। और ये जो पॉइंट है बेटा ये क्या है, सी पॉइंट है, ये हमारे पास पॉइंट सी है, ये हमारे पास पॉइंट सी है। चलिए जो इंफॉर्मेशन हमारे पास पता है पहले तो उसको नोट करते हैं। सर आपने बोला कंस्ट्रक्शन के हिसाब से कि ये जो हमारे पास डीई है, ये जो हमारे पास डीई है उतना ही लेंथ में हमने ईएफ को क्या किया, आगे की तरफ एक्सटेंड किया, तो ईएफ उसके बराबर। इस बात को मैंने यहाँ पे नोट कर लिया दोस्त। और क्या क्या हो सकता था, और क्या क्या हो सकता था सर, इसके अलावा ई जो है एसी का मिड पॉइंट है, तो ए इक्वल टू ईसी भी होगा, ए इक्वल टू ईसी भी आएगा, हाँ सर। ये क्यों आएगा दोस्त? सर मिड पॉइंट की वजह से, मिड पॉइंट की वजह से। और सबसे जबरदस्त वाली बात जो है बेटा वो क्या है कि ये जो एंगल होगा, थोड़ा अलग कलर ले लूं, चलिए ये जो एंगल होगा दोस्त, क्या आ गया, क्या आ गया, चलिए ये जो एंगल होगा दोस्त ये इस एंगल के बराबर होगा, क्यों? वर्टिकली अपोजिट की वजह से। अब सारी बातें मैं लिखता हूं, सारी बातें लिखता हूं, क्या लिखता हूं दोस्त? इन ट्रायंगल कौन सा देखना, ADE, अच्छे से मैं लिख रहा हूं ताकि ऐसे ही कॉपी में आप लिख पाओ। A D E and triangle, देखना ऑर्डर उसी हिसाब से। ए डी ई ले लो बेटा तो कैसे लोगे, सी एफ ई लोगे, ट्रायंगल सी एफ ई लोगे, उसी ऑर्डर में लेना बेटा। क्या क्या बातें हमारे पास आ रही है सर? हमारे पास जो बात आ रही है D equal to E F, D equal to कितना आ रहा है, ई एफ आ रहा है। क्यों सर? ये हमने बाई कंस्ट्रक्शन किया हुआ है, बाई कंस्ट्रक्शन ऐसा चीज हमने कर लिया है सर। ठीक है दोस्त, और क्या क्या किया हुआ है सुनना सर। इसके अलावा हमारे पास आ रहा है angle A E D, angle A E D equal to angle C E F, C E F, C E F. क्यों भैया? वर्टिकली अपोजिट एंगल की वजह से। हाँ सर, साथ में A इक्वल टू ई सी भी होगा, A इक्वल टू ई सी भी होगा। क्यों? E is mid point, mid point of किसका भैया सर? इस एसी का मिड पॉइंट है, एसी। चलिए इस तीनों के तीनों इंफॉर्मेशन के बिहाफ पे क्या बोला जा सकता है sir? Side included angle side, ध्यान दीजिएगा, side included angle side, side included angle side, by using side included angle side congruence criteria, congruence criteria. भैया हमारे पास कुछ बेसिक बातें आएंगी, ये क्राइटेरिया हम यूज कर रहे हैं। क्या क्या आएंगे भैया कि सर अब बढ़िया वाले तरीके से लिखते हैं क्या कि triangle A E D, A E D ये हो जाएगा कॉन्ग्रुएंट किसके बेटा सर? ए का कंपैरिजन सी के साथ है तो यहाँ पे सी लेते हैं, ई का कंपैरिजन ई के साथ तो ई रहने देते हैं, डी का कंपैरिजन एफ के साथ तो ए है, सी ई एफ के कॉन्ग्रुएंट। क्या इतनी सी बात आपको अच्छे से समझ में आई दोस्त कि हमने इस वाले ट्रायंगल को इस वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करा दिया? हाँ सर आपने करा दिया। तो जो हमें इंफॉर्मेशन लिखना है उसको ले लेते हैं भैया साथ में। क्या लिखना है दोस्त इंफॉर्मेशन उसको साथ में लेते हैं। सर जो इंफॉर्मेशन हमें बाई सीपीसीटी से लिखना है वो लिखता हूं भैया। बाई सीपीसीटी क्या क्या बातें हो सकती हैं सर? बाई सीपीसीटी एक तो सीएफ जो होगा वो एडी के इक्वल होगा, AD equal to CF. हाँ सर, एंड एंड और क्या क्या हो सकता है दोस्त सर? इसके अलावा हम देखेंगे तो ADE, angle ADE equal to equal to CFE भैया हो सकता है बिल्कुल सीएफई। अच्छा ये चीज क्या दिखाना चाह रहा है? ये चीज तो सर हमारे पास दिखाना चाह रहा है कि AD parallel to CF, AD parallel to CF। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या ये दो इंफॉर्मेशन आप निकाल पाए बेटा कि एडी सीएफ के बराबर है और एडी सीएफ के पैरेलल भी है। एडी जो है वो सीएफ के बराबर है और एडी सीएफ के पैरेलल भी है। हाँ सर, बस यही से आपका 90% क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो चुका है। सुनना इस सवाल को थोड़ा सा मैं और अच्छे से रिफ्रेम करने की कोशिश करता हूं। सॉरी, इस कॉन्सेप्ट को अभी तक जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है वो कुछ ऐसी है कि ये मिड पॉइंट है, ये इसका मिड पॉइंट है, इसको हमने आगे तक बढ़ाया हुआ है, कहां तक, जितनी लेंथ है उतना ही लेंथ है। हवा में ऐसे था पूरा सीन, देखना ये पॉइंट ए था, ये पॉइंट बी था, ये पॉइंट सी था, ये पॉइंट डी था, ये पॉइंट ई था, और डी के लेंथ के बराबर हमने क्या किया, यहां पे एफ तक बढ़ा दिया। अब जब ऐसा कुछ सीन था तो हमने क्या किया, यहां पे अब जो भी कुछ था इसको मिला दिया इसे, और एक मस्त वाली बात निकल के आई कि ये जो एंगल है, ये जो एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर है। हाँ भैया, बहुत ऑब्वियस सी बात है, ये इसके बराबर है। तो जो बात निकल कर आई है सामने उसको मैं लिखता हूं क्या, कि साथ में एडी जो है वो इस सीएफ के इक्वल भी आ रहा है, ये इक्वल भी आ रहा है और पैरेलल भी आ रहा है। क्या दोस्त आ रहा है कि sir AD equal to CF and AD जो है वो पैरेलल टू सीएफ है। क्या है दोस्त, एडी पैरेलल टू सीएफ भी है। ये चीज हमने अभी निकाला दोस्त, देख लीजिएगा, AD equal to CF, AD parallel to CF. अब इस इंफॉर्मेशन को देखो कितना खूबसूरती से मैं यूज कर रहा हूं। क्या एडी की लेंथ बीडी के बराबर होगी? हाँ सर, एडी की लेंथ बीडी के बराबर होगी, since D is mid point, D is mid point. भैया डी हमारा मिड पॉइंट है तो ऐसा होगा, डी is mid point. भैया डी हमारा मिड पॉइंट है तो बड़े प्यार से लिख पाएंगे कि एडी इक्वल टू बीडी। हाँ सर, तो बीडी तो हो गया भैया सीएफ के बराबर, बहुत बढ़िया। अगर मैं इसको, इसको एडी ना लिख के पूरा पूरा एबी लिखूं काम चल सकता है क्या? मैं इसको पूरा पूरा एबी लिखूं तब भी वही होगा बेटा चीज। या अगर मैं, अगर मैं देखना एडी ना लिख के इसको पूरा पूरा एबी भी लूंगा तब भी वही लाइन होगा। हाँ सर, तब भी इसके पैरेलल होगा। अब एबी ना लेकर, अगर ये एबी ना लेकर मैं सिर्फ डीबी ले लूं तब भी काम चलेगा। हाँ सर, ले सकते हैं, ले सकते हैं, ले सकते हैं सर, डीबी भी ले सकते हैं। ये पैरेलल टू सीएफ। क्या बात, इन दोनों चीजों को थोड़ा सा समराइज करिएगा दोस्त। देखो यार, बातों का बात बात निकला दोस्त क्या कि सर एडी की जो लेंथ है वो बीडी के बराबर थी, तो बीडी इक्वल टू सीएफ निकल गया। और ये जो एडी है इसको हम एबी भी लाइन बोल सकते थे, क्योंकि देखो ये इसके पैरेलल है और ये लाइन आगे तक, यही लाइन आगे तक बढ़ी हुई है, यही लाइन हमारे आगे तक बेटा, यही लाइन आगे तक है, तो ये पूरी की पूरी लाइन हम बोल सकते हैं इसके पैरेलल। बहुत ऑब्वियस सी बात है, ये अगर इसके पैरेलल तो ये पूरी पूरी लाइन इसके पैरेलल, यानी ये जो बीडी है ये इसके पैरेलल, ये बीडी जो है इसके पैरेलल। हाँ सर, इस इंफॉर्मेशन को मैं इस फिगर के हिसाब से थोड़ा नोट करने की कोशिश करता हूं। ये वाला इसके पैरेलल भी है और साथ में कैसा है दोस्त, इक्वल भी है, इक्वल भी है, चलेगा। इसको मैं ड्रॉ करता हूं प्रॉपरली, इससे आ, क्या निकालने की कोशिश करता हूं, एक हमारे quadrilateral बनाने की कोशिश करता हूं।
अभी हमने पढ़ा कि अगर हमारा pair of opposite sides parallel है और इक्वल है तो इससे बनने वाला जो कुछ भी quadrilateral होगा वो सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होगा। क्या हो जाएगा दोस्त? सिर्फ और सिर्फ एक पैरेललोग्राम होगा। ये बी, ये सी, ये एफ, ये पॉइंट ई और ये पॉइंट कौन सा बेटा? डी, ऐसा कुछ। तो क्या बोल पाएंगे बेटा इन दोनों इंफॉर्मेशन को लिखते हुए? अब लिख पाएंगे कि बी डी एफ सी क्या हो जाएगा? B D F C will be a parallelogram. बहुत बढ़िया, ये हो जाएगा एक पैरेललोग्राम। और अगर ये पैरेललोग्राम हुआ तो बाय डिफॉल्ट बोल पाएंगे DF parallel to BC. क्या दोस्त? DF parallel to BC, या यू बोल पाएंगे सर डीएफ ना लेके डीई भी लेंगे तो काम चलेगा, डीई पैरेलल टू बीसी। आधी चीज तो आ गई भैया, क्या आधी चीज तो आ गई कि डीई को बीसी के पैरेलल प्रूफ कराना था, करा लिया। खूबसूरत सी बात। हाँ सर, और क्या क्या, और क्या क्या सर? डीएफ जो होगा वो इक्वल हो जाएगा बीसी के, DF will be equal to BC, DF will be equal to BC. हाँ सर, पैरेललोग्राम के आमने सामने के साइड सेम होते हैं। क्या डीएफ को टू टाइम्स डीई लिख सकता हूं दोस्त? क्योंकि ई तो मिड पॉइंट है। अगर सोचो ये पोर्शन इस वाले पोर्शन के बराबर है तो इस पूरे डीएफ को टू टाइम्स डीई लिख ले। हाँ सर लिख सकते हो, टू टाइम्स अगर इसको डीई भी लिखोगे चलेगा, इक्वल टू बीसी। तो भैया डीई कितना आया? हाफ ऑफ बीसी। जो जबरदस्त मस्त वाली बात हमें करनी थी वो यहां पे मिला। एक तो इंफॉर्मेशन यहां पे मिला दोस्त और एक इंफॉर्मेशन यहां पे मिला। देख लीजिए भैया, यही मिड पॉइंट theorem है, यही मिड पॉइंट theorem है दोस्त। क्या है मिड पॉइंट theorem? कि सर अगर एक ट्रायंगल में, एक ट्रायंगल में, एक ट्रायंगल में किसी भी दो साइड के मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसी डालो, एक लाइन ऐसी डाल दो भैया, मिड पॉइंट से होकर जाए तो वो लाइन गारंटी से तीसरी वाली साइड के पैरेलल, और ये जो सेगमेंट आता है डी, इस वाली बेस का आधा होता है। That's it. चलिए बहुत मजा आया। अब चलते हैं दोस्त इसके कन्वर्स पे, इसके कन्वर्स पे चलते हैं। कन्वर्स के लिए एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करना बेटा, क्या कि सीएम के पैरेलल, सीएम जो होगा वो एबी के पैरेलल ड्रॉ कर देना, बस इतना सा काम। हवा में देखो यार ऐसा था, पूरी की पूरी कहानी ऐसी थी पूरी। पहले तो इसके स्टेटमेंट पे बात करते हैं। सर स्टेटमेंट तो हमने बात ही नहीं की। स्टेटमेंट क्या बोलता है सर? स्टेटमेंट बोलता है कि एक ट्रायंगुलर फिगर में, एक ट्रायंगुलर फिगर में, एक ट्रायंगुलर फिगर में भैया क्या होता है, मान लो ये हमारे पास ट्रायंगल है एबीसी, एक ट्रायंगुलर फिगर में बोल रहा है कि अगर मान लो, अगर मान लो कि इसके किसी एक साइड के मिड पॉइंट से, इसके किसी एक साइड के मिड पॉइंट से मान लो हमने कोई लाइन ऐसी पास की जो इसके तीसरे वाली साइड के भैया पैरेलल आ जाए, ये आपस में पैरेलल चली गई, ये पैरेलल चली गई और मिड पॉइंट सिर्फ इतना है बेटा, तो बोला है कि गारंटी से, गारंटी से ये जो लाइन एल जा रही है इस ए बी को भी बाइसेक्ट करेगा। क्या होगा दोस्त कि इस ए बी को भी बाइसेक्ट करेगा, यानी ये जो लेंथ आएगी इस लेंथ के बराबर आनी चाहिए। यही प्रूफ करना है। ये कन्वर्स बोलता है। कन्वर्स क्या बोलता है बेटा, दोबारा बताता हूं। देखो सीधा सीधा मिड पॉइंट ये बोलता है कि एक ट्रायंगल में किसी भी दो साइड के मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन थर्ड लाइन के पैरेलल और उसके लेंथ के आधे के बराबर होगी। लेकिन कन्वर्स थोड़ा सा और पलट के बोलता है। कन्वर्स ये बोलता है कि किसी ट्रायंगल में अगर एक साइड के मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसी ले जाओ जो उसके बेस के पैरेलल हो, तो गारंटी से ये जो लाइन ले जा रहे हो वो बची खुची साइड को बिल्कुल आधे पर से इंटरसेक्ट करते हुए, बेसिकली बाइसेक्ट करते हुए जाएगा। लिखा हुआ है the line drawn through the mid point of one side of a triangle and parallel to the another side will pass या will intersect the third side, the third side at the midpoint. बिल्कुल बढ़िया बात। अब इसको प्रूफ कैसे करें, इसको प्रूफ कैसे करें, तो कुछ ऐसे करेंगे दोस्त। ये I hope कि ये स्टेटमेंट आपको याद होगा, I hope statement आपको याद होगा। एक काम करता हूं, इसका मैं कॉपी कर लेता हूं, इसकी कॉपी कर लेता हूं दोस्त, इसको कॉपी करके मैं पेस्ट कर देता हूं यहाँ पे। चलिए इसकी कॉपी करके इसको मैं पेस्ट कर लेता हूं ताकि एक बार और इसको यूज में मैं ले सकूं, इसी चीज को मैं यूज में ले सकूं। चलिए यूज में नहीं भी ले पाएंगे कोई बड़ी बात नहीं, यूज में नहीं भी ले पाएंगे कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हम इसको यूज में नहीं भी ले पाएंगे कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए मैं इस बात को इरेज करता हूं बेटा, इरेज करता हूं। I hope इस बात को समझ पा रहे हो कि मिड पॉइंट theorem है क्या। नहीं हो तो मैं सेपरेटली इसको लिख दूंगा बेटा, मिड पॉइंट theorem को सेपरेटली लिख दूंगा, ठीक है। चलिए ये बात समझ में आई दोस्त कि मिड पॉइंट theorem बोलता है क्या? मिड पॉइंट theorem बोलता है कि अगर एक ट्रायंगल के मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसी खींचो जो उसके बेस के पैरेलल हो, तो गारंटी से ये बची खुची तीसरी लाइन को ऐसे उसके मिड पॉइंट से इंटरसेक्ट करते हुए जाएगी। सर समझ में आया? चलिए इसके इसके प्रूफ पे चलते हैं। तो हमें एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन क्या करना है दोस्त, कंस्ट्रक्शन ये करना था कि एक पॉइंट सी से एक लाइन ऐसा खींचो, ये लाइन ऐसा खींचो सीएम, एक लाइन ऐसा सीएम खींचो जो कैसे बेटा, कैसा हो सर, इस वाले लाइन के पैरेलल, इस वाली लाइन के पैरेलल। बस इतना सा काम करना था, बस इतना सा छोटा सा काम करना था। और ये हवा में है तो भैया क्या करेंगे, इसको आगे बढ़ा देंगे, इसको आगे बढ़ा देंगे, इसको आगे बढ़ा देंगे, that's it. चल तो मैं क्या करता हूं, इसके मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसा खींचता हूं, एक लाइन ऐसा खींचता हूं, भैया जाते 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 थर्ड पॉइंट को भी कहीं से काट के निकला होगा। ये थर्ड लाइन है बेटा, इसको याद रखना, ए बी हमारा थर्ड लाइन है। इसके मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसा खींचा, एक लाइन ऐसा खींचा जो थर्ड लाइन को किसी पॉइंट पे काट के जा रहा है। हमें प्रूव करना है कि A equal to E B हो जाए तो मजा आ जाए। अभी जो बात हमें पता है वो क्या बेटा, कि sir draw a line, draw a line through F, through F such that, such that F is, F is midpoint, midpoint of AC, of AC. भैया मिड पॉइंट एसी का है तो कैसे ड्रॉ करना है सर? इस तरीके से ड्रॉ करना है कि ये वाला, ये वाला इसके पैरेलल हो। यही बात लिखा हुआ है कि converse of mid point theorem बोलता है कि सर अगर मान लो एक साइड के मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसी खींचो जो बेस के पैरेलल हो, तो इतनी सी बात तो नोट ही कर लेते, इतनी सी बात तो नोट ही कर लेते क्या कि एफ ई जो है वो पैरेलल टू बीसी है, ऑल्सो एफ ई जो है वो पैरेलल टू बीसी है। हाँ भैया ये इतना इंफॉर्मेशन दे दिया गया, इतना इंफॉर्मेशन दे दिया गया। सुनना सुनना, यहां से ना एक छोटा सा काम कर, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन इस वाली लाइन के पैरेलल है। हाँ सर थोड़ा सा अच्छे से ड्रॉ करता हूं। सर आपने बोला कि ये वाली जो लाइन है बेसिकली ये पूरी पूरी लाइन, बेसिकली ये पूरी पूरी लाइन इस पूरी पूरी लाइन के कैसा है, पैरेलल है। तो हमें पता है कि ये जो एंगल आएगा दोस्त, ये जो एंगल आएगा वो इस वाले एंगल के बराबर होगा। क्यों? करस्पॉन्डिंग एंगल की वजह से। हो सकता है बराबर, हाँ हो सकता है सर, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर गारंटी से होगा। नोट करता हूं। Now ED parallel to BC है, ED parallel to BC, therefore इसीलिए क्या हो जाएगा दोस्त सर, इसीलिए हमारे पास एक इंफॉर्मेशन निकल के आएगी क्या कि सर अब निकल के आएगी कि सीबीए एंगल सीबीए जो होगा ये इक्वल हो जाएगा बेटा किसके सर, ये हो जाएगा एफईए के, एफईए के। चलिए इस बात को नोट करके रखिएगा दोस्त, इस बात को नोट करके रखिएगा। हाँ सर ये बात हमने नोट करके रख ली, बहुत बढ़िया। और क्या क्या बातें नोट कर सकते हैं, और ज्यादा कुछ नोट नहीं करना है। अब यहां से ना एक बहुत स्मार्टली मैं क्या करता हूं, एक छोटा सा फिगर बनाने की कोशिश करता हूं। सुनना कैसा फिगर, नहीं नहीं नहीं, थोड़ा सा ये बड़ा बन गया, थोड़ा सा बड़ा बन गया, छोटा सा ही बनाना था, ऐसा वाला, ऐसा वाला। ये पॉइंट है अपने पास ए, ये पॉइंट अपने पास ई, यहाँ पे पॉइंट अपने पास है बेटा कौन सा, एफ है, और ये पॉइंट अपने पास डी है। क्या लग रहा है दोस्त, क्या लग रहा है सर? अभी आपने बोला कि ए बी जो है, ए बी जो है वो पैरेलल टू सीएम है, वो पैरेलल टू सीएम है। A B parallel to CM हमने ड्रॉ किया था। हाँ सर ये आपने ऑलरेडी यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रखी है कि CM parallel to AB draw किया था। तो आपको नहीं लगता दोस्त, आपको नहीं लगता कि अगर ऐसा कुछ है तो ये वाला एंगल जो होगा, ये वाला जो एंगल होगा इस वाले एंगल के बराबर होगा। ये काम करेगा ईडी एज अ ट्रांसवर्सल, तो अल्टरनेट इंटीरियर की वजह से हो जाएगा सेम टू सेम। चलिए मस्त जबरदस्त सर काम आया। ये वाला एंगल हो गया भैया इस वाले एंगल के बराबर। क्या इतनी सी बात समझ पाई, क्या इतनी सी बात समझ में आई? हाँ भैया, कि ये वाला एंगल हो जाएगा इस वाले एंगल के बराबर। और इस बात को मैं यहां पे लिख लेता हूं क्या कि एईडी एंगल एईडी जो होगा एंगल ए ई डी जो होगा वो बराबर हो जाएगा किसके बेटा, सी डी एफ के, सी डी एफ के। अच्छा अगर मैं इसको ए ई डी ना लिख के ए ई एफ लिखूं चलेगा? हाँ सर, तो यहाँ पे ए डी ना लिख के इसको ए ई एफ भी लिखोगे तो चलेगा सर, इसको ए ई एफ भी लिख लूंगा तो चलोगे दोस्त, चलेगा? हाँ सर दौड़ेगा, देख लेना बेटा। A E F equal to F D C, F D C या सी डी एफ लिख दो चलेगा, सी डी एफ लिख दो चलेगा, हाँ सर चलेगा। एफ ई ए क्या है दोस्त, एफ ई ए बोलो या ए ई एफ बोलो सेम चीज है बेटा। इसको थोड़ा सा सही से लिख लेता हूं, सीक्वेंसिंग थोड़ी गड़बड़ होगी। देखो एफ ई ए बोलो या ए ई एफ बोलो और अच्छा रहेगा, ए ई एफ बोलता तो थोड़ा अच्छा लगता, अगर मैं इसको ए ई एफ बोलता तो थोड़ा सही लगता, क्योंकि मैंने वहां पे भी ए ई एफ ही लिया हुआ है दोस्त, वहां पे भी ए ई एफ लिया हुआ है। हाँ सर देखना ए ई एफ और ए ई एफ दोनों में सेम आ गया, दोनों में सेम आ गया गुरुजी, हाँ सर। तो ये ले लिया बेटा क्या इंफॉर्मेशन नंबर सेकंड। क्या कर सकते हैं बेटा, from first and second, from first and second क्या लिख पाओगे बेटा कि ए ई एफ और ए ई एफ दोनों में सेम है, A this much will be equal to C B A कितना बराबर हो जाएगा बेटा, C B A equal to angle C D E, C D E, C B हो गया बेटा किसके, सी डी ई के बराबर। क्या हो गया दोस्त कि सी बी ए जो हो जाएगा, सी बी ए जो हो जाएगा वो सी डी ई के बराबर, सी डी ई के बराबर। मतलब, मतलब ऐसा कुछ हो रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है दोस्त, देखिएगा ये बी है, ये सी है, ये ई है, यहाँ पे पॉइंट एफ है, ये पॉइंट हमारे पास डी है, और जो बचा खुचा एक्सटेंडेड में भी दिखा दे रहा हूं कि क्या होता है एग्जैक्टली सीन। ऐसा कुछ हो रहा था, ऐसा कुछ हो रहा था सीन, ऐसा कुछ हो रहा था दोस्त, देखिएगा ज्यादा कुछ नहीं था। हमारे पास जो इंफॉर्मेशन आई है, हमारे पास जो इंफॉर्मेशन आई है वो इंफॉर्मेशन ये बोलना चाह रहा है क्या कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर है। हाँ सर, हाँ सर, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर है, ये बात तो हम गारंटीड बोल सकते हैं। क्या ये बात समझ में आई? हाँ सर। चलिए तो देखो यार इतना सफिशिएंट तो अभी है नहीं। एक पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं तो बहुत क्रिस्टल क्लियर आइडिया इतना तो लग गया कि बी सी डी ई जो होगा ये एक पैरेललोग्राम होगा। क्या हो जाएगा दोस्त, ये एक पैरेललोग्राम हो जाएगा। लेकिन, लेकिन क्या सर इतनी कहानी सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है? नहीं। चलिए भैया और क्या क्या लगा सकते हैं इंफॉर्मेशन, और क्या क्या लगा सकते हैं। अभी तक जो बात हमारे पास समझ में आई है वो आई है साइड इस वाली साइड के बराबर, हाँ सर।
ये एंगल इस वाले एंगल के बराबर, काश ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर होती तो मजा ही आ जाता, तो मजा ही आ जाता। चलिए भैया, नई इंफॉर्मेशन है, कोई बड़ी बात नहीं। अगर ये इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है तो कोई बड़ी बात नहीं है। क्या कर सकते हैं दोस्त, क्या कर सकते हैं सर? इंफॉर्मेशन को और थोड़ा प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करने की कोशिश करेंगे, that's it. Information को क्या करेंगे, थोड़ा और प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करने की कोशिश करेंगे। अभी तक जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है बेटा, क्या आई है कि सर हमारे पास सीबीए जो है, सीबीए जो है, सीबीए जो है वो किसके बराबर आया है दोस्त? वो आया हमारे पास बड़े प्यार से सीडीएफ के बराबर। चलिए भैया कुछ और बेसिक बातें और हम निकाल लेते हैं, क्या क्या निकाल सकते हैं सुनिएगा। देखो यार, हमने जो कंस्ट्रक्शन किया ना वो किया सीएम पैरेलल टू एबी। क्या किया दोस्त? सीएम पैरेलल टू एबी। ठीक है sir, CM parallel to AB किया हुआ है। अच्छा, और क्या क्या बातें अभी हमने निकाली है? AEF parallel equal to CDF निकाला है क्या? AEF, yes sir, CDF के बराबर हमने निकाल लिया है। तो क्या यहां पे, यहां पे दोनों ट्रायंगल को यहां पे बड़े प्यार से हम क्या दिखा सकते हैं सर? यहां पे दोनों ट्रायंगल को हम बड़े प्यार से, जो छुटकू से ट्रायंगल दिख रहे हैं ना बेटा, एईएफ और सीडीएफ, इन दोनों को हम बड़े प्यार से कैसा दिखा सकते हैं? कॉन्ग्रुएंट। लेकिन सर इसके लिए कुछ काम करना पड़ेगा। अच्छा, एएफई किसके बराबर बेटा? एएफई की बात करें तो सर ये सीएफडी के बराबर है। हाँ सर। एईएफ की बात करें दोस्त, एईएफ की बात करें तो सर ये हमारे पास एईएफ जो है वो सीडीएफ के बराबर है। हाँ सर। अच्छा, ए इक्वल टू अगर हम सीडी प्रूफ कर दें तो मजा आ जाए। क्या दोस्त? A equal to CD, A equal to CD proof कर दे तो मजा आ जाए। अगर A equal to CD proof कर दे ये वाला पोर्शन इसके बराबर, तो सर काम ही बन जाए, तब तो काम ही बन जाए गुरुजी, तब तो मजा ही आ जाएगा। देखते हैं ये बात हम प्रूफ कर पाते हैं कि नहीं, ये बात हम प्रूफ कर पाते हैं कि नहीं। अगर ये वाला इसके पैरेलल है तो देखना यार, बेसिकली ये कहना चाह रहा है कि ये एंगल इस वाले एंगल के बराबर। इस छोटकू ट्रायंगल को इस छोटकू ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कराने के लिए एंगल इंक्लूडेड साइड, भैया इंक्लूडेड साइड का खेल चलेगा। अब सर ये बराबर कैसे करें? A equal to C D बराबर, मैं थोड़ा स्क्रीन से साइड होना देखिएगा कि A equal to C D हमें प्रूफ करानी है, तो इसको कैसे कराएं? करा सकते थे, करा सकते थे बेटा, कैसे सुनना, कैसे सुनना कि सर आपने यहां पे कंस्ट्रक्शन जो किया है वो किया CD parallel to EB, CD parallel to EB आपने कर दिया है। ये जो सीडी है या सीएम है ये पैरेलल टू आपने एबी कर दिया है, तो भैया ये वाली साइड इसके पैरेलल, बाय डिफॉल्ट ईएफ जो था वो बीसी के पैरेलल, तो मिला जुला के ये जो हमारे पास ईबी सीडी है एक पैरेललोग्राम तो होना ही चाहिए था। हालांकि इस इंफॉर्मेशन को अच्छे से मैंने लिखा नहीं है, बट दोबारा से लिख देता हूं, दोबारा से मैं लिख देता हूं। ये सीएम पैरेलल टू एबी का क्या सेंस है भैया? सीएम पैरेलल टू एबी में जो काम की चीज है उसको उठाता हूं।
C D parallel to E B. इस बात को मैं यहां पे लिख देता हूं, क्या सी बी जो होगा वो पैरेलल टू ई बी। हाँ सर, ये हमारे पास इंफॉर्मेशन इससे निकल के आई। देख रहा, सीएम का छोटा सा पोर्शन सीडी लिया, एबी का पोर्शन पोर्शन ईबी ले लिया, ठीक है भैया। और एक चीज और जो हमारे पास निकल कर ऑलरेडी आ रही है, जो बोल रहा है इंफॉर्मेशन में, गिवन जो है, यहाँ पे गिवन जो बात है उसको भी लिख देता हूं। सर गिवन जो है वो हमारे पास है कि ये जो ईएफ है वो पैरेलल टू बीसी है। क्या है दोस्त, ईएफ है वो पैरेलल टू बीसी है। या अगर किसी बात को थोड़ा आगे लिखूं कि ईएफ ना लिख के अगर मैं इसको ईडी लिख दूं तो चलेगा, ईडी पैरेलल टू बीसी। इन दो बातों से, इन दो बातों को अगर मैं यहां पर लिखने की कोशिश करूं तो ऐसा लग रहा है कि सर एक फिगर ऐसा बन रहा है कुछ, एक फिगर ऐसा बन रहा है कुछ। क्या बन रहा है कि सर ये वाली साइड इस वाली साइड के पैरेलल, ये वाली साइड इस वाली साइड के पैरेलल। देखिएगा ऐसा ही कुछ बन रहा है दोस्त, देख लीजिएगा। ये बी है, ये सी है, ये डी है और ये कौन सा पॉइंट है बेटा, ये ई है। ऐसा कुछ हमारे पास बन रहा है, देख लीजिए बेटा। क्या ईडी पैरेलल टू बीसी, हाँ भैया, और सीबी जो है पैरेलल टू ईबी है। Wait wait wait, CD parallel होगा, सीडी होगा, यहाँ पे सीडी होगा, my mistake, ये सीडी है, थोड़ा सा अच्छे से लिख लेता हूँ। ये सीडी है बेटा, ये सीडी है पैरेलल टू ईबी। बहुत गलतियां हो रही हैं, बहुत गलतियां हो रही हैं, थोड़ा अवॉइड करते हैं कि सीडी पैरेलल टू ईबी, ये तो हमने सर बाई कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी किया हुआ है। तो ये एक पैरेललोग्राम होगा। क्या हो जाएगा दोस्त, ये एक पैरेललोग्राम हो जाएगा। तो क्या अभी इस मोमेंट पे CD इक्वल टू ईबी लिख सकते हैं? हाँ सर, इस मोमेंट पे क्या लिख सकते हैं दोस्त, CD इक्वल टू ईबी। बहुत बढ़िया, CD इक्वल टू ईबी लिख सकते हैं बेटा, हाँ लिख सकते हैं। CD इक्वल टू ईबी लिख सकते हैं, हाँ भैया लिख सकते हैं। अब देखो यार, जो गेम अभी हमने इस वाले के लिए कर रहे थे, अब ऐसा नहीं करेंगे, दिमाग लगाएंगे। हमने इस गेम में पूरी कहानी को थोड़ा पलटते हैं और इसको ना रिफ्रेम करने की कोशिश करता हूं। जो पूरी कहानी कुछ ऐसी है कि एक ट्रायंगल के अंदर अगर किसी एक साइड के मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसी खींचो, एक लाइन ऐसी खींचो, एक लाइन ऐसी खींचो, जो क्या करे भैया, ये लाइन जो हो इस वाले के पैरेलल हो, तो भैया गारंटी से A F equal to F C proof कर दे तो काम बन जाए, A F equal to F C proof कर दे तो काम बन जाए। अभी तक जो हमारे पास आया बेटा, ई हमारा मिड पॉइंट है किसका, ए बी का। लिख देता हूं यहां पे, since E is mid point of mid point of A B, इसलिए क्या हो जाएगा दोस्त, इसलिए हमारे पास हो जाएगा E B equal to A, E B equal to A. अच्छा, ये जो ई बी है ना बेटा, ई बी है वो ऑलरेडी सी डी के बराबर हो चुका है, वो ऑलरेडी सी डी के बराबर हो चुका है, therefore C D equal to A. चलिए एक और मस्त वाला इंफॉर्मेशन निकला। अब मैं क्या करता हूं, यहां पे इस पूरे के पूरे सिनेरियो को चेंज करता हूं।
जो इंफॉर्मेशन अभी हमने निकाला और जो इंफॉर्मेशन हमें पता है उस पर काम करते हैं। ये है पॉइंट ए, ये पॉइंट है ई, ये पॉइंट है एफ, ये पॉइंट है डी और ये पॉइंट अपने पास क्या बेटा सी। ऐसा है, देखना सी डी जो है वो ए के बराबर है, हाँ सर। ये सी डी जो है वो ए के बराबर, हाँ सर, ये ऑलरेडी हमने प्रूफ कर लिया, इसको मैंने मार्क कर दिया। और दो चीजें हमने निकाला था बेटा, क्या सुनना सर, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर या ये वाला एंगल इसके बराबर, तो ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, ऑलरेडी मैंने मार्क कर लिया हुआ है। चलिए भैया कौन सी वाले बेटा, ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है, ध्यान से देखिएगा बेटा, ये वाला एंगल ऑलरेडी इसके बराबर हमने लिख लिया दोस्त, क्योंकि देखो ये दिया हुआ है, ये वाला एंगल इसके बराबर, हाँ सर लिख लिया हुआ आपने, ये वाला एंगल इसके बराबर। एक और एंगल की बात चल रही थी, एक और एंगल की बात चल रही थी, उसको भी नोट कर लीजिएगा, उसको भी नोट कर लीजिएगा, कौन सा बेटा सर, इसके अलावा ये व्हाइट वाला इस व्हाइट वाले के बराबर, तो भैया ये व्हाइट वाला इस व्हाइट वाले के बराबर, देखिए खत्म कहानी, यहीं से बन गया बेटा क्या कि हमारे पास ट्रायंगल दो हैं, triangle A E F, A E F and triangle, and triangle C D F, C D F में हमारे पास दिखने लग रहा है भैया एंगल साइड एंगल, तो ए एस ए क्राइटेरिया लगाना है, इस बात को हम यहाँ पे लिख लेते हैं बेटा, कौन सा लगाना है, ए एस ए क्राइटेरिया ही लगाना है सर, ये दिखने लगा है। कौन सा एंगल बेटा सर, ये वाला एंगल, यानी E A F, E A F must be equal to क्या बेटा, F C D, F C D, हाँ भैया। साथ में बेटा A equal to C D already हमारे पास दिया है, A equal to C D already हमारे पास दिया है, ठीक है भैया। गुलाबी वाले के बारे में बात करें, A E F, A E F ही लिया था क्या, okay okay okay, my mistake. अगर हमने ए ई एफ लिया बेटा तो ये हमने लेना था C D, C D F, C D F, ठीक है भैया ले लिया, सी डी एफ लेना था, एफ सी डी नहीं लेना था, सी डी एफ लेना था, सी डी एफ लेना था, हाँ सर। येलो वाले की बात करें, E A F, E A F, E A F, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, ए ई एफ अलग है बेटा, मैं इसको थोड़ा और अच्छे से लिखता हूं। पहले देखो मैं इस पर्पल वाले की बात कर रहा हूं बेटा, तो ये ए ई एफ क्या बेटा, ए ई एफ इक्वल टू ये पर्पल वाला यानी C D F, C D F, ठीक है भैया। A equal to C D है, A equal to C D है, हाँ सर। अब ये येलो वाले की बात करें बेटा, E A F, E A F equal to yellow वाला देखते हैं बेटा क्या है, डी सी एफ है, डी सी एफ है, डी सी एफ है हमारे पास, क्या है दोस्त, डी सी एफ है। ये ए एस ए क्राइटेरिया से क्या बोल पाएंगे कि ये दोनों के दोनों ट्रायंगुलर शेप हो गए भैया, कैसे कॉन्ग्रुएंट, कौन से दोनों ट्रायंगुलर शेप बेटा, देखना ए ई एफ, देखना ऑर्डर कैसे ले रहा हूं, ए ई एफ ले रहा हूं। अब देखना इनका कंपैरिजन किस किस हिसाब से करूंगा, ए का सी के साथ भैया ठीक है, ई का डी के साथ ठीक है भैया, तो बच जो गया वो एफ लिख दीजिए भैया, बच गया क्या एफ, एफ का एफ के साथ ऐसा।
तो बाई सीपीसीटी क्या होगा, बाई सीपीसीटी क्या आ जाएगा दोस्त? सर बाई सीपीसीटी आ जाएगा A F equal to F C, A F equal to F C. और ये दिखाना चाह रहा है कि F is mid point of, mid point of AC. बस काम खत्म बेटा। अब देखो यार इसको ना एक बार मैं जल्दी से शॉर्ट में रिकॉल करा देता हूं क्या हमने किया बेटा। हमने एक छोटा सा काम किया, ड्रॉ अ पॉइंट ई होगा बेटा, ई सच that ई जो है मिड पॉइंट है। मैंने यहाँ पे छोटा सा मिस्टेक किया था, ये हमें ई के बारे में लेकर चलना था, ई के हिसाब से लेकर चलना था दोस्त, ई के हिसाब से लेकर चलना था कि हमें ई से एक लाइन ऐसी खींचनी थी जो भैया क्या करे इस बेस के पैरेलल हो, यानी E F parallel to C B. F E और ई एफ दोनों एक ही चीज है, ई एफ या F E parallel to B C है भैया। हाँ ऐसा करना था, हमें प्रूव करना था अगर आपने ऐसा कुछ किया, ये वाला इसके पैरेलल भी है और ई के मिड पॉइंट तो गारंटी से एफ के मिड पॉइंट से ही पास करेगा, एफ जो होगा वो मिड पॉइंट बनेगा, उस चीज को हमने प्रूव कर लिया। चलो यार अब इसको ना सवालों में इंप्लीमेंट करते हैं। क्या आपके सिलेबस में ये वाला भी पोर्शन है बेटा इक्वल इंटरसेप्ट theorem? अगर है तो मैं कवर करा देता हूं इन शॉर्ट, अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते थे। इसका प्रूफ बहुत ज्यादा आसान है, बहुत ज्यादा आसान है। बोलता है क्या है भैया, अगर यहाँ पे तीन या तीन से ज्यादा पैरेलल लाइन है तो भैया इनके बीच का जो इंटरसेप्ट कटेगा, ये अगर मान लो ये आपस में इक्वल है तो इनके बीच का जो इंटरसेप्ट कटेगा वो भी इक्वल होगा, यानी K M equal to M N होना चाहिए था, यही प्रूव करना। चलिए इस बात को मैं करके दिखाता हूं कैसे होता। अगर सोचो, अगर सोचो, अगर सोचो सिर्फ इतने सीन को आप लेते और आपको दिख रहा है कि ये वाली साइड जो है इस वाली साइड के पैरेलल है, आपको याद आ रहा है कि ये वाली लेंथ इसके बराबर है, मतलब क्यू मिड पॉइंट पे है, और हमारे पास क्या दिया भैया, हमारे पास दिया है Q is mid point of किसका दोस्त, सर पीआर का, पीआर का मिड पॉइंट है, और साथ में देखो अगर क्यूओ जो है वो पैरेलल टू आरएन है, क्यूओ जो है वो पैरेलल टू आरएन है, तो गारंटीड इस चीज को हम यूज करें किसमें, converse of mid point theorem, converse of mid point theorem में, converse of mid point theorem में अगर हम इस चीज को यूज करें, converse of mid point theorem में अगर इस चीज को यूज करें तो क्या बोल पाएंगे दोस्त कि sir O will be, O must will be mid point of PN, O must be mid point of PN. चलिए भैया एक इंफॉर्मेशन हमने यहां से निकाला, क्या इस इंफॉर्मेशन को और आगे यूज में ले सकते हैं? देखते हैं, देखते हैं भैया। अब मैं ऐसा कुछ फिगर बना रहा हूं, ये हमारा कैसा है दोस्त, अगर ये P है वो A है और N है, तो क्या O निकला भैया क्या मिड पॉइंट इसका, तो ये इसके बराबर और साथ में ये इसके पैरेलल, तो क्या यहां से भी कन्वर्स लगा के बोल पाओगे कि ये वाला जो पॉइंट आएगा ये मिड पॉइंट ही आएगा? हाँ sir, M will be mid point, M will be mid point, यानी ये वाला पोर्शन इसके बराबर। ये तो प्रूफ कर रहा था कि अगर ये इक्वल इंटरसेप्ट है तो ये भी इंटरसेप्ट आपस में इक्वल होगा।
खत्म कहानी, खत्म कहानी, ये बन गया बेटा। ये अगर पॉइंट के है, ये पॉइंट एम और एन है, तो क्या प्रूव कर पाएंगे? ओ हमारा मिड पॉइंट है भैया और ये पैरेलल भी है, तो converse of mid point theorem से क्या हो जाएगा? K M equal to M K M N, K M equal to M N हो जाएगा। Using converse of mid point theorem, using converse of mid point theorem, converse of mid point theorem, अगर मिड पॉइंट theorem का कन्वर्स यूज करें दोस्त तो क्या हो जाएगा कि K M equal to M N, K M equal to M N हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा M is mid point, M is mid point, और एम मिड पॉइंट है इसका मतलब K M equal to M N. यही प्रूफ करना था कि इक्वल इंटरसेप्ट काटेगा, ये अगर इक्वल है तो भैया ये भी इंटरसेप्ट आपस में इक्वल होगा। चलिए सीधे यार मैं चाहता हूं कि मिड पॉइंट theorem के कुछ खतरनाक से बेहतरीन से जबरदस्त से सवाल कराने के बाद आज के सेशन को खत्म किया जाए। चलिए भैया क्या सवाल है उसको समझते हैं। लिखा है in the following figure D and E are the mid point side of A B and A C. बहुत बढ़िया भैया, ये मिड पॉइंट है, ये भी मिड पॉइंट है, तो भैया मिड पॉइंट theorem से ये कैसा हो जाएगा? इसके पैरेलल हो जाएगा, साथ में डीई जो होगा, डी क्या पैरेलल टू बीसी हो जाएगा भैया, और साथ में डीई जो आएगा वो हो जाएगा half of BC, half of BC. ये बात ऑलरेडी हमारे पास निकल के आई। क्यों क्यों निकल के आई? क्योंकि D and E are, since D and E are mid point, mid point of, mid point of A B and A C, A B and A C, therefore using mid point theorem, भैया यूजिंग मिड पॉइंट theorem से ये इंफॉर्मेशन आएगी, therefore using mid point theorem, mid point theorem क्या आ जाएगा दोस्त? ये वाला इंफॉर्मेशन जो आपने ब्रैकेट में डाला है ये आ जाएगा। सुनना, डीई की लेंथ है भैया पांच सेंटीमीटर, क्या बोला है? डीई है पांच, तो बोला भैया बीसी कितना हो जाएगा? बीसी कितना आ जाएगा भैया? बीसी तो दस सेंटीमीटर आ जाएगा, पांच गुणे दस यानी दस सेंटीमीटर। देखना यार एक कौड़ी का सवाल, बीसी कितना आ जाएगा बेटा? जस्ट उसका डबल। भैया नीचे वाला क्या होता है? नीचे वाले का हाफ अगर बीच वाला है तो भैया बीच वाले का डबल हो जाएगा, नीचे वाला खत्म, सवाल बन गया। इस सवाल को थोड़ा महसूस करना बेटा, क्या दिया कि इस फिगर में क्या इंफॉर्मेशन करेक्ट हो सकती है? सर डी हमारा मिड पॉइंट पांच पांच है, ये हमारा ई मिड पॉइंट, तो भैया सीधी सी बात है कि डीई जो होगा वो हो जाएगा बीसी के parallel, DE will be BC के पैरेलल, और साथ में क्या हो जाएगा दोस्त कि DE will be half of BC. ये मिड पॉइंट theorem बोल रहा है दोस्त, ये मिड पॉइंट theorem ही बोल रहा है, देख लीजिएगा बेटा, DE will be half of BC, खत्म, सवाल यहीं पे बन गया दोस्त, ज्यादा कुछ था नहीं यार, कुछ ज्यादा बेहतरीन से सवाल मिले तो मजा आए। चलिए भैया गूगल दी माइंड के कुछ बेहतरीन से जबरदस्त से गूगल बाबा के खतरनाक से सवालों की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या ये कुछ एक्स्ट्रा अमेजिंग लेवल के सवाल ले आते हैं या नहीं। चलिए इस सवाल की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या है। लिखा है in triangle ABC D E और एफ भैया रिस्पेक्टिवली मिड पॉइंट है। चलिए भैया इस बात को समझते हैं।
कि हमारे पास ट्रायंगल एबीसी था, एक ट्रायंगल एबीसी था और यहाँ पे एबी का मिड पॉइंट था डी, इसका भी मिड पॉइंट था भैया और इसका भी मिड पॉइंट था। इससे एक ट्रायंगुलर शेप बन गया, देखिएगा डी, ये ई और ये वाला एफ। क्या बोल रहा है आगे? बोल रहा है कि side A B, B C और सी ए भैया ऐसा दिया गया, लिखा है ए बी सी में डी ई और एफ है भैया respectively mid point of B C का भैया डी है। थोड़ा सा इंफॉर्मेशन को और रिकरेक्ट करते हैं दोस्त। ये हमारे पास डी दे दिया है, ये हमारे पास ई दे दिया है और साथ में इस इंफॉर्मेशन के बारे में बोला है कि ये एफ है। थोड़ा सा करेक्ट करते देखिएगा, बीसी का मिड पॉइंट है डी, सीए का, सीए का मिड पॉइंट है ई और साथ में भैया एबी का मिड पॉइंट है एफ, ऐसा दे दिया। If length of side AB, BC and CA are, AB कितना दिया दोस्त? सर एबी हमारे पास दिया है बड़े प्यार से, बड़े प्यार से दिया है सेवन सेंटीमीटर, लेकिन सर एबी जो होगा, एबी जो होगा ये डबल हो जाएगा। एबी किसका डबल हो जाएगा दोस्त? सर एबी जो होगा, अगर ऐसे देखें इंफॉर्मेशन को ऐसे देखो, एबी दिया सेवन सेंटीमीटर के बराबर, लेकिन, लेकिन सर एबी के बारे में क्या कहना है, अगर डी और ई मिड पॉइंट है तो डी हाफ ऑफ डी जो होगा वो हाफ ऑफ एबी होगा। हाँ सर, तो डी भी निकल गया दोस्त, कितना निकल गया सर? डी निकल गया थ्री पॉइंट फाइव, सेवन का जस्ट आधा। बहुत बढ़िया भैया, डी और ई मिड पॉइंट है। ये क्यों लिखा हूं भैया, क्यों लिखा हूं? D and E are mid point, इसकी वजह से मिड पॉइंट थे, इसकी वजह से आपने लिख दिया सर क्या कि डी और ई मिड पॉइंट है तो D must be parallel to A B और ए बी का जस्ट आधा भी। चलिए भैया और आगे इंफॉर्मेशन को बढ़ाते हैं। क्या और इंफॉर्मेशन बढ़ा सकते हैं कि F E will be half of B C. इसी तरीके से क्या हो जाएगा दोस्त, एफ ई जो होगा वो हाफ ऑफ बी सी होगा, हाफ ऑफ बी सी होगा। देखिएगा बी सी की लेंथ कितनी है बीच वाला, सर वो एट है, एट है तो हाफ ऑफ एट मतलब फोर आ गया दोस्त, ये आ गया फोर सेंटीमीटर। बहुत बढ़िया, हमने निकाली भैया एफ ई, डी निकाली, अब डी एफ की, डी एफ की बारी बेटा, डी एफ की बारी है। डी एफ कितना हो जाएगा दोस्त? सर डी एफ होगा वो हाफ ऑफ ए सी हो जाएगा, हाफ ऑफ ए सी हो जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्त? ए सी का आधा, ए सी या सी ए का आधा नाइन, नाइन का आधा बेटा हाफ ऑफ नाइन, नाइन का आधा कितना आ गया बेटा? सर ये आ गया फोर पॉइंट फाइव। चलिए बोला है कि डी ई एफ का सेमी पेरीमीटर बताना है, मतलब पेरीमीटर, पेरीमीटर का आधा, perimeter, perimeter of triangle D E F divided by two बताना है, क्योंकि सेमी पेरीमीटर की बात कर रहा है। तो भैया पेरीमीटर कितना हो जाएगा देखिएगा, three point five plus four plus four point five divided by two. कहीं गलती से पेरीमीटर मत लिख देना बेटा, याद रखना। इन दोनों को देखिए बेटा कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फाइव में फाइव और मिलाइए भैया, five five plus three eight, eight plus four twelve, twelve by two मतलब सिक्स सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर। सीधा सा मतलब था भैया एबीसी को जोड़िए, उसका जस्ट आधा कर दीजिए।
वैसे जोड़ना बेटा कितना होगा, एबीसी को जोड़िए उसका वन फोर्थ करिए बेटा, वन फोर्थ करिए, एज सिंपल एज, क्योंकि भैया एक तो मिड पॉइंट से तो जस्ट आधा हो जाएगा और आधे का भी आधा मतलब वन फोर्थ। दिमाग लगाइएगा, eight plus nine seventeen, seventeen plus seventeen भैया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का आधा करिए ट्वेल्व और उसका भी आधा करिए, क्योंकि मिड पॉइंट से तो भैया छोटा वाला ट्रायंगल आएगा और उसमें भी सेमी पेरीमीटर मतलब उसका भी आधा। That's it, as simple as we can understand. यार कुछ बेहतरीन सा खूबसूरत सा सवाल, चलो यार बहुत देर बाद कुछ बहुत बढ़िया सा सवाल आया है, इस पे फोकस करते हैं। लिखा है भैया कि ए बी सी डी एक हमारे पास quadrilateral ऐसा है जिसमें पी क्यू आर एस भैया मिड पॉइंट है, A B B C C A and C D D A के जो भी है भैया लिखा हो गया। A C is the diagonal, भैया ए सी जो है वो हमारा डायगोनल है, ए सी क्या दोस्त हमारा डायगोनल है। अच्छा सुन सुन, इस पूरे फिगर में ना जो हमें इस टाइप का डेटा दिया रहता है उसमें करना क्या होता है उस पर फोकस करते हैं। बोला है भैया एस क्या है, मिड पॉइंट है इसका, आर क्या है, मिड पॉइंट है इसका। तो भैया एस आर से जो लाइन बनेगी कोशिश करेंगे इसके पैरेलल कौन सा आ जाएगा भैया, ए वाला आएगा। क्या ये इसके पैरेलल होगा दोस्त, क्या इसके पैरेलल होगा? हाँ सर। तो एस आर जो होगा वो पैरेलल टू एसी होगा, एस आर होगा। अरे सर ये तो पूछ रहा पहले ही, ये तो पूछ रहा है, ये तो पूछ रहा है, ये तो पूछ रहा है। इंफॉर्मेशन इसके पीछे का रीजन दे देता हूं। Since S and R are mid point of, mid point of किसका भैया, एस आर जो है भैया, एस और आर जो है मिड पॉइंट है। एस किसका भैया, एडी और DC, AD and DC. Therefore using mid point theorem, therefore using mid point theorem ऐसा लिख सकते थे बेटा, using mid point theorem, mid point theorem को यूज करेंगे तो जो इंफॉर्मेशन हमसे पूछ रहा है उसको डायरेक्टली लिख सकते थे। पहला पार्ट तो सर बन गया, PQ equal to S R दिखाना है, कर सकते हैं काम, सुनना काम कर सकते हैं। कैसे सुनना, ऐसे कर सकते हो बेटा, इसमें काम, इसमें आप काम ऐसे कर सकते हो। सुनना कैसे, ये हमारे पास है डी, ये हमारे पास है बेटा आर, ये हमारे पास है एस, ये हमारे पास है ए, ये हमारे पास है बेटा सी, ये हमारे पास है ए, ये हमारे पास सी, ये हमारे पास पी, ये हमारे पास क्यू और ये पॉइंट हमारे पास है बी। बहुत बढ़िया। सुनना, इस पूरी इंफॉर्मेशन में क्या निकला कि सर एस मिड पॉइंट है, आर मिड पॉइंट है, तो एस आर जो होगा वो ए सी के पैरेलल होगा। एस आर क्या होगा दोस्त, ए सी के पैरेलल होगा। हाँ सर, ऐसा लिख सकते हैं। Since S and R are mid point. तो मैं बार बार नहीं लिखूंगा मिड पॉइंट theorem यूज करके, मैं बार बार नहीं लिखता हूं, डायरेक्टली लिखता हूं बेटा क्या कि S R parallel to AC, S R parallel to AC और साथ में बेटा क्या S R equal to half of AC. मैं सीधे ऐसा लिखने की कोशिश करता हूं, इस बात को समझिएगा। और क्या हो जाएगा, और क्या हो जाएगा सर, ऐसे ही सेम अगर नीचे से देखो तो P और Q क्या है भैया, इसके मिड पॉइंट है। Also P and Q are, P and Q are mid point, mid points. तो भैया मिड पॉइंट theorem यूज करेंगे तो क्या हो जाएगा सर, मिड पॉइंट theorem अगर आप यूज करते हो तो ये लाइन हो जाएगी इस वाली लाइन के पैरेलल, यानी PQ parallel to AC, या दोस्त PQ parallel to AC, और लगे हाथ ये भी बोल पाएंगे क्या, PQ equal to half of AC। दो इंफॉर्मेशन हमारे पास आई, एक तो यहां से, दूसरा यहां से। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड क्या बोल पाओगे बेटा, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड क्या बोल पाएंगे सर, फर्स्ट एंड सेकंड से बोल पाएंगे अपने पास बड़े प्यार से, देखना एसी दोनों के पैरेलल तो SR parallel to PQ लिख पाओगे, SR parallel to PQ लिख पाओगे, हाँ। And and sir SR equal to PQ, SR equal to PQ भी लिख पाएंगे। ये बात हमने निकाल ली, जो चाहिए था भैया वो बात निकल के आ गई, हाँ सर। दूसरा पार्ट भी हो चुका, हाँ बेटा हो चुका। अब देखना ज्यादा और दिमाग नहीं लगाना, ज्यादा और दिमाग नहीं लगाना। अपने पास कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी निकल के आ रही है कि ये पॉइंट है एस, ये पॉइंट है आर, ये पॉइंट है पी, ये पॉइंट है क्यू। क्या बोला है दोस्त कि एस आर जो है ये इसके इक्वल भी है और साथ में पैरेलल है। पैरेललोग्राम क्या बोलता है दोस्त? सर पैरेललोग्राम यही बोलता है कि कोई भी एक अपोजिट पेयर आपस में कैसा हो जाए, पैरेलल और इक्वल हो जाए, तो गारंटीड ये पॉसिबल सिर्फ और सिर्फ कैस में है, पीक्यूआर में। सिंस, सिंस एसआर जो है वो पैरेलल टू पीक्यू भी है और साथ में, साथ में एसआर जो है वो इक्वल टू पीक्यू भी है, इक्वल टू पीक्यू भी है। This holds only in, this holds only in parallelogram. भैया ये सिर्फ पैरेललोग्राम में ही होता है, ये ऑलरेडी हम theorem पढ़ चुके हैं। तो क्या हो जाएगा, देयरफॉर, देयरफॉर जब हमारे पास quadrilateral है पीक्यूआरएस कैसा हो जाएगा दोस्त, sir PQRS will be a parallelogram, will be a parallelogram. देख रहे हो बेटा question को कितना आसान बना पा रहे हैं हम लोग, मिड पॉइंट theorem की हेल्प से कितना कहानी और आसान बन पा रही है। ये हो जाएगा आपका तीसरा पॉइंट। तो इस तरीके से यार आप सवालों को कर सकते थे, इस तरीके से आप सवालों को क्या बेटा आसानी से कर सकते थे। यहां से आपका दूसरा पॉइंट है बेटा, और ये जो है सबसे पहले जो मैंने कैलकुलेशन किया ये आपके पहले पॉइंटर्स के लिए। क्या ये बात निकल के आई बेटा कि sir S R parallel to AC है, ऑलरेडी हमने दे दिया, और S R equal to half of AC. फिर दूसरी बात जो हमने बोला बेटा क्या कि P Q equal to S R, वो यहां से निकाल दिया। और तीसरी बात जो हमसे बोला कि P Q R S parallelogram होगा, वो भी निकल के आ चुका है। चलिए यार कुछ और बेहतरीन से उम्दा से सवालों की तरफ चलते हैं। कभी-कभी सवाल थोड़े और अच्छे फ्रेम करेगा तो ऐसे करेगा। ABC is a triangle right angled at C. चलिए भैया इस बात को समझते हैं। ए बी और ये राइट एंगल्ड एट सी, सुनना, राइट एंगल्ड एट सी क्या लिखा हुआ है दोस्त? A line through the mid point M of hypotenuse. भैया हाइपोटेनस के मिड पॉइंट एम अगर है और इससे एक लाइन ए बी के पैरेलल, ओ ओ ओ भाई साहब, ओ भाई साहब क्या बोल दिया इसने? ABC is a right angle triangle at C, a line through the midpoint M of hypotenuse AB and parallel to BC. Okay okay भैया मिड पॉइंट ऑफ हाइपोटेनस हमारा पॉइंट एम है, एक लाइन बीसी के पैरेलल ऐसा खींचा जा रहा है। बोला भैया क्या कि ये वाली इस वाले के पैरेलल आपने खींचा है और ये मिड पॉइंट से गया भैया, ये मिड पॉइंट से गया हुआ है। इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट बीसी। सर यहां पे ऐसे नहीं है, आपने गड़बड़ बना दिया, आपने गड़बड़ बना दिया, आपने गड़बड़ बना दिया। यहां पे बोला कि ए हाइपोटेनस के, हाइपोटेनस के बिल्कुल बीचों बीच से भैया मिड पॉइंट से एक लाइन ऐसा खींचो, चलेगा एम को थोड़ा साइड में लिख लेंगे, एक लाइन ऐसा खींचो जो पैरेलल टू बीसी हो, ओके पैरेलल टू बीसी हो। चलिए बिल्कुल सही बनाया था मेरे हिसाब से, बिल्कुल सही बनाया था, गड़बड़ हो गया भाई साहब, बिल्कुल सही बना था, थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया इसने, डेटा ऐसा दिया हुआ है, ऐसा डेटा दिया हुआ है, बहुत गंदा सा डेटा दिया हुआ है। बोला कि भैया थोड़ा अच्छे से यार लाइन मजा नहीं आ रही, टेढ़ी सी लाइन मजा नहीं आती है दोस्त, चलेगा अब थोड़ा सही लाइन है, ये सुंदर सी लाइन है, सुंदर सी टिकाऊ सी, कि भैया ये जो लाइन है आपने इस वाली लाइन यानी बीसी के पैरेलल बनाई हुई है, बीसी के आपने पैरेलल बनाई हुई है, और एम जो है गारंटीड से मिड पॉइंट है हाइपोटेनस का। बोला है कि intersect AC at point D, भैया डी पे ये क्या कर रहा है, इसको काट रहा है, ये लाइन जो है एल जो है, एल जो लाइन है हमारे पास ये डी पॉइंट पे कट कर रहा है, so that D is the mid point of AC. Sir ये तो converse of mid point theorem है, क्या ही बोलना, ये तो पहला पार्ट कैसा होगा, using converse of, converse of, लिखना नहीं बेटा ज्यादा इसमें वो कैलकुलेशन प्रूफ नहीं करनी, using converse of mid point theorem, mid point theorem. क्या क्या इंफॉर्मेशन हमारे पास है सर? हमारे पास इंफॉर्मेशन है M is mid point, mid point of A B and and साथ में बेटा क्या डीएम जो है, ये जो लाइन हमने ए से खींच, एम से खींचते हुए गया, वो जो डी को काट रहा है, डीएम जो है वो बीसी के पैरेलल है।
Therefore, therefore converse of mid point theorem से क्या बोलेगा वो बेटा कि D will be, D will be mid point of, mid point of, D will be mid point of AC. ये बात हमने लिख ली बेटा, ये पहला पार्ट तो हो चुका। एमडी जो होगा परपेंडिकुलर टू एसी होगा, देख लेते हैं sir, MD perpendicular to AC. अब लिखना दूसरा पार्ट, दूसरा पार्ट नाउ भैया बोला है कि एमडी जो है, ये बोला ऑलरेडी एमडी जो है वो परपेंडिकुलर टू बीसी है, पैरेलल टू बीसी हो गया। एमडी जो है नाउ एमडी जो लाइन है, एमडी जो लाइन है, एमडी जो लाइन है ये पैरेलल टू बीसी है, उसकी वजह से क्या हो जाएगा दोस्त, इसकी वजह से अगर हम नोटिस करें, इसकी वजह से अगर हम नोटिस करें दोस्त तो देखना ये एंगल कितना है, ये 90 है, तो ये एंगल कितना होगा दोस्त, सर करस्पॉन्डिंग एंगल की वजह से सेम होगा। Therefore ACB angle ACB equal to angle ADM, ADM क्यों भैया, करस्पॉन्डिंग एंगल की वजह से भैया, करस्पॉन्डिंग एंगल की वजह से, करस्पॉन्डिंग एंगल की वजह से। अगर एडीएम हमारा कैसा है दोस्त, 90 डिग्री है, दोनों मिला के कितना होगा बेटा, ये 90 डिग्री है। एडीएम हमारा कितना आ गया 90, तो एडीएम अगर हमारा 90 आ गया, देयरफॉर या 10 क्या लिख सकते हैं भैया, इस वजह से लिख सकते हैं कि एडी परपेंडिकुलर टू डीएम ये बोला है, या एमडी, एमडी बोल रहा है दोस्त, हाँ एमडी परपेंडिकुलर टू एसी है, एसी की जगह एडी लिख दो, पहले एडी लिख दो और इसी कहानी को थोड़ा और फ्रेम करके लिख दो MD perpendicular to AC. AD ना लिख के एसी भी लिख सकते हो सर, एडी बोले या इसको पूरा पूरा एसी बोले, बात बराबर है। दूसरा पार्ट भी हो चुका, दूसरा पार्ट भी हो चुका। अब क्या बोला है दोस्त सर, अब हमारे पास बोला CM equal to M A equal to half of A B, ये भी प्रूफ करना है सर। एक और नई बीमारी आ चुकी, अब तो ये कुछ और ही बोल रहा है। हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है कुछ ऐसा था बेटा कि एक राइट एंगल ट्रायंगल है जो कि सी पे राइट एंगल्ड है, ये ऐसा है। बोला है कि हाइपोटेनस के मिड पॉइंट से एक लाइन आपने ऐसा पास कराया जो बेस के पैरेलल था, जो इस बेस के पैरेलल था। आपने इतना काम किया, हाँ सर। इस चीज से हमने निकाला जो इंफॉर्मेशन निकाला वो कुछ ऐसा निकाला कि ये पॉइंट हमारा एम था, ये पॉइंट हमारा डी था, तो भैया जो डी होगा वो AD equal to AD equal to CD निकलेगा क्योंकि ये भी मिड पॉइंट बनेगा। अब यहाँ पे बोला CM equal to AM बोल रहा है, तो इस बात को थोड़ा मैच कराता हूँ भैया, इस बात को थोड़ा सा यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। CM equal to AM, ये काश हम प्रूफ कर लेते सर, मजा आ जाता। CM equal to AM अगर हम प्रूफ कर दे बेटा, CM equal to MA proof कर दे तो काम बनेगा। सर कैसे होगा नहीं पता। CM equal to MA हमें प्रूफ करना है, अगर ऐसा प्रूफ हो जाए तो मजा ही आ जाए, ऐसा प्रूफ हो जाए तो मजा ही आ जाए। देख लेते हैं सर क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, देख लेते हैं प्रूफ ऐसा हो सकता है क्या। तो सुनो सुनो, मोटी मोटी बात यह है, मोटी मोटी बात यह है कि अगर हम सीएम को एएम के बराबर प्रूफ कराना है, मतलब इस फिगर में, इस फिगर में ध्यान दीजिएगा, सीएम इक्वल टू हमें एएम प्रूफ कराना है, तो कहीं ना कहीं जाके ऊपर का ये ट्रायंगुलर शेप और नीचे के इस ट्रायंगुलर शेप को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कराना पड़ेगा, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कराना पड़ेगा। करा लेंगे भैया, करा लेंगे। इससे देखना हमारे पास कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है, अगर आप नोटिस करो तो हमारे पास ऐसी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है दोस्त। कैसी सुनना, ऐसी। ये पॉइंट डी है, ये पॉइंट एम है, ये पॉइंट एम है, ये पॉइंट डी है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट अपने पास क्या है, सी है। बहुत बढ़िया। हमारे पास जो बात निकल के आई वो क्या निकल के आई कि ये अगर हमारा 90 है, ऊपर वाला अगर हमारा 90 है, तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, एक सीधी लाइन होता तो नीचे वाला भी 90 ही होना पड़ता, 90 ही होना पड़ता। हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है दोस्त। देखिएगा अगर ये पोर्शन हमारा 90 है, इतना सा पोर्शन जो हमारे पास दिया हुआ है इस पोर्शन के बराबर, ये अगर हमारा 90 है तो भैया नीचे वाला भी तो 90 ही होगा। ऊपर और नीचे कैसे हो जाएंगे दोस्त, 90 90 डिग्री हो जाएंगे सर, 90 90 डिग्री हो जाएंगे सर। हाँ मैंने नोट कर लिया। और क्या क्या होगा, और क्या क्या होगा सुनना, और क्या क्या होगा सर। इसके अलावा, इसके अलावा अपने पास जो बात आएगी, ये डीएम जो है ये डीएम के बराबर, क्योंकि दोनों में हो गया बिल्कुल कॉमन, बिल्कुल कॉमन हो गया सर जी। चलिए भैया इस बात को भी नोट कर लिया। साथ में अभी एक खूबसूरत सी बात प्रूफ की कि D is the mid point of AC। तो भैया ये जो लेंथ एडी है, ये जो लेंथ एडी है, इस लेंथ डीसी के बराबर होगा क्या, होगा। सिंस थर्ड, थर्ड हमारा सब पार्ट है बेटा, थर्ड सब पार्ट है। Since D is mid point of AC, mid point of AC, therefore, therefore क्या दोस्त, AD equal to DC, AD equal to DC. Now, अब नाउ बना दो भैया, नाउ किसमें, triangle ADM, triangle ADM and triangle CDM, CDM, इन दोनों में देखें तो क्या क्या बातें हमारे पास होंगी भैया। AD equal to CD, AD equal to CD, हाँ सर। साथ में बेटा ADM equal to CDM, angle ADM equal to angle CDM, भैया दोनों के दोनों 90 डिग्री हैं, ये प्रूव हो चुका है, ये प्रूव्ड है ऑलरेडी। और साथ में बेटा डीएम इक्वल टू डीएम दोनों में कॉमन है, डीएम इक्वल टू डीएम दोनों में क्या है दोस्त, कॉमन है, कॉमन है दोनों में। तो यहां पे क्या लगा पाएंगे, साइड एंगल साइड क्राइटेरिया। ये तो बोल रहा है साइड एंगल साइड क्राइटेरिया, देखिएगा यूजिंग ये साइड एंगल साइड क्राइटेरिया बोला क्या, using side angle side criteria क्या हो जाएगा दोस्त कि सर अब हम बोल पाएँगे कि ऊपर वाला ट्रायंगल यानी ट्रायंगल एडीएम जो होगा, ट्रायंगल एडीएम होगा, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल सीडीएम के, सीडीएम के। तो यहाँ से अगर सीपीसीटी यूज करें, बाई सीपीसीटी, बाई सीपीसीटी क्या हो जाएगा दोस्त, सर बाई सीपीसीटी बोल पाएँगे CM equal to AM, CM equal to AM. क्या बात है, जो चीज चाहिए था वो हो गया बेटा CM equal to AM. और चूँकि एएम जो है भैया एम मिड पॉइंट है, now M is mid point of A B, तो क्या हो जाएगा दोस्त, एएम इक्वल टू क्या हो जाएगा, AM equal to half of A B हो जाएगा। दस AM equal to half of A B, therefore, therefore जो बात चाहिए थी वो मिल गई भैया, therefore CM equal to AM equal to half of A B. चलिए भैया, जितनी बातें हमसे प्रूफ करने के लिए बोला, हर एक बात को हमने क्या मस्त जबरदस्त वाले तरीके से प्रूफ करके दिखा दिया। So this is all about your quadrilateral chapter. और देखो यार, एक आध दो बेहतरीन से सवाल होंगे, उसको मैं दे दूँगा आपको होमवर्क में। एक आध दो बेहतरीन से सवाल है, देखो मैं करा देता हूँ, कुछ तो करा देता हूँ ताकि आपको एक अमेजिंग सा थ्रिलिंग एक्सपीरियंस मिल जाए। सुनेगा, बोला कि so that quadrilateral form by joining the mid point of consecutive sides of rectangle is a rhombus. भैया ये रेक्टेंगल है, पहली बात बोल दिया इसने रेक्टेंगल है। देखो इसने बोला है कि इन सभी के मिड पॉइंट से, इनके सभी के मिड पॉइंट से जो कुछ भी अगर आप फॉर्म करते हो दोस्त, जो कुछ भी फॉर्म करते हो, तो बोला ये जो कुछ भी आप फॉर्म करोगे ये सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक रोम्बस होगा। ज्यादा दिमाग नहीं लगा, ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है हमें, बस इतनी सी बात यहां पे महसूस करनी है क्या कि आरएस और पीक्यू पैरेलल होगा। हाँ sir, since, since R and S या S and R are mid point, mid point of किसके भैया, DA and DC, DA and DC. भैया इसके मिड पॉइंट है तो क्या हो जाएँगे sir, SR will be parallel to AC, SR will be parallel to AC, बस इतनी सी बात। और साथ में बेटा क्या, SR equal to, SR equal to half of AC, ये भी बात लिख सकते थे। SR equal to half of AC, ये भी बात लिख सकते थे। हाँ सर, ये बात ऑलरेडी हम लिख सकते थे। इस चीज को मैं उठाता हूं, इक्वेशन वन बना लेता हूं, ठीक है भैया। सेम सेम बिल्कुल सेम इसी, देखना मैंने कौन सा ट्रायंगल उठाया, अगर आप नोटिस करो तो मैंने ये वाला ट्रायंगल उठाया हुआ है दोस्त, मैंने ये वाला ट्रायंगल उठाया हुआ है दोस्त, अगर आप नोटिस करो तो मैंने ये वाला ट्रायंगल उठाया है, ये ग्रीन वाला। चलो यार अब कहानी थोड़ा पलटते हैं, अगर हम नीचे वाला ट्रायंगुलर शेप उठाते, ये वाला, मैं ये नीचे वाला ट्रायंगुलर शेप उठाता और ऐसा कुछ करता, नीचे वाला ट्रायंगुलर शेप उठाता, देखना ऊपर वाले में मैंने ऐसा कुछ किया हुआ है दोस्त, ऊपर वाले में मैंने कुछ ऐसा किया हुआ है दोस्त।
ऊपर वाले में मैंने ऐसा कुछ लिया हुआ है दोस्त, ध्यान दीजिएगा। ये जो इंफॉर्मेशन है ना यहाँ से, ये एस है, ये आर है, ये डी है, ये सी है और ये हमारे पास है ए। ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन ऊपर वाले से नहीं है, नीचे वाले में हमारे पास कुछ ऐसा बनेगा। ज्यादा मैं बड़ा फिगर नहीं बना रहा हूँ, छोटू सा फिगर बना रहा हूँ ऐसा। ये हमारे पास है पी, ये हमारे पास है क्यू, ये हमारे पास है सी, बी और ये ए। यहाँ पे क्या दिया भैया, since P and Q are mid point of किसका भैया, पी किसका है, A B and B C, A B and B C. तो भैया मिड पॉइंट theorem को यूज करें, यहाँ पे यूजिंग मिड पॉइंट theorem, बात इसको लिख लेता हूं बेटा, using mid point theorem. Mid point theorem अगर मैं यूज करता हूं तो क्या लिख पाऊंगा बेटा, सर मिड पॉइंट theorem अगर आप यूज करते हो तो लिख पाओगे P Q will be parallel to A C, P Q will be parallel to A C and and साथ में P Q equal to half of A C, half of A C. Yes sir, ऐसी बात आप लिख पाओगे। ये दूसरा इंफॉर्मेशन, दूसरा इंफॉर्मेशन यहाँ पे भी मैंने क्या किया, यूजिंग मिड पॉइंट theorem, भैया मिड पॉइंट theorem यूज किया, using mid point theorem, mid point theorem, भैया आपने मिड पॉइंट theorem को ही यूज किया हुआ है। चलिए ये दो इंफॉर्मेशन आया है, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से क्या लिखोगे बेटा, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से जो कंक्लूड कर पाऊंगा वो कर पाऊंगा कि एसी एसी दोनों के पैरेलल था, S R parallel to P Q, S R parallel to P Q and S R equal to P Q. तो इस बात को अगर मैं इस पूरे फिगर में देखूं तो इस पूरे फिगर में कुछ ऐसी कहानी मिल रही है दोस्त, इस पूरे फिगर में कुछ ऐसी कहानी मिल रही है। ये एस आर है, ये हमारे पास क्या है दोस्त, पी क्यू है। बोलना चाह रहा है कि भैया एस आर जो है ये पैरेलल टू पी क्यू है और इसके पैरेलल भी है बेटा और इक्वल भी है। तो इस तरीके से जो भी मिलेगा, क्या मिलेगा दोस्त कि sir P Q R S क्या हो जाएगा, एक पैरेललोग्राम हो जाएगा। इतनी बात तो हमने प्रूफ कर ली कि पी क्यू आर पैरेललोग्राम। अब काश ये प्रूफ कर लेते कि S R equal to P Q तो मजा ही आ जाता, S R equal to P Q proof कर लेते तो मजा ही आ जाता। मतलब चारों साइड्स हमें इक्वल प्रूफ करना है तो काम बन जाता, चारों साइड्स को इक्वल प्रूफ करना है तो सर मान के चलो अपना काम बन जाता। काश हम चारों साइड्स कैसे भी करके इक्वल प्रूफ कर लेते, S R equal to P Q proof कर लिया। लेकिन लेकिन अगर मैं एस आर को पी आर क्यू के बराबर कर दूं तो भैया बाय डिफॉल्ट चारों सेम, तो ये हो जाएगा पैरेललोग्राम। क्या बोला बेटा कि एस आर को आर क्यू के बराबर प्रूफ कर दूं तो काम बन जाएगा क्या? देखता हूं कैसे प्रूव हो सकता है बेटा, देखता हूं कैसे प्रूव हो सकता है। अपने पास ये मिड पॉइंट है, अपने पास ये मिड पॉइंट है, यहां से बन रहा है बेटा क्या, एस आर, ये हमारा मिड पॉइंट है दोस्त। तो ये क्या बन रहा है दोस्त, सर आर क्यू।
जो जो बेसिक बातें ना वो कुछ ऐसी हैं, सुनना, जो बेसिक बातें वो कुछ ऐसी हैं। ऐसा हमारे पास है इंफॉर्मेशन बेटा कि ये वाला इस वाले के बराबर है, काश ये वाला इस वाले के बराबर होता तो आमने सामने के बराबर चारों सेम हो जाते, चारों सेम हो जाते, ऐसा हमारे पास इंफॉर्मेशन आ जाएगी। अच्छा सुनना सुनना, अगर ऐसा हमने लिखा पीक्यूआरएस पैरेललोग्राम है तो बाय डिफॉल्ट मैं लिख देता हूं SP equal to R Q, SP equal to R Q मैं पहले से लिख देता हूं दोस्त, और SP parallel to, sorry SP है, एसपी है, एसपी है, SP parallel to R Q मैं पहले से लिख देता हूं, और साथ में बेटा SP equal to R Q भी लिख देता हूं क्योंकि पैरेललोग्राम की वजह से ऐसा होगा। ये बात हम ऑलरेडी लिख चुके हैं बेटा। SP equal to R Q, काश मैं ऐसा कर दूं कि एस आर की वैल्यू आर क्यू के बराबर कर दूं तो मजा आ जाए, एस आर की वैल्यू आर क्यू के बराबर कर दूं तो मजा आ जाए। सर देखते हैं, हो सकता है, हो सकता है, कैसे? अब थोड़ा एंगल्स का कॉन्सेप्ट खेलेंगे। सुनना, ये कितना है दोस्त? 90 डिग्री है भैया। ये कितना है दोस्त? 90 डिग्री है भैया। अच्छा मैं यहां पे दो बेसिक बातें लेता हूं, सुनना, एक तो ये और एक तो ये। आपको आइडिया लग गया कि मैं करने क्या वाला हूं, आपको आइडिया अभी से थोड़ा बहुत लग गया होगा कि मैं करने क्या वाला हूं दोस्त। ज्यादा कुछ नहीं करने वाला हूं, ज्यादा कुछ नहीं करने वाला हूं। ये ए था, ये बी था, यही था क्या, सुन लेता हूं, नहीं डी सी था, डी सी था, डी सी था, ये हमारा डी था, ये हमारा सी था, और जो पॉइंट था उसको भी नोट कर लेता हूं। और जो पॉइंट था बेटा वो था यहाँ पे एस, यहाँ पे था हमारे पास आर, यहाँ पे था आर, और यहाँ पे था क्या बेटा क्यू। इन दोनों ट्रायंगल्स को अगर मैं ऑब्जर्व करूं अच्छे से तो क्या क्या बातें बेटा कि D R equal to R C, क्योंकि आर हमारा मिड पॉइंट है। हाँ भैया, चलिए भैया, और क्या क्या sir, D S equal to C Q होगा क्योंकि ये दोनों के दोनों रेक्टेंगल के विड्थ का आधा है। देखिएगा DS equal to C Q होगा कि नहीं सर? होगा ना, क्यों? सुनना क्यों होगा, क्योंकि DA equal to BC है। इस बात को लिखता हूं, since ABCD is a rectangle, भैया एबीसीडी रेक्टेंगल है तो इस केस में डीए जो होगा वो बीसी के बराबर होगा। देख लीजिएगा भैया, डीए जो होगा वो बीसी के बराबर होगा, या डीए का, डीए का हाफ जो होगा वो इस बीसी के हाफ के बराबर होगा दोस्त। हाँ सर, तो डीए का हाफ कितना लिया बेटा? डीएस, तो इसका हाफ लिया मैंने डीएस, और बीसी का हाफ लिया कितना बेटा? बीसी का हाफ मैंने लिया बेटा CQ, CQ this much. यहाँ पे लिख देता हूं, अगर आपको डर है तो लिख देता हूं डी, और यहाँ पे बेटा सी, ये बी है और ये ए है, ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ है। DA equal to BC होगा रेक्टेंगल की वजह से, हाँ, तो डीए का आधा बीसी के बराबर, हाँ, तो सर वही डीए का जस्ट आधा बेटा डीएस और बीसी का जस्ट आधा बेटा क्या, सीक्यू बराबर।
सर इसके अलावा, इसके अलावा एक खूबसूरत सी जो चीज अभी दिख रही है वो ये है क्या कि ये दोनों के दोनों राइट एंगल। हमारे पास ये दो जो ट्रायंगुलर शेप है कैसे हो गए भैया? Now triangle कौन सा बेटा? DSR, DSR and triangle CQR, CQR। भैया इसमें दोनों में देखने वाली बात क्या क्या है? इसमें अगर हम ऑब्जर्व करें तो भैया हमारे पास हो रहा है DR equal to RC, R mid point है, आर मिड पॉइंट है इसकी वजह से, आर मिड पॉइंट है इसकी वजह से डीएस इक्वल टू, या एंगल बीच का ले ले, अगर एस एस लगाना है, एस एस लगाना है तो एंगल बीच में लिख ले बेटा, ज्यादा अच्छा रहेगा। तो भैया angle D equal to angle C 90 degree है, बोथ, बोथ 90 डिग्री है भैया, रेक्टेंगल के अंदर के एंगल 90 डिग्री होते हैं, और साथ में DS equal to C Q already हमने प्रूव कर लिया, ये कैलकुलेटेड है, ये कैलकुलेटेड है, अभी हमने कैलकुलेट किया। तो यहां से using by S S criteria क्या बोल पाएंगे दोस्त कि sir by S S criteria बोल पाएंगे कि ये जो ट्रायंगल डीएसआर है, डीएसआर है ये हो जाएगा congruent to triangle CQR, CQR। तो भैया बाई सीपीसीटी क्या होगा, बाई सीपीसीटी क्या होगा, बाई सीपीसीटी हमारे पास आ जाएगा सर कि S R equal to R Q, क्या S R equal to R Q, but, but भैया एस आर तो पी क्यू के बराबर था, एस आर तो था पी क्यू के बराबर, एंड आर क्यू जो था बेटा, आर क्यू किसके बराबर था सर, ये था एस पी के बराबर। आर क्यू जो था वो किसके बराबर था दोस्त, आर क्यू किसके बराबर था, एस पी के बराबर। तो भैया यहां से क्या लिख पाएंगे कि S R equal to R Q equal to P Q equal to S P. और अगर एक पैरेललोग्राम के चारों side same, this would be only possible in rhombus, only possible in rhombus. So this is all about. देखो और बाकी के जो क्वेश्चंस है ना वो सिमिलर पैटर्न के हैं, सिमिलर पैटर्न के। So this is all about your today lecture. I hope, I hope मेरे दोस्तों आज के सेशन में आपको सारी की सारी ये जो कहानी है वो आपको समझ में आई होगी। quadrilateral में हमने स्टार्टिंग की थी किसको लेकर सर, जितने भी क्लास 8 के बेसिक स्ट्रक्चर होते हैं quadrilateral में, लाइक हमारे पास पैरेललोग्राम, ट्रैपेजियम और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से कुछ बच्चे पैदा हुए थे भैया क्या, रेक्टेंगल, स्क्वायर, रोम्बस और काइट। इन सारी की सारी प्रॉपर्टीज को हमने किया मस्त वाले तरीके से, जबरदस्त तरीके से रिकॉल और सारे क्वेश्चंस भी किए। लेकिन पूरा फोकस जो गया था वो गया था पैरेललोग्राम के हर एक बेसिक प्रॉपर्टी को थ्योरम्स के तरीके से प्रूफ करने में। उस प्रॉपर्टी को कवर करने के बाद बच्चों हम पहुंचे थे mid point theorem and converse of mid point theorem, और उसके बहुत सारे बेहतरीन से सवाल हमने आज के सेशन में कवर किए। अब मैं ऐसा मान के चल रहा हूं दोस्त कि जरूरी नहीं है कि जितने भी क्वेश्चंस आज मैंने कराए वो आपको पहले ही नजर में फटाफट से समझ में आ गया होगा। बेटा बिल्कुल लोड मत लेना। अगर आपको लगता है ना कि सर ये पूरा का पूरा जो सेशन है बहुत लंबा गया और उतना क्लियर नहीं समझ में आया, तो एक छोटा सा यार काम करो, मेरी सजेशन अगर आप मानते हो, अपने सच में आप अपन अपने अपने भैया की बात सुनते हो, तो बस वीडियो को पॉज करना है दोस्त यहीं पे, जस्ट पीछे जाओ उस मोमेंट पे जहां पे आपको पॉइंट ऑफ कंफ्यूजन हो। एक बार वीडियो को थोड़े कम स्पीड पे बेटा आराम से देखना, सोचते हुए समझते हुए, क्योंकि मैंने हर एक बात को ना वर्बली कई बार रिपीट किया, तो आपको पता चलेगा कि वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आपको फिर से सुनने पे समझ में आ जाएगा। अब बाकी इस पर्टिकुलर चैप्टर से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उसको जाइए जम के तोड़िए। आपका फ्री टाइम है दोस्त, अब जो करना करिए, बस किसी का दिल ना दुखाइए, खासतौर पे मम्मी पापा का। बहुत जल्दी मिलेंगे आपके एक और हैवी डिमांड वाले chapter that is your circle, तो बहुत जल्दी मिलेंगे भैया। जिस हिसाब से आपके प्लानर जा रहे हैं, आपको पहले इंटीमेट हो जा रहा है कि कौन सा चैप्टर आगे आने वाला है, तो बिल्कुल भी लोड मत लेना। अब ऐसा नहीं कि इस चैप्टर में ये वीडियो जाए उसके नीचे आप डाल दो कि सर सर्किल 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 करा दो। सर एक हर एक चैप्टर को ही कराएंगे, लोड मत लो, आपके अभिनय भैया आपके साथ खड़े हैं और आपको इतना तगड़ा फ्री में क्वालिटी कंटेंट मिल रहा है, तो पूरी की पूरी जितना बेनिफिट आप उठा सकते हो उठाओ। साथ में अपने दोस्तों को भी ये चीज़ शेयर कर दो कि अभिनय भैया की क्लास यहाँ पे पड़ी हुई है, अगर वो बैच किसी वजह से फाइनेंशियल सिचुएशन की वजह से नहीं ज्वाइन कर पाए हैं तो एटलीस्ट यहाँ पे एग्जैक्टली जो चीज़ें आपके सिलेबस के हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट बनती है वो कवर कर पाए। चलो यार दोस्त, ख्याल रखना, हंसते मुस्कुराते रहना, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय, सायोनारा।